Hello and welcome everyone. Start करते हैं हमारे आज के सेशन को। आज का हमारा सेशन जो हमारे IBPS AFO Crash Course के Bilingual या फिर कहिए इंग्लिश मीडियम का जो है, ये वेरी फर्स्ट सेशन है। मेरी टीम में लोग कह रहे थे कि एग्रोनॉमी से स्टार्ट करो सर, यूट्यूब पे डालना तो एग्रोनॉमी को पढ़ाओ, ज़्यादा इंप्रेशन जाएगा because ज़्यादा बच्चे देखते हैं और ईजी है पढ़ाने के लिए। मैंने उनको बोला नहीं, सब्जेक्ट वो पढ़ाऊंगा जो कंपैरेटिवली लोग कम पढ़ाते हो, जिसकी वीडियोस कम अवेलेबल हो, because agronomy के लिए बहुत सारी वीडियोस हैं। तो हमने आज इंग्लिश मीडियम का बैच भी स्टार्ट किया है, उसमें भी क्लास लाइव हो चुकी है। वहाँ पे सीड साइंस चल रहा है जो सिक्स आवर्स तक चलेगा और यहाँ भी सेम सिक्स आवर्स तक चलने वाला है फॉरेस्ट्री। ये फॉरेस्ट्री का फर्स्ट सेशन है जो यूट्यूब पे सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। बट हाँ, ये Crash Course का पार्ट है, तो जो सेकंड क्लास होगी वो शाम को चार बजे होगी। फोर टू सेवन वाला जो है, जिन लोगों का कोर्स है, आपके कोर्स में वो लिंक आपको मिल जाएगा और वो विद इन द एप्लीकेशन ही चलेगी। But if you are from English medium, so we do have a course for English medium student as well and your class is live now in the application only. चलिए, काफी आज के लिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। फॉरेस्ट्री, मजा आने वाला आपको इस सेशन के अंदर। स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं इंट्रोडक्शन दे दूंगा इन सेशंस के बारे में। वो इंट्रोडक्शन ये है कि इसके लिए, इन सेशन के लिए जितनी हमने मेहनत की है, इतनी हमने आज तक कभी नहीं करी थी। Because एक बात जो मैं लोगों को हमेशा बोलता हूं, जो मेरे स्टूडेंट है वो जानते हैं, मैं हमेशा कहता हूं कि कंपटीशन दूसरों से मत करो, खुद से कंपटीशन करो। अपने आने वाले कल को अपने पिछले दिन से बेहतर बनाओ। अगर आप अपने आप को कंपीट कर लेते हैं ना हर दिन, तो आफ्टर अ टाइम आपका बेस्ट वर्जन सामने आएगा जिसे कोई और कंपीट नहीं कर पाएगा। तो मैं जैसा कि कह रहा हूं कि इनके अंदर जितनी हमने मेहनत किया ना, हमने आज तक सच में नहीं करी है। Because जनवरी के अंदर रिवीजन क्लासेस हमने दी थी, जिसकी तैयारी हमने पंद्रह बीस दिसंबर से करनी शुरू कर दी थी पिछले सालों में। इस साल हमने फर्स्ट नवंबर से इन सेशन की तैयारी शुरू करी थी। हमारे सात टीम मेंबर्स लगे हुए थे हम लोग दो महीने तक, और अभी भी लगे ही हुए हैं। रात भी लगभग दो बजे तक हम तीन लोग बैठे हुए थे। बहुत सारे चेंजेस, बहुत सारे मॉडिफिकेशन, बहुत सारा एडिशन और बहुत सारा रेलेवेंट कंटेंट यहाँ पे ऐड किया गया। तो सारा का सारा हम डिस्कस करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं हमारे आज की क्लास को। ओके, सो क्लास की बात करते हैं। फॉरेस्ट्री का ये फर्स्ट सेशन है। सेशन स्टार्ट करने से पहले कुछ कुछ इंट्रोडक्शन देता हूं इस कोर्स के बारे में, ताकि आपके डाउट्स ना रहे। फर्स्ट ऑफ ऑल जो आप सामने देख पा रहे हैं ये क्या है, ये हमारी क्लासेस का शेड्यूल है, राइट right? तो ये क्लासेस का शेड्यूल है। यहां पे अगर बात करेंगे तो आज से हम सेकंड जैन से स्टार्ट कर रहे हैं फॉरेस्ट्री को।
दो सेशन होंगे। पहला सेशन की टाइमिंग साढ़े ग्यारह से दो तीस तक रहेगी, आज 11:45 था। स्टैंडर्ड टाइमिंग जो होगी हर क्लास की 11:30 से 2:30 और उसके बाद शाम को 4 टू 7। तो फॉरेस्ट्री के आज दो सेशन होंगे। फिर थर्ड और फोर्थ जन दो दिन चार सेशन चलेंगे, मतलब तीन तारीख को दो सेशन, चार को दो सेशन, वो एंटोमोलॉजी के होंगे। उसके बाद पाँच और छह जनवरी को आपका एनिमल हस्बेंड्री चार सेशन चलेंगे। फिर एट और नाइन को जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग के चार सेशन, फिर टेन जनवरी को इंजीनियरिंग के दो सेशन, एंड देन इलेवन ट्वेल्व को हॉर्टिकल्चर, थर्टीन को बायोटेक, फिफ्टीन को फिशरीज, और उसके आगे का शेड्यूल भी मैं आपको बाद में शेयर कर दूंगा। तेईस तारीख तक ये सेशन चलेंगे। इन शेड्यूल के अंदर एक्सटेंशन इकोनॉमिक्स जैसे सब्जेक्ट हमने ऐड नहीं करे। उसका रीजन ये कि इकोनॉमिक्स के बेसिक मैं करंट अफेयर्स के अंदर कवर करूंगा। एक्सटेंशन के लिए थ्री आवर्स रिक्वायर्ड नहीं है। एक्सटेंशन में जितने क्वेश्चन आते हैं ना, मैं उनको एफिशिएंटली डेढ़ से दो घंटे में आपको फास्ट ट्रैक के अंदर करवा दूंगा। तो ये तो हो गया हमारी क्लासेस का शेड्यूल। उसके बाद टेस्ट की बात करेंगे तो आज से आपके डेली टेस्ट भी स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे आज आप पढ़ रहे हैं फॉरेस्ट्री, तो आपका फॉरेस्ट्री का टेस्ट होगा आज, जो हमारा सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है। जैसे जैसे सब्जेक्ट कवर होंगे, जैसे आज फॉरेस्ट्री कवर हो जाएगा, फिर दो दिन में एंटो कवर होगा, तो जैसे एंटो कवर होगा फिर एंटो का टेस्ट ऐड हो जाएगा। मतलब जब सब्जेक्ट खत्म हो रहा है तो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट ऐड हो जाएगा। उसके साथ साथ कल से जो स्टार्ट होंगे थर्ड से, बिकॉज आज ही दो क्लासेस दो टेस्ट हेक्टिक हो जाएगा, तो आज दो क्लासेस लीजिए और एक टेस्ट भी मिलेगा आपको फॉरेस्ट्री का। कल से आपको टेस्ट मिलेगा सब्जेक्ट का भी, टेस्ट मिलेगा ओवरऑल का भी, और साथ साथ दो क्लासेस भी मिलेंगी। तो कल से डेली आपका ओवरऑल टेस्ट होगा। थर्ड जनवरी ऑनवर्ड जब तक आपका एग्जाम चल रहा है, और इवन एग्जाम के पास हम दो दो ओवरऑल टेस्ट आपको देंगे ताकि आप मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकें। बस इतना ध्यान रखना, टेस्ट को हम डिफिकल्ट ही बनाएंगे। तो ऐसे यूट्यूब मैं बोलता हूं जब तो मैं रुकता नहीं, मैं बिंदास बोल देता हूं, तो मैं वर्ड माइंड में आ रहा है, पर मैं क्यों बोल रहा हूं, बिकॉज होता क्या है, हमें ना बच्चे को डिफिकल्टी लेवल पे लेके जाना है, जहां से पेपर जो है वो क्या है, या तो उतना ही आए या फिर इजी लेवल का आए। बट यूट्यूब है मुझे पसंद नहीं है सेशन लेना, मैं इसलिए ना यूट्यूब पे सेशन कम लेता हूँ। टुच्ची सी हरकतें यूट्यूब पे बहुत चलती हैं। तो कुछ लोग क्या बोल देते हैं कि ये लोग टेस्ट को डिफिकल्ट बनाते हैं ताकि लोग इनकी टेस्ट सीरीज बाय करें। ऑब्वियसली नो। Crash Course का इंट्रोडक्शन मैंने दिया, एक दिन का ही टाइम दिया, चार सौ तिरासी एडमिशन है मेरे, सॉरी three eighty three, three eighty three admission है इस टाइम पे। तो लगभग आज रात को या कल रात तक इस कोर्स के अंदर एडमिशन बंद कर दूंगा मैं। दो दिन के अंदर 500 आ रहे हैं बिना क्लास के दिए। तो इट्स नॉट लाइक कि मैं टेस्ट को डिफिकल्ट बनाऊंगा ताकि लोग मेरी टेस्ट सीरीज लें। ऑब्वियसली नो, मैं क्वालिटी प्रोड्यूस करूंगा, बट आई विल इंश्योर कि टेस्ट का स्टैंडर्ड वहां पे हो जहां पे या तो एग्जाम का स्टैंडर्ड होता है या उससे थोड़ा ऊपर हो, नीचे नहीं होना चाहिए। बिकॉज मैंने ईजी दिया और पेपर में डिफिकल्ट आया तो बच्चा फंस जाएगा, बट मैंने डिफिकल्ट दिया पेपर में ईजी आया तो बच्चा निकल जाएगा। मुझे बच्चों को निकालना है, मुझे नहीं। तो टेस्ट ये शेड्यूल हो गया आपका। उसके बाद नोट्स की बात करते हैं, जो रिवीजन नोट्स है, ये रिवीजन नोट्स है प्रिंटेबल।
एक बार में दे दिए ना तो मैं आपको बता दूँगा, बिकॉज बहुत सारे आप में से लोग प्रिंटेबल नोट्स को एक ही बार में लेना चाहेंगे कि सर एक साथ दे दो, प्रिंट निकलवा लेंगे, तुम्हारे लिए आसान तो हो जाएगा। बट माय डियर फ्रेंड्स, वो प्रिंटेबल जब जाएँगे ना तो वो सारे बच्चों के जाएँगे, और प्री का रिजल्ट आने के बाद ऑब्वियस सी बात है जितने भी सिलेक्शन हो, बट कुछ तो ऐसे होंगे जिनका सिलेक्शन नहीं होगा, जिनका नहीं हुआ उनके लिए मेंस कंपटीशन ओवर, वो उनका पीडीएफ पॉसिबली शेयर कर देंगे। जनवरी के बाद शेयर हो गया तो तुम्हें नुकसान नहीं होगा, बिकॉज आप जब फॉरेस्ट्री के नोट्स देखेंगे और जब मेरी क्लास अटेंड करेंगे ना, you will come to know के अब ना फॉरेस्ट्री छह घंटे में आपको पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, दोबारा सारा कवर कर दूँगा। तो अगर मैंने एक साथ दे दिए ना, आपका मेजर लॉस हो जाएगा। तो इसलिए जो नोट्स दूँगा वो सब्जेक्ट के साथ साथ दूँगा। जब सब्जेक्ट कवर हो गया उसके बाद आपको वो नोट्स भी मिल जाएँगे। बाकी जो इन्फॉर्मेशन है आपके पास Telegram ग्रुप होगा, नहीं तो ऐप के नोटिफिकेशन आ रहा है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे मिलती रहेगी। और अब ज्यादा बातें नहीं करूँगा, ये वाला डाउट किसी बच्चे ने पहले से पूछा था तो इसका आंसर मैं शाम के सेशन में कर दूँगा कि रिवीजन हम कैसे करेंगे। क्लास तो है छह घंटे की, बट इसके अलावा और कैसे कैसे करना है ताकि आप अगले ट्वेंटी डेज के अंदर अपने कॉन्फिडेंस लेवल को यहां पे ले आए कि डर नाम की आइटम आपके अंदर रहनी नहीं चाहिए। तो वो सब बातें भी करेंगे शाम के सेशन में। अभी के लिए शुरू करते हैं फॉरेस्ट्री को, किसके साथ, सब्जेक्ट के एनालिसिस के साथ। फॉरेस्ट्री का एनालिसिस करेंगे पहले कि अभी तक जो क्वेश्चन आए हैं, बिकॉज एग्जाम तो बहुत सारे होते हैं, मैंने बहुत सारे एग्जाम के क्वेश्चन भी इसमें ऐड करें आपकी प्रैक्टिस के लिए कि कहीं और क्वेश्चन आ जाए तो आप कंफ्यूज ना हो। लेकिन उसके साथ आपको बता दूँ, क्या बता दूँ कि मैं यहाँ पे जो एनालिसिस दिखाऊँगा उसमें मैंने तीन एग्जाम को लिया है। एनालिसिस के अंदर मैंने किसको लिया है, एक तो लिया है NABARD एग्जाम को, एक मैंने लिया IBPS AFO एग्जाम को, और एक मैंने लिया आरआरबी एसओ एग्जाम को। बिकॉज अगर आप देखेंगे ना तो इन तीनों में क्या होता है, देखिए ये दोनों का जो लेवल है ना ये एकदम सेम लेवल है। हाँ, कभी क्वेश्चन इसमें डिफिकल्ट आता है, कभी इसमें आ जाता है, लेकिन ये सेम लेवल पे चलते हैं। ये कंपैरेटिवली थोड़ा सा स्लाइटली, बहुत ज्यादा तो नहीं, बट स्लाइटली इजी लेवल पे चलता है। लेकिन इन तीनों का पैटर्न सेम होता है, वही लेंथी क्वेश्चन होते हैं और वही लेंथी क्वेश्चन के साथ नीचे फाइव ऑप्शंस होते हैं। तो जिस तरह से क्वेश्चन इसमें आ रहे हैं, अगर इनको एनालाइज करके समझा जाए तो हम पेपर के ट्रेंड को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। श्योरिटी तो नहीं होगी वो आएगा कि नहीं, पर हाँ यार मैक्सिमम क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं ना। अगर 60 में से आपने इतनी सी तैयारी इस मंथ के अंदर कर दी तो बताओ मुझे लवली सा वाई टाइप करके अगर आपने 60 में से 50 क्वेश्चन सोल्व कर दिए और चलो दो तीन चार गलत भी कर लिए, चार गलत हो गए, एक नेगेटिव में चला गया, 45 मार्क्स भी अगर आपने गेन कर लिए, आप बताओ आपका सिलेक्शन हो जाएगा कि नहीं। तो मैं बस यही इंश्योर करूँगा कि आप 60 में से 50, 51, 50, अटेम्प्ट कर सके, जिसमें से आपके 45 मार्क्स आ सके और आप फाइनली इस साल AFO बन सके। और आपको ये बनने से पहले अगर माइंड में आ रहा हो कि सर प्री का तो रिजल्ट नहीं आया, तो जो वेट कर रहा है वो वेट करता रहे, क्योंकि इंतजार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना मेहनत करने वाले छोड़ दिया करते हैं। तो छोड़ेंगे तो नहीं, सारी सीट्स खा जाएंगे भाई, तो प्री का रिजल्ट करने वाले रह जाएंगे। तो रिजल्ट का वेट तो हमें करना ही नहीं है। तो मैं भी वेट नहीं करता, पहले सब्जेक्ट का एनालिसिस आपको दे देता हूं। वो जो तीन एग्जाम मैंने बताए, NABARD, आरआरबी एसओ और आपका कौन सा हो गया आपका IBPS AFO. पिछले तीन साल के क्वेश्चन मैंने उठाए, तीन साल के क्वेश्चन मतलब तीन पेपर है, सॉरी मैं तीन साल बोल रहा हूं, गलत बोल रहा हूं, पांच साल के है ना, फाइव इयर्स के मैंने पेपर उठाए, तीन डिफरेंट डिफरेंट पेपर हैं फाइव इयर्स के, मतलब मैंने टोटल पंद्रह क्वेश्चन उठाए, पंद्रह पेपर उठाए। पंद्रह पेपर में फॉरेस्ट्री के ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आए हुए हैं, मतलब एवरेज पकड़ के लो मोटा मोटा तो टू क्वेश्चन पर पेपर एवरेज आपको दिखता है। तो आप समझिएगा दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉरेस्ट्री से अगर आपको दो क्वेश्चन मिल जाएंगे तो मोर देन एनफ है, बिकॉज छोटा सा सब्जेक्ट है, पिछले साल इसमें से तीन क्वेश्चन आए थे। तो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए वो एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम और टाइप से पूछे गए हैं। एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम और टाइप जो अपने आप में एग्रो फॉरेस्ट्री का मोस्ट इजीएस्ट टॉपिक है, जो अगले आधे से पौने घंटे के अंदर मैं आपको पढ़ा दूंगा अच्छे से। उसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछेंगे, जैसे एग्री सिल्वीकल्चर, सिल्वो पास्टोरल क्या होता है, होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री क्या होती है, मल्टीपर्पज ट्री स्पीशीज क्या होती है, वो सब इसमें से पूछा गया, मतलब इलेवन क्वेश्चन आए। उसके बाद जो सेकंड हाईएस्ट क्वेश्चन पूछे गए वो इंट्रोडक्शन से पूछे गए। इंट्रोडक्शन के अंदर साइंटिफिक नेम पूछा गया, फैमिली पूछी गई ट्रीज की, या उनके अंदर पाया जाता टॉक्सिन पूछा गया, या फिर हिमालयन बेल्ट के अंदर कोनिकल शेप के होते हैं, मतलब ट्री का डिस्क्रिप्शन पूछा गया। इसमें से सेकंड हाईएस्ट क्वेश्चन पूछे गए जो सेवन क्वेश्चन पूछे गए। आपको पता है इस वाले पार्ट में आपका कंट्रीब्यूशन ज्यादा और मेरा कंपैरेटिवली कम होगा। इसमें मैं आपको हंड्रेड परसेंट करवा दूंगा, सारा समझा दूंगा, कुछ नहीं छोड़ूंगा, लेकिन यह साइंटिफिक नेम समझा नहीं सकता, वो नोट्स में दे सकता हूं, आपको याद करने पड़ेंगे। तो ये वाला पार्ट थोड़ा सा फोकस करना, आज बहुत अच्छे से कवर करना, इसको मैं हंड्रेड परसेंट करवाऊंगा बिकॉज समझाने वाला पार्ट है। बेसिक टर्मिनोलॉजी से फाइव क्वेश्चन पूछे गए हैं, फॉरेस्ट रिपोर्ट से दो क्वेश्चन, फॉरेस्ट्री के टूल से बिल्ट मोर स्टिक से क्वेश्चन पूछा गया था। टोटल छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पूछे गए किसके अंदर, आपके IPS, AFO, आरआरबी और NABARD के अंदर। तो आप सामने देख के समझ सकते हैं कि आप अगर फॉरेस्ट्री पढ़ेंगे तो इन तीन टॉपिक को तो छोड़ेंगे नहीं। और फॉरेस्ट रिपोर्ट कितना बड़ा सा है यार, दस मिनट का फॉरेस्ट रिपोर्ट है, इसको भी आप क्या कर लेंगे, कवर कर लेंगे भाई। ठीक बात है जी। चलिए अब आ जाते हैं, फाइनली शुरू करते हैं क्लास को। अगर आप मेरी क्लास ले तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि क्लास मेरी जो है ना ये सीड की तरह होती है, मैं सीड सोइंग कर देता हूं और बाद में प्रोडक्शन होता है। लेकिन आप जानते हैं ना कि सीड को अगर क्लाइमेट सूटेबल ना मिले तो वो जर्मिनेट नहीं कर पाता, जर्मिनेट किया तो प्रोडक्शन नहीं दे पाता। तो मैं इस टाइम पे सीड हूं और तुम जिस रूम के अंदर बैठे हो वो तुम्हारी क्लाइमेट है। भैया क्लाइमेट को फेवरेबल बना लेना, कानों के अंदर ईयरफोन लगा लेना ताकि किसी और की बात ना सुने।
आँखों को दीवार की साइड कर देना ताकि आता जाता कोई ना दिखे, और या तो क्लास को अभी के अभी छोड़ दो या कसम खा लेना कि तीन घंटे तक क्लास नहीं छोड़ूँगा because forestry A to Z cover करनी है। राइट आप लोग तैयार हैं? तो जोश वाला एक जे मुझे चाहिए चैट के अंदर, और फिर मैं स्टार्ट करता हूं किसे, एग्रो फॉरेस्ट्री को। If everyone is ready, ताकि मैं भी देख लूं कोई प्रॉब्लम तो किसी को नहीं आ रही है, सारे सुन पा रहे हैं, परफेक्ट चल रहा है, तो फिर सेशन को स्टार्ट करेंगे। <coughs> ठीक है, थैंक यू सो मच। <laughs> शुरू करते हैं। मैं हंसा इसलिए बिकॉज ये वाला एक कमेंट है जो हर सेशन में कोई बच्चा कह रहा है कि AFO वाले कोर्स से सीयूईटी कवर हो जाएगा। बेटा ये बता के मम्मी की विटामिन वाली टैबलेट से तेरी मिनरल की कमी पूरी हो जाएगी क्या? नहीं होगी ना यार, क्योंकि वो मम्मी के लिए बनी है, तेरे लिए अलग बनेगी। तो ऐसा ही ऐसा ही है, ये AFO के लिए बना है, इसमें जिस तरीके से पढ़ाऊंगा ना ये AFO कवर करेगा भाई मेरे, ये सीयूईटी कवर नहीं करेगा। समझदार बच्चे बनिए, अठारह साल से ऊपर देश चला लेते हैं आप लोग, वोट देते हैं बट अपना फ्यूचर नहीं चला पाते हैं हम लोग। हमें गाइडेंस लेनी पड़ती है कि बीएससी के बाद क्या करूं। अरे तूने बीजेपी के कांग्रेस को वोट देना ये तूने डिसाइड कर लिया, देश चलाना सीख लिया, पर तू करियर चलाना नहीं सीखा अपना यार। वो दूसरों से गाइडेंस ले रहा है। हमें पहले वो सीखना चाहिए, बीजेपी कांग्रेस बाद में सीखना चाहिए, बट हम पहले कुछ और सीख लेते हैं, बाद में कुछ और सीखते हैं। तो करियर हमारा है, उसके बाद पार्टीज आएंगी, है ना। तो ये चीजें सीखना शुरू कीजिए बिकॉज आपकी जिंदगी आप ही की है, मेरे जैसों की नहीं है। मेरे जैसे यूट्यूब पे आएंगे, कुछ भी बोल के जाएंगे अपने फायदे के लिए, पर उस अपने फायदे में तुम्हारा होगा कि नहीं, इसके लिए तुम्हें दिमाग लगाना पड़ेगा। ओके, चलिए जी अब स्टार्ट करते हैं सब्जेक्ट को। एग्रो फॉरेस्ट्री की बात हम कर रहे हैं, तो मैं क्या करूंगा, जितनी भी टर्म्स आने वाली है ना, पहले आपको थोड़ा थोड़ा इंट्रोडक्शन ही समझाता जाऊंगा, उसके बाद पढ़ता जाऊंगा। समझा दिया तो फिर पढ़ना क्यों है सर, फिर आगे ही निकल जाओ। उससे क्या होगा, अगर आप लैंग्वेज के ऊपर कमांड नहीं बनाएंगे ना तो आपके आंसर्स गलत हो जाएंगे। मैं आज के इस सेशन में आपको कितने सारे क्वेश्चन दिखाऊंगा जो आपको आते हैं बट आप लैंग्वेज में फंस के ना गलत कर देंगे। तो लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री से। देखिए जी, नाम के अंदर लगा हुआ है एग्रो फॉरेस्ट्री। अब एग्रो फॉरेस्ट्री की बात करूंगा, agro forestry, agro word represent कर रहा है agriculture को, तो फॉरेस्ट्री पार्ट तो agriculture का ही है, इसीलिए इसे कभी-कभी ओनली फॉरेस्ट्री भी लिख दिया जाता है और कभी-कभी कंबाइनली इसे एग्रो फॉरेस्ट्री भी लिख दिया जाता है। तो फॉरेस्ट्री या एग्रो फॉरेस्ट्री तो कॉन्सेप्ट है सेम, पर इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब क्या होता है, जब आप किसी लैंड पे ट्रीज लगाते हो, ट्रीज के साथ साथ क्रॉप्स लगा लेते हो, पशु भी चाहिए तो वो भी पाल लेते हो, तो बेसिकली ये ट्री क्रॉप एनिमल, या एनिमल नहीं है तो ट्रीज और क्रॉप्स, और या फिर क्रॉप्स भी नहीं है तो ओनली ट्रीज, लेकिन तुम कल्टीवेशन कर रहे हो ना जहां पे ट्रीज आ गए, तो जंगलों के अंदर भी की जा सकती है, खेतों के अंदर भी ट्रीज लगाए जा सकते हैं, लेकिन जहां पे ये चल रहा है ना ट्रीज वाला कॉन्सेप्ट, ट्रीज ओनली या ट्रीज के साथ क्रॉप्स, या फिर ट्रीज के साथ क्रॉप्स और एनिमल आगे, या फिर हॉर्टिकल्चर ट्रीज फॉरेस्ट ट्रीज आगे, तो जहां पे कॉम्बिनेशन चल रहा है ना, अब वो क्या है अपने आप में एग्रो फॉरेस्ट्री है। जैसे एग्जांपल एग्रोनॉमी की बात करते हैं, एग्रोनॉमी कहता है फील्ड क्रॉप्स, वीट राइस तो उसमें आ सकता है, लेकिन अगर मैं कैरेट बोल दूंगा, रेडिश बोलूंगा तो वो हॉर्टिकल्चर में चला जाता है।
ऐसे ही जब मैं फॉरेस्ट्रीज की बात कर दूंगा तो वो किसके अंदर चले जाएंगे? एग्रो फॉरेस्ट्री के अंदर चले जाएंगे, ठीक है, एग्रो फॉरेस्ट्री के अंदर चले जाएंगे। तो एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब क्या हो गया? Agro forestry refers to those land use practices. Land use का मतलब तो सब लोग जानते हैं, कुछ लोग लैंड पे पशुओं को पालते हैं, कुछ वहां पे सेरिकल्चर कर लेते हैं, कुछ वहां एपीकल्चर करते हैं, कुछ वहां क्रॉप ग्रो कर लेते हैं, लेकिन कुछ वहां एग्रो फॉरेस्ट्री करने वाले हैं। तो एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब है लैंड का यूज, वो प्रैक्टिसेस जहां पे आप वुडी पेरेनियल ग्रो करते हैं। वुडी पेरेनियल का मतलब जो बहुवर्षीय है, तीन साल से ज्यादा जीने वाले हैं। वुडी पेरेनियल से ट्रीज हो गए, श्रब्स हो गए, वाइन्स हो गई, बैम्बू हो गया या फिर पाम हो गए, इनको ग्रो कर लिया। Are grown in as association. Woody perennial grow किए हैं किन के साथ? क्रॉप्स के साथ, या फिर ग्रासेस यानी पास्चर के साथ ग्रो किए हैं, या फिर कभी-कभी लाइव स्टॉक या अदर एनिमल के साथ ग्रो किए जा सकते हैं। और उसमें क्या होता है, in which there are both ecological and economic interaction. Ecologic मतलब एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, इकोनॉमिक इंटरेक्शन मेरा खुद का फायदा होना चाहिए between the woody plant and other components. जैसे आप जब एले क्रॉपिंग करते हो, जिसे हेज रो क्रॉपिंग भी कहा जाता है, तो एले क्रॉपिंग या हेजरो सिस्टम जो है वहां हम क्यों करते हैं? ताकि एले, एले के होने से वहां पे हमें ट्री से प्रोडक्शन मिले, लेकिन साथ साथ फसल को नुकसान नहीं होना चाहिए। तो आप क्या कर रहे हो? आप इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक दोनों इंटरेक्शन को लेके चल रहे हो। वो क्या हो गया हमारा? वो हो गया एग्रो फॉरेस्ट्री, राइट जी। क्या हो गया? उसे हमने बोल दिया एग्रो फॉरेस्ट्री। एग्रो फॉरेस्ट्री के तीन एट्रीब्यूट्स होते हैं। एट्रीब्यूट्स का मतलब क्या होता है? गुण, क्वालिटीज, है ना। जैसे आप बच्चे जो हैं, आप बच्चे अच्छे से मेहनत करते हैं, दिस इज योर एट्रीब्यूट्स, है ना। सोसाइटी में तुम्हारा एट्रीब्यूट क्या है भाई? कि हम बड़े होंगे, सेलेक्ट होएंगे, ऑफिसर बनेंगे, फार्मर्स को क्या करेंगे, अपनी सर्विसेज देंगे, देश का नाम रोशन करेंगे। तो this will be our attributes toward society. ऐसे ही फॉरेस्ट्री के एट्रीब्यूट्स की बात करूंगा तो तीन वर्ड याद कर लेना भैया। तीन एट्रीब्यूट्स होते हैं फॉरेस्ट्री के, कौन कौन से? प्रोडक्टिविटी, सस्टेनेबिलिटी और अडेप्टेबिलिटी। क्या मतलब होता है जी इनका? देखिए प्रोडक्टिविटी तो नाम से ही समझ आ रहा है कि जहां पे आप क्रॉप्स को, ट्रीज को ग्रो करते हो, प्रोडक्शन आपको देते हैं, प्रोडक्टिविटी आपको देते हैं। साथ साथ सस्टेनेबिलिटी, जो ट्रीज जहां पे लगाते हैं वो कंजर्वेशन प्रमोट करते हैं। कंजर्वेशन मतलब लैंड या सोइल इरोजन को रोकते हैं, विंड वेलोसिटी को स्लो करते हैं, आरएच को बढ़ा देते हैं, बायोडाइवर्सिटी को प्रमोट करते हैं, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन करते हैं। तो फायदा हो रहा है यार, कंजर्वेशन हो रहा है। तो बेसिकली ट्री किसको प्रमोट कर रहा है? सस्टेनेबिलिटी को प्रमोट कर रहा है। और साथ साथ जिस तरह की वहां पे प्रैक्टिसेस होती हैं, फार्मर खुद को उसके अकॉर्डिंग चेंज करते हैं कि यहाँ यूकेलिप्टस लगा सकते हैं, यहाँ पे नहीं लगा सकते। तो बेसिकली वो अडेप्टेबिलिटी हो गया, कभी-कभी से अडोप्टेबिलिटी भी लिख दिया जाता है, लेकिन टेक्निकल सही बोलूंगा तो अडेप्टेबिलिटी सही वर्ड है, बट अडोप्टेबिलिटी भी आए तो टेंशन मत लेना। तो तीन एट्रीब्यूट हो गए किसके? आपके फॉरेस्ट्री के। रिपीट करिए कौन कौन से? प्रोडक्टिविटी, सस्टेनेबिलिटी और अडेप्टेबिलिटी। रिपीट मेरे साथ जरूर करना क्योंकि आपको दोबारा नहीं पढ़ना है, छह घंटे में फॉरेस्ट्री अपने कवर करेंगे। तो क्या हो गया? प्रोडक्टिविटी, सस्टेनेबिलिटी और अडेप्टेबिलिटी। ये क्वेश्चन पूछा गया था प्री पीजी 2019 के अंदर, Which of the following is not among the three basic attribute of agroforestry system? इनमें से कौन सा है जो एग्री फॉर एग्रो forestry system का एट्रीब्यूट नहीं है? फटाफट से आंसर बता दो, क्या लगता है सस्टेनेबिलिटी, प्रोडक्टिविटी, अडेप्टेबिलिटी या फिर मार्केटेबिलिटी? राइट आंसर क्या आएगा? Of course right, right answer की बात करेंगे तो भैया यहाँ पे राइट आंसर क्या आने वाला है? <clears throat> जो आपका एसएपी था, एसएपी का मतलब सस्टेनेबिलिटी, अडेप्टेबिलिटी, प्रोडक्टिविटी, ये तो थे ही थे, लेकिन मार्केटेबिलिटी एट्रीब्यूट्स के अंदर नहीं आता। तो आंसर क्या आ गया? डी आ गया। पेपर के अंदर क्वेश्चन आया हुआ। आगे चलते हैं, एग्रो forestry सिस्टम से शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन आपको समझ आ गया। अब एग्रो forestry सिस्टम से चलेंगे जहाँ से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पे काफी सारे क्वेश्चन हम प्रैक्टिस करेंगे और सारे के सारे सिस्टम को पढ़ेंगे। और ये प्रॉमिस रहा, अगले 40 टू 45 मिनट्स के बाद आप मुझे बता दीजिएगा, किसी मर्जी पेपर को उठा लेना, पीएचडी एंट्रेंस उठा लेना, एमएससी एंट्रेंस उठा लेना, AFO, RRBSO, NABARD state exam, कोई भी forestry सिस्टम से क्वेश्चन आया हो ना, इस 45 मिनट्स के बाद आप उसे आंसर कर पाएँगे। तो चलिए, एग्रो forestry सिस्टम, इसका मतलब क्या है? एग्रो forestry तो हमने समझ लिया, लेकिन सिस्टम की बात करते हैं। आजकल तो सिस्टम बहुत चल रहा है, यूट्यूब जो लोग चलाते हैं उनको तो पता ही है भैया सिस्टम बहुत चल रहा है आजकल। सिस्टम का बेसिकली मतलब क्या होता है कि भाई जैसे सपोज समझिए कि Agri Coaching Chandigarh के चैनल पे क्लिक किया तो वहाँ पे एक बंदा आया जो आपको पढ़ाना शुरू कर दिया, ये उनका सिस्टम है। कोई और चैनल क्लिक किया, वहाँ पे उन्होंने अपने खाने पीने की वीडियो डाल दी, वो एंटरटेनमेंट कर रहे हैं आपका, वो क्या हो गया, वो उनका सिस्टम हो गया। कोई और आया, उसने आपको फाइनेंशियल अवेयरनेस के बारे में बताना शुरू कर दिया कि भाई ओटीपी नहीं शेयर करना, वो नहीं करना, वो उसका सिस्टम हो गया। ऐसे ही एग्रो forestry में मैंने पेड़ों के साथ क्रॉप्स लगा ली, मेरा सिस्टम। तूने पेड़ों के साथ पशु पाल लिए, तुम्हारा सिस्टम। उसने पेड़ों क्रॉप भी लगाई है और पशु पाले, वो उसका सिस्टम हो गया है ना। तो वो एग्रो forestry के अलग अलग क्या हो गए भाई लोगों, सिस्टम हो गए। तो सिस्टम की जब बात करते हैं तो एग्रो forestry के काफी सारे सिस्टम है, बट पहले चार पाँच वर्ड याद कीजिए, उसके बाद सिस्टम पढ़ाऊँगा। तो पहला वर्ड तो याद कीजिए एग्री या फिर एग्रो, कि जहाँ पे एग्रो या एग्री वर्ड आपको दिख गया सिस्टम के अंदर तो भैया उसका मतलब क्या है, agriculture का मतलब है agriculture क्रॉप, यानी कि फील्ड क्रॉप आपकी, राइट। तो फील्ड क्रॉप जहाँ पे आएँगी वहाँ पे एग्रो या एग्री वर्ड आएगा। उसके बाद अगर कहीं पे सिल्वी या सिल्वो वर्ड दिख जाए तो सिल्वी और सिल्वो जो है ना वो किसको प्रमोट करेगा, वो बताएगा फॉरेस्ट ट्रीज को, कि कहीं पे अगर सिल्वी वर्ड लग गया है ना, सिल्वी कल्चर, तो सिल्वी कल्चर बताएगा कि वहाँ पे फॉरेस्ट ट्रीज लगाएगा, या वो सिल्वी वर्ड हो गया।
फिर पास्चर, पास्चर का मतलब क्या होता है? जहां पे हम चारागाह, ग्रेजिंग लैंड, ग्रासेस लगा लेते हैं और हमारे पास पशु होते हैं। तो सपोज जहां मैं खड़ा हूं इधर मान लो ग्रासेस है और वो पशु भी है मेरे पास, तो मैंने क्या बना रखा है? पास्चर बना रखा है जहां मेरे पशु चरने के लिए जाएंगे। तो पास्चर का मतलब तो ग्रेजिंग लैंड है, चारागाह है, लेकिन चारागाह पे आप और मैं थोड़ी चरने जाएंगे भाई, पशु जाएंगे ना। तो जहां पास्चर आया मतलब वहां पे एनिमल हस्बेंड्री की बात आएगी। पास्चर का मतलब हो गया ग्रोइंग ऑफ ग्रासेस फॉर और विद एनिमल। तो ध्यान रखना ग्रासेस भी आएंगी यहां पे और भैया आपके पशु भी आएंगे। उसके साथ साथ बोला गया होटी, होटी की बात करते हैं तो होटी का मतलब क्या हो गया? फ्रूट और हॉर्टिकल्चर ट्रीज, है ना। क्या हो गया? फ्रूट और हॉर्टिकल्चर ट्रीज, बिकॉज नाम से क्लियर है ना, होटी का मतलब उसमें फ्रूट ट्रीज आएंगे या फिर कौन से ट्रीज आएंगे? हॉर्टिकल्चर ट्रीज आएंगे। बात समझ आ गई सब लोगों को? परफेक्ट, आगे चलते हैं। अब ये सिस्टम याद कर लो भैया, चार नाम याद कर लो फटाफट से। चैट में नहीं लिखना, मुझे चैट में कमेंट दिखता ही नहीं हूं, मेरे साथ साथ बोलो फटाफट से बताओ। एग्रो या एग्री आ गया तो उसका मतलब क्या होगा? यस, फील्ड क्रॉप्स। अगर सिल्वी आ गया तो यस, फॉरेस्ट ट्रीज। अगर वहां पे पास्चर आ गया तो ग्रासेस विद एनिमल, और होटी आ गया तो यस, बिल्कुल ठीक, वो हॉर्टिकल्चर ट्रीज हो जाएगा। तो चलिए फिर एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम को क्लासीफाई करते हैं, बट क्लासिफिकेशन का मीडियम क्या रहेगा? स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन, बिकॉज अलग अलग क्लासिफिकेशन होते हैं, आज सारे पढ़ा के जाऊंगा आपको। स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन के अंदर जाएंगे तो काफी सारे सिस्टम है, काफी सारे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहले के साथ स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है वहां पे एग्रो सिल्वीकल्चर सिस्टम। पहले बताता हूं फिर उसको पढ़ेंगे। देखो वहां पे क्या लिखा गया है, एक तो लिखा गया एग्रो, दूसरा लिखा गया है सिल्वी, और तुम्हें तो पहले से याद है कि सर एग्रो का मतलब फील्ड क्रॉप हो गई और सिल्वी का मतलब ट्रीज हो गए। तो बिल्कुल सही, अगर आपने कहीं पे आपके फॉरेस्ट ट्रीज के साथ क्या कर रखे हैं, आपने वहां पे क्रॉप लगा रखी है, दो चीजें हैं भाई ध्यान रखना। अगर आप बोलोगे सर मैंने तो अकेले पेड़ लगा रखे हैं तो फिर सिल्वीकल्चर बोलिए, बिकॉज अकेले पेड़ है ना, लेकिन पेड़ों के साथ आपने फसल लगा रखी है तो पेड़ हो गए सिल्वी, फसलें होगी एग्रो सिस्टम क्या बन गया आपका? एग्रो सिल्वीकल्चरल सिस्टम। क्या बना भैया? एग्रो सिल्वीकल्चरल सिस्टम। बात समझ आती है ना सब लोगों को यार। तो बोला गया देखो लैंग्वेज जरूर पढ़ना, पेपर में लैंग्वेज आएगी और वही आपको आंसर करवाएगी। It refers to the use of land, किसके लिए? For the production of agricultural and forest crops, है ना। एग्रीकल्चरल क्रॉप और फॉरेस्ट क्रॉप दो बोल दिया कि एग्रीकल्चर क्रॉप भी आ गई, फॉरेस्ट क्रॉप भी आ गई, इधर साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ या ऑल्टरनेटिवली एक एक करके, है ना। इंटरक्रॉपिंग, जैसे एग्जांपल ले लो, इंटरक्रॉपिंग कर दो किसकी? फॉरेस्ट प्लांटेशन की विद एग्रीकल्चर क्रॉप, पेड़ भी लगा दो क्रॉप भी लगा दो, या ग्रोइंग कर लो एग्रीकल्चर ट्री की और साथ साथ क्या कर दो, crops with the forest trees लगा दो। तो बात तो घूम फिर के वही आ रही है ना कि पेड़ों के साथ फसलें लगा रहे हैं। तो जब पेड़ और फसलें आ गया वो सिस्टम क्या बन गया? एग्रो सिल्वीकल्चर सिस्टम बन गया।
अगला सिस्टम आ गया सिल्वो पास्चरल। फिर से आप लोग समझ गए, अच्छा सर सिल्वो का मतलब हो गया ट्रीज, पास्चरल का मतलब एनिमल। कितने अच्छे लोग हो यार, देखो नाम पढ़ते आपने सिस्टम समझ लिया। सिल्वो पास्चरल का मतलब क्या हो गया, सिल्वो मतलब वहां पे ट्रीज आ गए, पास्चरल मतलब वहां पे एनिमल हस्बेंड्री हो गई। तो सिल्वो पास्चरल सिस्टम रेफर्स करता है land management system in which forest are managed for the production of, forest को मैनेज किया गया वुड के लिए या फिर किसी और काम के लिए, और साथ साथ क्या किया गया as well as rearing of domestic animal. तो फॉरेस्ट विद द ग्रासेस, तो ग्रासेस और पशु आ जाएंगे, तो आपने फॉरेस्ट लगा दिया मतलब सिल्वी, ग्रासेस लगा दिया मतलब पास्चरल। सिस्टम क्या बन गया आपका, सिल्वो पास्चरल। NABARD 2021 ने क्वेश्चन पूछा था इसमें से। अगला, अगला क्या बोला गया, नेक्स्ट बोला गया यहां पे agro silvo pastoral system. Agro silvo pastoral, agro silvo pastoral की बात करेंगे तो एग्रो सिल्वो पास्चरल के अंदर क्या आएगा, देखिए एग्रो मतलब क्रॉप्स आ गई, सिल्वो मतलब ट्रीज आ गए, पास्चरल मतलब क्या आ गया, पशु आ गए आपके। तो तीन कंपोनेंट यहां पे आएंगे, ट्रीज भी आएंगे, क्रॉप्स भी आएगी और साथ साथ क्या आएंगे, एनिमल भी आएंगे। तो क्या बोला गया, agro silvo pastoral system in the combination of agro silvicultural and silvi pastoral system. ये क्या बोल दिया भाई इसने, इसने बोला ये कॉम्बिनेशन है किसका, एग्रो सिल्वी का। एग्रो सिल्वी मतलब ट्री और क्रॉप्स, और सिल्वी पास्चरल का ट्री और क्या होगी, ग्रासेस आ गई। जैसे फॉरेस्ट के साथ आपने agriculture क्रॉप को लगा दिया, साथ साथ ग्रेजिंग लैंड को लगा दिया, तो देखो तीन कंपोनेंट आ गए, फॉरेस्ट के ट्री आ गए, फिर आपकी फसलें आ गई और साथ साथ ग्रास मतलब पशु आ जाएंगे आपके। तो तीन कंपोनेंट आ गए, इसलिए इसका नाम क्या दे दिया गया, नाम दिया गया agro silvo pastoral system. AFO 21 NABARD 2022 दोनों ने यहां से क्वेश्चन पूछा। अगला क्वेश्चन, अगला अगला पॉइंट, एग्री होटी सिल्वी। एग्री मतलब क्रॉप्स, होटी मतलब फ्रूट ट्री, सिल्वी मतलब forestry. So there are usually three component, कौन कौन से, agriculture आएगा, हॉर्टिकल्चर आ जाएगा और सिल्वीकल्चर आ जाएगा। तो वो क्या बन जाएगा, एग्री होटी सिल्वी। आरआरबीएसओ 2020 ने क्वेश्चन पूछा। और लास्ट आ गया multipurpose tree production. Multipurpose, multipurpose जानते हो क्या होता है, जैसे जिस फोन से तुम क्लास ले रहे हो, ये फोन क्या है तुम्हारा, मल्टीपर्पज ही तो है यार। आप इससे क्लास भी देखते हो, आप इससे यूट्यूब पे गंदी गंदी वीडियो भी देखते हो, जब पापा आते तो छुपा लेते हो, है ना। तो आप क्या करते हो भाई, इसका मल्टीपल यूज कर रहे हो। रात को साढ़े ग्यारह जैसे ही बजते हैं घर वाले सो जाते हैं, फिर लिखते हो हाय हनी, उधर से मधुमक्खी आ जाती है, है ना, मधुमक्खी बातें करती रहती है, तो वो भी तो यूज ही है ना। तो एक फोन अनेक यूज, इसके मल्टीपल यूज। ऐसे ही पेड़ होते हैं, पेड़ों से छाया मिलती है, पेड़ों से आपको फ्रूट मिल सकते हैं, पेड़ों से लकड़ी मिल सकती है, पेड़ों से कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन मिल सकता है, पेड़ों से आपको इरोजन कंट्रोल हो सकता है, बहुत सारे पर्पस है ना। तो अलग अलग पर्पस के लिए हमने जब पेड़ों को लगाया तो वो क्या बन गया, मल्टीपर्पज ट्री प्रोडक्शन बन गया। This may include several component और यूज उसका फ्यूल वुड मतलब जलाने वाली लकड़ी हो सकता है, टिम्बर मतलब लकड़ी के लिए हो सकता है, फोडर मतलब चारे के लिए हो सकता है, फ्रूट के लिए हो सकता है, या भैया दवाइयों के लिए भी हो सकता है। दवाइयां बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चन आएगा कि मेडिसिनल क्रॉप या मेडिसिनल ट्री या कौन सा पार्ट यूज किया जाता है। जैसे फॉरेस्ट्री के अंदर है नीम, अजाडिरेक्टिका इंडिका, जो सब लोग जानते हैं, भैया वो अपने आप में कैसा प्लांट है, मेडिसिनल ट्री है यार, उसकी मेडिसिनल वैल्यू है। तो इस तरह से क्या हो गया आपके एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम हो गए। इसके अलावा कुछ अदर सिस्टम भी होते हैं। अदर सिस्टम में क्या आते हैं, पहला तो आ गया होर्टी पास्चरल सिस्टम, क्योंकि बेसिकली जब एग्रो फॉरेस्ट्री के अंदर है तो मेन सिस्टम में तो सिल्वीकल्चर को आना पड़ेगा, फॉरेस्ट ट्रीज को आना पड़ेगा, बट कुछ सिस्टम के अंदर फॉरेस्ट ट्रीज ना होके फ्रूट ट्रीज आ जाते हैं, साथ में एनिमल हो जाते हैं। तो भैया होर्टी का मतलब फ्रूट ट्रीज, पास्चरल का मतलब एनिमल। तो एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम जहां पे फ्रूट ट्रीज और पास्चर को ग्रो किया जाता है, आरआरबीएसओ 21 ने पूछा था, उसे होर्टी पास्चरल कहा जाता है। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको क्लियर ही हो गया सिस्टम कि सर छोड़ो यार, निकलो फटाफट से आगे, बिकॉज अब क्लैरिटी आ गई है। नहीं, अभी नया वर्ड आ गया, थोड़ा ध्यान से समझते हैं। अगला वर्ड जो आपको अच्छे से समझना पड़ेगा, इस एक वर्ड से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, यहां पे एक ही लिखा गया है, बट आरआरबीएसओ ने भी क्वेश्चन पूछा, AFO ने इसी साल क्वेश्चन पूछा था, इसमें से इसी साल तो नहीं यार, पिछले साल पूछा था, क्योंकि इसी साल तो 2 जनवरी हो गई है, है ना, तो 2024 स्टार्ट हो गया, पर पिछले जनवरी के अंदर मतलब पिछले साल इसे पूछा गया था। होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री क्या होता है जी ये? अच्छा पहले होम की बात करते हैं। घर में हो तुम लोग, क्या घर में क्या जरूरतें होती है सर? घर के अंदर चूल्हा जलाने की लकड़ियां चाहिए होती हैं, है ना, और सर घर के अंदर साग सब्जी भी चाहिए होती है सर, और सर हमें तो सर मैं ना थोड़ा साउथ इंडियन स्टेट से हूँ या नॉर्थ ईस्टर्न से हूँ सर, हम मछली भी खाते हैं सर, मछली भी चाहिए होती है। अच्छा ठीक है, काम करते हैं, घर के आसपास घर का जो एरिया है, आप जहाँ पे रहते हो वहाँ पे नहीं है भाई, तो इसीलिए जहाँ पे आप हो ना वहाँ ये प्रैक्टिस होती नहीं है। कहाँ होती है बताऊंगा। अगर घर के आसपास खाली एरिया पड़ा हुआ है, वहाँ पेड़ लगा लेते हैं, पेड़ों के साथ कुछ फसलें लगा लेते हैं और साथ साथ कुछ मछलियाँ पाल लेते हैं। सर मछलियाँ कहाँ बेचेंगे? बेचनी नहीं है, खानी है। सिर्फ उतना ग्रो कर रहे हैं जितने से घर का गुजारा चल सके। पेड़ से लकड़ियां मिल जाएंगी, फसलों से खाने के लिए आपको क्रॉप मिल जाएगा, फूड मिल जाएगा, और मछलियां से थोड़ी सी मछलियां हमने पॉन्ड के अंदर डाल रखी हैं, उससे हमारा काम चल जाएगा। तो गुजारे के लिए कर रहे हैं हम लोग ऐसी एग्रो फॉरेस्ट्री जो है, जो सिर्फ बेस्ड होती है किसके, हमारी नीड पे, हमारी डेली नीड्स पे, उसको कहा जाता है homestead agro forestry. But now the doubt is कि होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री होती कहां पे है। जैसे मैंने इतनी बातें बोली घर के आसपास जंगल, तो तुम भी इतने समझदार तो हो कि तुमने भी दिमाग में एक आंसर तो बना लिया कि सर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर। बोलो बनाया कि नहीं बनाया? हाँ, पढ़ने वाले लोग हो, ज्योग्राफी जानते हो, प्री क्वालिफाई आप करोगे करोगे, उतना तुम्हें भी समझ आता है यार, है ना।
नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर। बट सर मैंने कहीं इसका आंसर केरला पढ़ा है। ना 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 ना, इसका आंसर केरला नहीं है भाई, क्योंकि जिस साइंटिस्ट ने, जिस रिसर्चर ने इसको इंट्रोड्यूस किया ना, ही वॉज फ्रॉम केरला। तो हाँ, इसे केरला में प्रैक्टिस किया जा सकता है, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है उस बात में, लेकिन इसे मोस्टली प्रैक्टिस किया जाता है, जो आप गेस कर रहे हो बिल्कुल सही गेस कर रहे हो, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर। And yes of course Rajendra बिल्कुल सही रिलेट कर रहा है। राजेंद्र कह रहा है सर सीधा बोलो ना कि ये सबसिस्टेंस फार्मिंग जैसा है। बिल्कुल राजेंद्र भाई एग्जैक्टली बात आप बोल रहे हो, बस वो क्रॉप के अंदर हमारी सबसिस्टेंस फार्मिंग हो जाती है, एग्रो फॉरेस्ट्री के अंदर होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री हो जाती है। क्वेश्चन पूछा गया था which among the following state has practice agro forestry from a long while, answer उसका आसाम आया था, लेकिन आसाम के साथ साथ ऑप्शन के तमिलनाडु में भी था, तमिलनाडु भी था। तो बेसिकली सदर्न स्टेट के अंदर भी होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ज्यादा नॉर्थ ईस्टर्न के अंदर होती है। तो मतलब ऑप्शन के अंदर अगर मुझे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट मिले और सदर्न स्टेट मिले तो प्रेफरेंस किसको जाएगी? ऑब्वियसली नॉर्थ ईस्टर्न को जाएगी। पर नॉर्थ ईस्टर्न ना मिलके केरला मिला तो आंसर केरला भी आ सकता है भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब पढ़ लेते हैं, homestead agro forestry, tree crop with livestock and poultry and और फिश कल्चर। आपने क्रॉप लगाई, पशु पाल लिए, पोल्ट्री अंडे वंडे के लिए मुर्गियां पाल ली, मछलियां ग्रो कर ली, आपने मछलियां पाल ली फॉर फुल्ली फुलफिलिंग द, ये आपको समझना पड़ेगा, बेचने के लिए नहीं, अपनी डेली नीड्स के लिए हमने ऐसा करा है यार, for the daily needs of the farmer. AFO 23 के अंदर पूछा गया था होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री के बारे में। अब बताओ अगर होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री से कोई भी क्वेश्चन बना आंसर कर पाओगे ना, क्या होता है वो भी कर लोगे, कहां होता है वो भी कर लोगे, इससे ऊपर क्वेश्चन बन नहीं सकता। आगे चलते हैं, अगला वर्ड क्या आ गया? अगला वर्ड आ गया एक्वा फॉरेस्ट्री। अगर आप ध्यान से देख रहे हैं तो जरूर देखते रहना होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री। एक ही स्लाइड में भैया 2023 के अंदर दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, AFO ने ये पूछा तो आरआरबी ने ये वाला पूछा एक्वा फॉरेस्ट्री। तो कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा ये सोच सकते हैं आप। एक्वा फॉरेस्ट्री की अगर बात करते हैं, एक्वा फॉरेस्ट्री की अगर बात करेंगे, एक्वा फॉरेस्ट्री का मतलब क्या हुआ? एक्वा मतलब पानी, एक्वा जानते हो ना भैया, एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म, एक्वा गार्ड, या फिर आपका एक्वा मैन, एक मूवी सी में आता होता है बंदा है ना, पानी में से निकलता है भैया, है ना। मैं तो उसको देख के डर जाता हूँ, इतनी सर्दी मेरा तो नहाने का मन नहीं कर रहा, वो एक्वा मैन बना फिरता है। मैं क्या भैया ना, आप डेजर्ट वाले बंदे हैं, राजस्थान से आए हैं, अपने संडे के संडे नहाएंगे। एक्वा मैन मैं तो देखता ही नहीं यार, हॉरर फिल्में फिर देख लेता हूँ, उसको देख के डर लगता है यार। बाहर टेम्परेचर 4 डिग्री हो रखा है यार। मम्मी आज कह रही थी कि आज तेरी पहली क्लास है, नहा के जा। मैंने कहा नहीं मम्मी, बच्चे बता रहे थे कि बिना नहाए पेपर देखे आओ तो नंबर अच्छे आते हैं, तो मैं बिना नहाए क्लास में जाऊंगा ताकि ज़्यादा अच्छे से पढ़ा सकूँ। <laughs> ठीक है, ओके। एक्वा का मतलब क्या हो गया? तुम भी बिना नहाए आए हो ना? यस, बताओ। अच्छा तुम नहा के आए हो कि नहीं, बताओ जरा। अगर नहीं नहा के आए तो एन लिखो, नहा के आए तो वाई लिखो। आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा, अभी चैट में जरा नोटिस करना, वाई आया कि एन। जो नहा चुके हैं वाई लिखे, जो नहीं नहाए वो एन लिखे।
आपको पता है किसी को चोर बनाने के लिए खुद को चोर बनना पड़ता है, तो मैं बन गया ना चोर। चैट में देखिए चोर आगे सारे के सारे। अगर मैं ये कहता मैं नहा के आया हूँ तो ये लोग मानने वालों में से नहीं थे, पर अब देख लो ये कितने आधे बैठे हुए हैं। मैं तभी कहूँ ऑनलाइन क्लास में से बदबू कैसे आ रही है आज यार। भाई लोगों जाओ नहा के आओ, क्या यार बिना नहाए क्लास में आ गए हो। <laughs> ठीक है चलो, I was just joking, kidding नहीं कर सकता मैं, है ना, क्योंकि लड़के ऐसा भी कहते हैं आई वॉज किडिंग। आप किडिंग नहीं कर सकते। मैंने एनिमल हस्बेंड्री आपको अच्छे से पढ़ाया ना यार, तो किडिंग कौन करता है? बकरी करती है। कब करती है? 19 टू 20, अ, मंथ्स की एज में, लगभग 20 महीने की एज के आसपास आके वो पहली बार जिंदगी में मजाक कर, अच्छा मजाक नहीं करती है, वो पहली बार जिंदगी में किडिंग करती है। तो आप कभी मजाक करके ऐसा मत बोलना आई वॉज जस्ट किडिंग। अगर वो दीपक वाधवा से बच्चा पढ़ के गया हुआ तो वो तुम्हें कह देगा कि बेटा तू किडिंग नहीं कर सकता, वो बकरी करती है। ठीक बात है जी, चलो आगे चलते हैं। एक्वा forestry सारे लोग ही समझ रहे हैं। एक्वा का मतलब हो गया पानी, forestry तो सारे लोग ही जानते हैं, forestry हो गया। तो सर ये एक्वा क्या पानी के अंदर फॉरेस्ट लगाएंगे? ना ना ना, मैंग्रोव्स नहीं आएंगे इसमें। इसमें क्या किया जाएगा, मछली को तो पाला जाएगा, लेकिन मछलियों का जो पोंड होता है ना भैया, उस पोंड के आसपास क्या होता है, वो जो पोंड होता है ना उसकी डाइक हमें बनानी पड़ती है, उसकी बाउंड्री सेट करनी पड़ती है। तो बाउंड्री मत बनाओ ना यार, पेड़ लगा दो बाउंड्री के ऊपर, पेड़ों की पत्तियां गिरती रहेंगी, मछलियां खाती भी रहेंगी, प्लस छाया रहेगी तो पानी का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा, तो मछलियों का प्रोडक्शन अच्छा होगा। बिकॉज इंडिया के अंदर आप अगर मछलियों को पालते हैं और आपका जो मछलियों वाला सिस्टम है वो सनलाइट एक्सपोज्ड है, ऊपर से डायरेक्टली सनलाइट आ रही है, तो बात नहीं बन पाएगी। क्यों नहीं बन पाएगी? वो इसलिए नहीं बन पाएगी बिकॉज सनलाइट एक्सपोज सिस्टम होगा तो टेम्परेचर ज्यादा हो जाएगा, जबकि फिशरीज के लिए 28 से 32 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर आपको चाहिए होता है। तो पेड़ों के साथ मछलियां ग्रो करेंगे। एक सिस्टम जिसमें सूटेबल ट्रीज को प्लांट किया जाता है around the fish pond, fish pond के around, with the prime objective of reducing evaporation and augmenting micro climate. वहां की क्लाइमेट को अच्छा कर दिया, साथ साथ इवेपोरेशन वहां पे कम कर दिया, इसे क्या बोला जाएगा? एक्वा forestry बोला जाएगा। अगला आ गया वुडी हेज रो सिस्टम। क्या बोला गया? वुडी हेज रो सिस्टम। देखो वुड बोला गया, हेज बोला गया, रो के अंदर आ गया, तो नाम से ही समझ आ गया कि यहां पे हम क्या लगा देंगे, यहां पे हम फास्ट ग्रोइंग हेजेस को लगा देंगे, फटाफट से ग्रो होने वाली हेजेस को लगा देंगे। सर फटाफट क्यों? भाई आजकल सब फटाफट ही चलता है। तुम लोग क्या लग रहा है धीरे धीरे पढ़ाऊं क्या? तुम भी कह रहे हो सर छह घंटे नहीं तीन घंटे के अंदर सब पढ़ा दो। इसलिए जनता आजकल फुल कोर्स में लगे Crash Course को फटाफट लेती है, बोला एक महीने में चक्कर देंगे फटे, है ना। ऐसा ही जमाना है भाई, आजकल सब कुछ हमें फास्ट फास्ट ही चाहिए। तो ये भी फास्ट वाला ही है। वुडी हेजरो की बात करेंगे, in this system various woody hedges specially fast growing and coppicing fodder. Coppicing fodder मतलब काटा फिर से ग्रो हो गया, काटा फिर से ग्रो हो गया, काटा फिर से ग्रो हो गया। Coppicing fodder shrubs and trees को प्लांट किया जाता है किसके लिए? फॉर द पर्पस ऑफ, किस पर्पस के लिए? ब्राउज के लिए। ब्राउज जानते हो? वो जो पशु खाते हैं भैया, ब्राउजिंग आपने पढ़ रखा है ना, बकरी की एक हैबिट होती है ब्राउजिंग। बकरी को एनिमी ऑफ वेजिटेशन भी कहा जाता है। क्यों एनिमी कहते हैं भैया? जहां उसने हरा देखा खाना शुरू कर देगी यार, तुम्हारे जैसी है, जहां फोन देखा वहां व्हाट्सएप चलाना शुरू कर देते हैं। ऐसी बकरी है वो क्या करती है, खाना शुरू कर देती है। तो पशु जो खाते हैं उसे ब्राउजिंग कहते हैं। तो ब्राउज मतलब पशुओं के खाने के लिए जो ग्रो हो रहा है वो ब्राउज हो गया। तो हम वुडी हेजरो लगा रहे हैं ब्राउजिंग के लिए, मल्च के लिए, ताकि मिट्टी मल्च लेयर बन जाए, या ग्रीन मैन्योरिंग तो आप जानते ही हो, या फिर सॉइल इरोजन कम हो, मतलब सॉइल कंजर्वेशन के लिए किया जा रहा है ऐसा। तो इस तरह से अगर श्रब्स को, ट्रीज को लगाते हो जो कंजर्वेशन को, मल्च को, ग्रीन मैन्योर को, ब्राउजिंग को प्रमोट करें, तो वो क्या हो जाता है, वुडी हेजरो हो जाता है। बात खत्म होगी। आपके सिस्टम जो थे स्ट्रक्चरल बेसिस पे वो तो हो गए ओवर। अभी आगे चलेंगे, पर यहां तक मुझे एक लवली सा वाई चाहिए, वो इसलिए चाहिए बिकॉज समझ भी आना चाहिए ना यार, कवर करने से फायदा नहीं है अगर समझ ना आए तो। यहां तक कहानी आपको सेटल होगी होगी, सर समझ आ गया, मुझे पता है वाई फटाफट से आने वाला है, अगर वाई आ रहा है तो मैं भी आ गया हूं। जल्दी से बताइए मुझे आंसर क्या आएगा। Based on dominance of component, which among the following agroforestry system will have tree constitute the major component while agriculture crops are integrated with them. Tree और crops यहां पे है, उसे क्या कहा जाएगा? Silvo agriculture, agro silviculture, silvo pastoral, pastoral silviculture या बोथ ए एंड बी। जल्दी से बताओ इसका सही उत्तर क्या आएगा। ओके जी, राइट आंसर की बात करते हैं। ओके जी, परफेक्ट है जी, आंसर आप देख रहे हैं, ए आ रहा है, ई आ रहा है, थोड़ा सा बी भी आ रहा है, सी तो कोई नहीं कर रहा। मैं इसीलिए आपको कह रहा था कि आज सब कुछ क्लियर करके जाऊंगा। जिन लोगों ने ई आंसर किया है भैया वो हो गया गलत। सर गलत कैसे हो गया जी? सिल्वो एग्री, एग्रो सिल्वी सही तो है सर, ए एंड बी तो सही आएगा, ई ना ना ना, वो कहता है based on dominance of component, ये सेकंड क्लासिफिकेशन है। इसीलिए एग्जाम में क्वेश्चन आता है, हम आंसर कराते हैं, पता ही नहीं चलता कहाँ नंबर कटे, और वो कभी क्लियर ही नहीं हो पाता बिकॉज वो लोग आंसर की नहीं देते ना R R B S O दे ना AFO दे। तो यहाँ पे आंसर ना तो बी आएगा ना ही ई आएगा, here the answer will be A. But now the doubt is sir ji A क्यों आया भाई, बी में क्या दिक्कत है? देखिए ये स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन नहीं मांग रहा था, वो हमने पीछे पढ़ा। स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन के हिसाब से ए बी दोनों राइट है, लेकिन इसने कहा based on dominance of component.
कौन सा कंपोनेंट डोमिनेंट है भैया, है ना? Agri Coaching Chandigarh में दीपक वाधवा पढ़ा रहा है, बट तुम लोग पढ़ रहे हो, तुम्हें क्या लगता है डोमिनेंट कौन है इस टाइम पे? ऑब्वियसली यू, आपके बिना Agri Coaching नहीं है, तो आप डोमिनेंट कंपोनेंट हो, लेकिन हम दोनों ही कंपोनेंट तो हैं, but you guys are primary and I am the one who is secondary. तो ऐसे ये कह रहा है कि भैया ट्रीज जिसमें मेजर है और क्रॉप्स उसके साथ इंटीग्रेट करी गई है, ट्री मेजर है तो भैया मेजर को पहले लाना पड़ेगा, माइनर को दोबारा लाना पड़ेगा, है ना। इधर एग्रो ले आए तो पहले क्रॉप्स आ गई है। उम्मीद करता हूं बात आपको समझ आ गई होगी, नहीं आई है तो एक काम करते हैं, इसको पढ़ लेते हैं। किसको पढ़ लेते हैं? Agroforestry system classification based on dominance of component. Component के डोमिनेंस की बात करेंगे यहां पे, है ना। यहां पे स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन की बात नहीं करेंगे, ध्यान से पढ़ना, नाम के अंदर ही आंसर है, बिकॉज सिस्टम तो तुमने पढ़ ही लिया है, कोई नया कुछ नहीं पढ़ रहे हो, बस नाम के अंदर आंसर है। देखो सिल्वो agriculture, पहले कौन आया? सिल्वो आया, तो सिल्वो प्राइमरी हो गया ना। जैसे क्लास में मैं तो आया था दो मिनट तीन मिनट लेट, लेकिन तुम लोग तो पहले आ गए थे। एक बच्चा कमेंट भी कर रहा था, कहता क्लास को लाइक कर दो तब सर आएंगे। आई वाज लाइक नहीं यार, तुम जैसे भाइयों का प्यार काफी है, लाइक वाइक तो चलते रहेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। तो मैं बाद में आया, तुम पहले आए, तुम प्राइमरी हो गए ना। ऐसे ही ये पहले आया, ये बाद में आया, तो प्राइमरी कौन हुआ? सिल्वो प्राइमरी हुआ। agriculture क्या हुआ? सेकेंडरी हुआ, राइट। तो जब बात करते हैं किसकी, जब बात करते हैं सिल्वो agriculture की, silviculture is the primary aim of the land. भैया प्राइमरी तो किसके लिए किया है? वो हमने किया है ग्रो, uh, ट्रीज ग्रो करने के लिए। Tree constitute the major component while agriculture crops are integrated with them. जैसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, टोंगिया कल्टीवेशन है, तुम बता दो शिफ्टिंग या टोंगिया कल्टीवेशन के अंदर मेजर क्या होता है? पेड़ होते हैं, फसलें होती हैं। भाई शिफ्टिंग जहां लोग कर रहे हैं पेड़ों को जला रहे हैं, लेकिन वो लैंड पेड़ों के लिए थी। टोंगिया जहां पे लोग कर रहे हैं वहां पे क्रॉप ग्रो कर रहे हैं, लेकिन वहां पे प्राइमरी पेड़ है, तो जहां प्राइमरी पेड़ आ गया तो मतलब शिफ्टिंग और टोंगिया जो है वो एग्रो सिल्वीकल्चर मत कह देना, वो सिल्वी एग्रोकल्चर होंगे, सिल्वो agriculture होंगे। उम्मीद करता हूं एकदम बिंदास तरीके से बात समझ आ गई होगी। अगला आ गया एग्रो सिल्वीकल्चर। तो यहां पे agriculture जो है वो प्राइमरी कंपोनेंट है, जो कि ट्रीज जो है वो सेकेंडरी है। जैसे मल्टीपर्पज ट्री तुम फार्म लैंड पे लगाते हो, या फिर हेजरो या एले क्रॉपिंग करते हो, इंटरक्रॉपिंग ट्रीज की कर देते हो, या होम गार्डन लगा देते हो। बताओ तुम खेत के अंदर जब पेड़ लगाते हो तो प्राइमरी फसल होती है, पेड़ होते हैं? ऑब्वियसली खेत में पेड़ लगाया है तो प्राइमरी फसल ही है, पेड़ तो सेकेंडरी है, राइट। तो पेड़ सेकेंडरी है तो अब की बार पेड़ आगे कर दिए हमने, बाद में कर दिए और क्रॉप पहले आ गई। तो एग्रो सिल्वी मतलब क्रॉप पहले होगी, सिल्वो एग्री मतलब ट्रीज पहले हो गए। अगला क्या आ गया? अगला आ गया silvo pastoral. Silvo pastoral, trees constitute the primary component of the land, और साथ साथ हमने ग्रासेस वहां पे लगा दिए, वो सेकेंडरी है। जैसे मोस्ट ग्रेजिंग लैंड होती है, है ना, ग्रेजिंग लैंड के अंदर पेड़ों को लगाया जाता है, पेड़ों के साथ चारागाह बनाए जाते हैं, तो वहां पे पेड़ प्राइमरी हो गया, इसलिए सिल्वो पास्चरल उसको बोल दिया गया। अगला आ गया पास्चरल सिल्वीकल्चर। पास्चरल सिल्वीकल्चर अभी उल्टा था, सिल्वो पास्चरल पेड़ मेन थे, पास्चर सेकेंडरी था। अब की बार पास्चर फिर silviculture, pasture is primary component while tree is secondary, जैसे ग्रेजिंग लैंड। सर यहां भी तो ग्रेजिंग लैंड ही कहा था, ग्रेजिंग लैंड नहीं कहा था, यही तो लैंग्वेज है यार। Grazing land in forest, forest के अंदर प्राइमरी कौन है भाई? फॉरेस्ट में प्राइमरी पेड़ है, है ना, फॉरेस्ट के अंदर प्राइमरी पेड़ है, तो इसलिए यहां सिल्वो पास्चरल हुआ। लेकिन इधर वो कह रहा है ग्रेजिंग लैंड इन फॉरेस्ट नहीं, नॉर्मली ग्रेजिंग लैंड। तो जहां नॉर्मल मैंने ग्रेजिंग लैंड लगा रखी है वहां मैंने पेड़ भी लगा दिए, तो अब ग्रेजिंग लैंड मेरी प्राइमरी है मतलब पास्चरल, और पेड़ सेकेंडरी है मतलब सिल्वीकल्चर। समझ गए ना? चलिए आगे चलते हैं, एग्रो सिल्वो पास्चरल की बात करेंगे। अब तीन आगे, agro silvo pasture, it is a combination of crop, trees and pastoral. इसमें क्रॉप और ट्री जो है वो डोमिनेंट है पास्चर पे, क्रॉप और ट्री डोमिनेंट है, इसीलिए आप देख लीजिए ये क्रॉप आ गई, ये ट्री आ गई, और डोमिनेंट किसके ऊपर हो गए? पास्चरल के ऊपर, तो इस तरह से लिख दिया गया। और लास्ट आ गया silvo agro pasture, silvo agro pasture. ये एग्रो सिल्वो था, ये सिल्वो एग्रो है। It is combination of tree, crops and pasture. Trees are dominant over other component. यहां पे डोमिनेंट कौन आ गया आपका? ट्रीज आ गया, जिसे सिल्वो एग्रो पास्चरल आपने बोल दिया। क्लासिफिकेशन ओवर हो गया जी। क्या बात समझ आ गई है? फिर से लवली सा भाई जोश के साथ फटाफट टाइप करते रहिए ताकि फटाफट से सारा कुछ कवर करें, लेकिन सब कुछ सिखा के जाऊंगा। इसके बाद किसी एग्जाम में ना, किसी भी एग्जाम में ये वाले टॉपिक से बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। Thank you so much. चलिए जी आगे चलते हैं, खत्म हो गया स्ट्रक्चर क्लासिफिकेशन हमने पढ़ लिया, साथ साथ हमने पढ़ लिया क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन डोमिनेंस। आगे चलते हैं, आगे चलने से पहले तुम्हारे पास आ जाते हैं क्वेश्चन, तुमसे पूछ लेते हैं based on temporal arrangement. Temporal क्या होता है जी बताऊंगा आपको। Based on temporal arrangement of the agro forestry system, home garden is an example of. Home garden किसका एग्जाम्पल है जी? कोइंसिडेंट का है या कॉन्कोमिटेंट का है या इंटरमिटेंट का है या इंटरपोलेटेड का है या सेपरेट का? सर ये कैसा क्वेश्चन है? ये भैया 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है, है ना। अब क्या लगता है आंसर क्या आएगा? मार दो तुक्का, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि यहां पे तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है। पेपर के अंदर मत मारना तुक्का, यहां मारते रहो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो राइट आंसर की बात करेंगे, यहां पे राइट आंसर आपको नहीं बताऊंगा। सर क्यों नहीं बताओगे? पहले पढ़ाऊंगा ना यार, फिर बताऊंगा। सीधा पढ़ा देता फिर तुम कहते सर ये क्या टाइम पास था पढ़ा रहे हो, छोड़ो यार इस क्लास को, ये नहीं आएगा। पर ये आया हुआ है और तुम्हारे पेपर में आ सकता है। तो अगली बात करते हैं agro forestry system based on arrangement of the component. बाद में फिर से क्वेश्चन दिखाऊंगा और फिर तुम बताना इसका राइट आंसर क्या आएगा। Based on arrangement of component के बेस पे तीन पार्ट इसके किए जाते हैं। पहला पार्ट होता है स्पेस या फिर स्पेशियल अरेंजमेंट। स्पेशियल अरेंजमेंट तुमने एग्रोनॉमी के अंदर भी पढ़ रखा होगा, या फिर टाइम और टेम्पोरल सीक्वेंस, या फिर वर्टिकल स्ट्रेटिफिकेशन। तीन है जी, पहला स्पेस के बेस पे, दूसरा टाइम के बेस पे। टाइम को क्या बोला? टेम्पोरल बोला, स्पेस को स्पेशियल बोला, और वर्टिकल स्ट्रेटिफिकेशन आगे आके दिखाता हूं किस तरह से वर्टिकली हम लेयर की बातें वहां पे करेंगे। पहले तो बात कर लेते हैं स्पेस या फिर स्पेशियल अरेंजमेंट की।
स्पेस में क्या करोगे? एक ही तरह के पेड़ लगाओगे, दो तरह के लगाओगे, ज़्यादा पेड़ लगाओगे, कम पेड़ लगाओगे, यही सब तो करोगे यार, है ना? मैं बोला यार तूने तो थोड़ी सी लैंड में बहुत पेड़ लगा रखे हैं, तो तुम मुझे बोलोगे सर आपने तो बहुत कम पेड़ लगा रखे हैं, तो लगाए तो लैंड पे ही है, स्पेस पे ही है, तुमने ज़्यादा मैंने कम, इसमें क्या हो गया है? तो स्पेस की बात ना, तो स्पेस के नाम पे तीन हो गए। पहला हो गया मिक्स डेंस। मिक्स डेंस मतलब डिफरेंट कंपोनेंट है यहाँ पे, उनको एक साथ अरेंज कर दिया गया और डेंसिटी हाई रखी गई है, जैसे आपका होम गार्डन हो गया। उसके बाद मिक्स स्पार्स आ गया। स्पार्स का मतलब होता है थोड़े से क्या होना, लेस डेंस होना, विरल होना, विरल समझते हो ना यार, डेंसिटी जहां पे कम है, तो यहां पे डिफरेंट कंपोनेंट इसी की तरह आगे अरेंज टुगेदर, बट यहां पे डेंसिटी क्या होती है, लो डेंसिटी होती है। जैसे most system of tree in pasture, because pasture में क्या होता है भैया, ग्रास ज्यादा होती है, ट्री कम लगाए जाते हैं। Scatter tree on the agriculture land, या फिर तुम्हारा खेत है वहां पे तुमने दो चार पेड़ पूरे खेत में लगा दिए, तो वो तुमने क्या कर दिया, मिक्स्ड स्पार्स कर दिया। लेकिन तुमने पूरे खेत में पेड़ ही पेड़ लगा दिए, वो क्या कर दिया, मिक्स डेंस तुमने कर दिया। और तुमने क्या कर दिया, सड़क के किनारे या फिर बाउंड्री किनारे या फिर जहां से पानी आ रहा है उस चैनल किनारे लगा दिया, वो स्ट्रिप प्लांटेशन हो गया। विड्थ ऑफ स्ट्रिप, एक साथ चलने दो, to be more than one tree, एक ट्री से ज्यादा, जैसे एले क्रॉपिंग हो गया, लगातार एक लाइन चलती है, या फिर बाउंड्री प्लांटेशन कर दी है ना, tree on the edges of the plot और फील्ड, तो ये क्या हो गया, ये आपका स्ट्रिप प्लांटेशन हो गया। तीन आपने पढ़े, एक हुआ मिक्स डेंस, एक हुआ मिक्स स्पार्स और एक क्या हुआ स्ट्रिप प्लांटेशन। ये तो हो गया स्पेस के बेस पे कि मैं लैंड पे जो स्पेस है उसको कैसे यूज कर रहा हूं। अगली बात करता हूं टाइम और टेम्पोरल सीक्वेंस की, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, मैं आपको आगे दिखाऊंगा भी इसी कहा कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं। तो पहला तो हो गया कोइंसिडेंट। कोइंसिडेंट तो समझते ही हो ना, है ना। जैसे कुछ लोग तो थे वो क्लास को अटेंड करने के लिए पहले से एक्साइटेड बैठे थे, कुछ लोग यूट्यूब पर ऐसे सजेशन आ गया उन लोगों को, वो कोइंसिडेंस से इस क्लास में आ गए, है ना। फिर उनको लगा कि यार बेकार पढ़ा रहे हैं, छोड़ो यार चलते हैं। ऐसा लग रहा है बेकार पढ़ा रहा हूँ क्या? हाँ यार ऐसा है तो बता देना, मैं ठीक कर लूंगा, पर अच्छा पढ़ा रहा हूँ तो ऑब्वियसली मुझे एनकरेज करना, वो लाइक बटन प्रेस करके, ऐसा नहीं है लाइक बटन प्रेस करना, अगर अच्छा पढ़ा रहा हूँ तब उस पर क्लिक करना, सो दैट मुझे समझ आए कि इस क्लास पे लाइक ज़्यादा है, मतलब मैंने अच्छे से पढ़ाया, and if there is less like तो मतलब समझ जाऊंगा कि अच्छे से नहीं पढ़ाया। इफ एनी इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड खुल के बोलिएगा, बस लाइव चैट के अंदर ही कमेंट्स में कहना कि सर ऐसे किया करो ताकि मैं वैसा कर सकूँ। लाइव चैट नहीं पढ़ता हूँ मैं, कभी क्लास चलाते टाइम मैसेज नहीं पढ़ता हूँ। टाइम और टेम्पोरल अरेंजमेंट में पहला कोइंसिडेंट, तो कोइंसिडेंट तो आप मतलब समझते ही हो, है ना, कोइंसिडेंट तो सारे लोग जानते ही हो। Coincident it occurs when different crops occupy the land together. जैसे कॉफी या टी के जो आपके छोटे छोटे प्लांट्स हैं उनको आपने ट्री के साथ लगा दिया, या फिर आपने पास्चर को ट्रीज के साथ लगा दिया, है ना। तो ये काइंड ऑफ कोइंसिडेंस तो नहीं है यार, हमने अपनी मर्जी से लगाया, बट उसको कोइंसिडेंट बोला जाता है जहां पे आप क्रॉप को ट्रीज के साथ लगा देते हैं। वो कोई भी क्रॉप ट्रीज के साथ हो सकती है, वो अपने आप में कोइंसिडेंट हो गया। अगला आ गया कॉन्कोमिटेंट। कॉन्कोमिटेंट का मतलब होता है जो नेचुरली हो रहा है, है ना।
जैसे when different component stay together for certain period, जैसे टोंगिया होता है। टोंगिया क्या होता है मैं आगे पढ़ाने वाला हूं आपको। टोंगिया के अंदर पहले पेड़ों को लगाया जाता है और पेड़ों की देखभाल करने के लिए वहां पे लोग खेती करते हैं, खेती करते हैं, साथ साथ क्या होता है पेड़ों की देखभाल होती रहती है, उसे टोंगिया कहा जाता है। तो टोंगिया किसका एग्जाम्पल है, वो कॉन्कोमिटेंट का है। अगला आ गया इंटरमिटेंट। इंटरमिटेंट क्या होता है, इंटरमिटेंट बीच बीच में, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं और बीच बीच में क्वेश्चन आ जा रहे हैं, क्वेश्चन पूछता हूं फिर पढ़ाना शुरू कर देता हूं, वो इंटरमिटेंट हो गया। ऐसे ही पेड़ लगा रखे हैं, बीच में कोई फसल थोड़े टाइम के लिए आ गई, वो इंटरमिटेंट हो गई। So when annual crops are grown with the perennial, बहुवर्षीय पेड़ों के साथ जब आप एक वर्षीय या एनुअल क्रॉप को लगा देते हो, एग्जाम्पल राइस लगा दिया आपने कोकोनट ट्रीज के साथ, या राइस लगा दिया आपने मल्टीपर्पज ट्रीज के साथ, जैसे मर्जी लगा दो, बस पेड़ों के साथ हमने राइस लगा दिया, वो क्या हो गया, इंटरमिटेंट हो गया। कैसा हुआ वो, इंटरमिटेंट हुआ। आप बोलोगे सर यहां भी तो क्रॉप ही लगाई थी, लेकिन आप जानते हो ना टी और कॉफी और राइस के अंदर बड़ा फर्क है जी। टी और कॉफी अपने आप में पेरेनियल में जाएगा और राइस एनुअल में जाएगा। एनुअल के साथ, एनुअल को पेरेनियल के साथ लगाया तो इंटरमिटेंट है, और आपने प्लांटेशन को ट्रीज के साथ लगाया तो कोइंसिडेंट है। अगला आ गया इंटरपोलेटेड। इंटरपोलेटेड मतलब बीच में ऐड कर दिया गया, जैसे इंटरक्रॉपिंग के अंदर आप लोग करते हो तो इंटरपोलेटेड में बोला गया when different component occupy the space during different times. जब क्या करते हैं अलग अलग कंपोनेंट ऑक्यूपाई कर लेते हैं स्पेस अलग अलग टाइम पे, जैसे होम गार्डन एक क्रॉप लगा दी, हार्वेस्ट होगी, अब अगली क्रॉप आई, वो हार्वेस्ट होगी, अगली आ गई, तो अलग अलग टाइम पे ऑक्यूपाई कर रहे हैं, या फिर इधर एक क्रॉप है इधर दूसरी क्रॉप है, तो दो अलग अलग है ना, तो भाई वो क्या हो गया, वो इंटरपोलेटेड हो गया और लास्ट में सेपरेट आ गया। When component occupy space at different time के, एक फसल खरीफ के अंदर है, अगली रबी के अंदर है, डिफरेंट टाइम में करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो सेपरेट हो जाएगा। हाँ मैं जानता हूं ये आपको उतना अच्छे से मजा सा नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि जब बात करते हैं किसकी, इन वर्ड्स की, तो ये वर्ड्स इंग्लिश के वर्ड हैं, वही वाली इंग्लिश है जो आपको प्री के अंदर भी फंसाती है। तो वर्ड्स अगर पता हो ना कि कॉन्कोमिटेंट का मतलब होता है जो नेचुरली अकरिंग होता है, इंटरपोलेटेड का मतलब होता है जो एडिशन हमने कर दिया है, तो ये इंटरक्रॉपिंग की तरह ही तो कॉन्सेप्ट है। तो ध्यान से अगर पढ़ लीजिए, कुछ नहीं पढ़ना यार। अगर आपने प्लांटेशन को ट्रीज के साथ लगा दिया तो कोइंसिडेंट है, अगर आपने टोंगिया सिस्टम की बात करी तो कॉन्कोमिटेंट है, अगर आपने एनुअल को पेरेनियल के साथ लगा दिया तो इंटरमिटेंट है, अगर इंटरक्रॉपिंग कर दी तो वो इंटरपोलेटेड हो गया, और अलग अलग टाइम पे क्रॉप ग्रो करी तो वो क्या हो गया, वो सेपरेट हो गया। लीजिए क्वेश्चन प्री पीजी 2020 वाला, अब आप सब लोग सही आंसर बताएंगे। Based on temporal arrangement of agroforestry system home garden is an example of. अब कोई गलत नहीं करेगा क्योंकि अब आप पढ़ चुके हो। बताओ होम गार्डन किसका एग्जाम्पल है, इंटरपोलेटेड का, इंटरमिटेंट का, कॉन्कोमिटेंट का या फिर कोइंसिडेंट का। ऑब्वियसली सब लोग राइट आंसर बता रहे हैं। राइट आंसर क्या आएगा अब की बार, इंटरपोलेटेड आएगा। तो पता चल गया ना सब लोगों को। कोई बात नहीं, एक क्वेश्चन और भी है, आरपीएससी के अंदर पूछा गया 2018 में, बोला based on temporal arrangement on Tongia system is considered under. Tongia system जो है वो किसके अंडर में आता है, कॉन्कोमिटेंट, इंटरपोलेटेड, कोइंसिडेंट या फिर इंटरमिटेंट। अभी अभी आप पढ़ के आए थे, बताओ सारे लोग राइट आंसर क्या आएगा। यस ऑफ कोर्स है ना, राइट आंसर की बात करेंगे तो अभी अभी हमने टोंगिया पढ़ा था जो किसके अंदर आएगा, ए ऑप्शन यानी कॉन्कोमिटेंट के अंदर आएगा।
तो एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम का ये वाला क्लासिफिकेशन भी आप लोग समझ गए, समझ गए सारे लोग, परफेक्ट है जी। चलते हैं आगे, क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन स्ट्रेटिफिकेशन। पहला पढ़ा था स्पेस के हिसाब से, दूसरा पढ़ा टाइम या टेम्पोरल अरेंजमेंट, अगला कौन सा आ गया स्ट्रेटिफिकेशन। स्ट्रेटिफिकेशन जानते हो? हाँ आप जानते हो। स्ट्रेटिफिकेशन के लिए तो मैं एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देना चाहूंगा, और वो एग्जाम्पल नहीं है, वो जिंदगी का एक्सपीरियंस है, और वो एक्सपीरियंस कहता है कि तुम्हें भी वही करना चाहिए। छोटा सा एग्जाम्पल स्ट्रेटिफिकेशन के लिए दे रहा हूं। सोसाइटी की बात करते हैं, सोसाइटी के अंदर लोअर क्लास होते हैं, मिडिल क्लास होते हैं, अपर क्लास होते हैं। एक बार लिखना तुम कौन से क्लास में आते हो, एल लिखो लोअर के लिए, एम लिखो मिडिल के लिए, और आ, क्या लिखो, यू लिखो अपर के लिए। ऑब्वियसली अपर क्लास में तो हम नहीं आते होंगे, और आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, दुआ करूंगा सब लोग अपर क्लास में आओ। लेकिन हाँ, आप एल और एम लिखेंगे, या तो आप लोअर लिखेंगे या मिडल लिखेंगे। मैं आपको अच्छा एग्जाम्पल क्या देना चाह रहा था, when I was in eighth class, तो मेरे पेरेंट्स को लगा कि इसको थोड़ा बाहर भेजना चाहिए पढ़ने के लिए, बट पैसों की दिक्कत थी, तो my parents were owing three acres of land. उन्होंने उस तीन एकड़ लैंड को बेचा था। मतलब अब गांव के अंदर my father was working as a landless labour, कि लैंड नहीं है बट लेबर की तरह काम किया, and at that time I was categorize as lower class. Obviously land नहीं है, मजदूरी करनी पड़ रही है, तो you are lower class. But that day, मतलब मुझे रियलाइज नहीं हुआ था जब जमीन बेची, मैं छोटा बच्चा था, बट जब मैं ग्रेजुएशन किया दैट टाइम आई रियलाइज कि यार इतना कुछ हुआ था, वाई? क्योंकि तू पढ़ के आगे जा सके, और अब भी नहीं करेगा तो वो मिडिल क्लास वालों को तूने लोअर बना दिया था, अब लोअर वालों को मिडिल बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? So I took that responsibility कि अब कसम खाता हूं जो करूंगा ना उन्होंने मेरे लिए किया, अब मैं उनके लिए करूंगा। मैं आपको बीच में क्यों बता रहा हूं ये वाली बात, same goes to your condition. आप लोअर के अंदर है, मिडिल के अंदर है, भाई साहब जिसके अंदर है ना, कसम खाइए कि बाईस साल से तेईस साल से वो मेरे लिए कर रहे हैं और अगले पचास साल के लिए मैं उनके लिए करूंगा। और पचास साल तो वो साथ भी नहीं रहेंगे यार इसके बाद, है ना, जितना टाइम रहेंगे। तो बाईस साल उन्होंने किया, अगले बाईस साल तक तुम कीजिए, और कसम खाइए कि मैं उस लोअर क्लास वाली कंडीशन को अपर क्लास के अंदर लेके जाऊंगा। मैंने ये वाला एग्जाम्पल क्यों दिया बीच में, because this is stratification. Classification कर दिया हमने, लोअर क्लास आ गई, मिडिल क्लास आ गई, अपर क्लास आ गई, दिस इज स्ट्रेटिफिकेशन, राइट। अगर सोसाइटी की जेंडर की बात कर लेते हैं, मेल हो गए, फीमेल हो गए, this is stratification. Hindu Muslim हो गए, है ना, दिस इज स्ट्रेटिफिकेशन। डिवाइड करना, अब पेड़ों कैसे डिवाइड करूं, पेड़ों को लेयर के हिसाब से डिवाइड किया जाएगा। ये एक ही तरह के पेड़ लगा रखे हैं, सिंगल लेयर्ड हो गए, ये पेड़ यहाँ पे कुछ इतने से आए हैं और साथ में कुछ ऐसे बड़े बड़े लगा रखे हैं, ये डबल लेयर्ड हो गए। तो ऐसे लेयर के बेस पे single layer the major component usually grown in one layer only, एक ही स्टोरी होगी। जैसे घर बनाते हैं ना, one storey, two storey, three storey, आपका घर भी वन स्टोरी है ना, तो फिर से खा कसम कितनी मेहनत करूंगा ना, पापा जो चाहेंगे वैसा बना के दूंगा इसे, चाहे वो डबल स्टोरी कहेंगे या ट्रिपल स्टोरी कहेंगे, बट ऑब्वियसली है ना, उनकी आंखों में खुशी के आंसू होने चाहिए कि मेरा बेटा या मेरी बेटी ने कुछ ऐसा किया। तो यहाँ पे क्या है, ये वन स्टोरी है, मतलब सिंगल लेयर के साथ अपने ट्रीज को ग्रो करें, जैसे ट्री का गार्डन हो गया। डबल लेयर की बात करेंगे, कंपोनेंट यहाँ पे दो लेयर के अंदर होते हैं, जैसे tea coffee under shade tree. तो ट्रीज जो है वो बड़े हो गए, टी कॉफी जो छोटा हो गया तो डबल स्टोरी हो गया। और multi layer different component are grown in different layer, जैसे होम स्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री है, कुछ ग्रासें लगा दी, कुछ क्रॉप लगा दी, कुछ ट्रीज लगा दी है, तो अलग अलग चल रहे हैं। तो एक ही लेयर में सिंगल लेयर, दो में डबल लेयर, और अलग अलग लेयर में क्या हो गया, मल्टी लेयर्ड हो गया। और ये हो गया क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन स्ट्रेटिफिकेशन। आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। अब अगला आ गया फंक्शनल क्लासिफिकेशन। फंक्शनल के अंदर क्या आ गया, प्रोडक्टिव और प्रोटेक्टिव। बस दो ही वर्ड है, one is productive, second one is protective. Productive और प्रोटेक्टिव की बात करेंगे तो प्रोडक्टिव मतलब जो प्रोडक्शन के लिए मैंने ट्री लगाए हैं। प्रोडक्शन क्या मिलता है ट्री से भाई? आपको फूड मिल सकता है जो आप खाओगे, वुड मिल सकती है जिसे फर्नीचर बनाओगे या फिर जलाओगे, या फोडर मिल सकता है, चारा जो खा जाओगे। नहीं भाई, चारा घोटाला नहीं करना, पशु को खिलाना है जो आप पशुओं को खिला दोगे। और फ्यूल वुड मतलब जो लकड़ी है जलाने वाली, पर इतना ही नहीं है, जिस पेपर पे तुम नोट्स बनाते हो वो भी नहीं पेड़ों से आता है, वो भी हो सकता है, और बहुत सारे पर्पज हो सकते हैं। तो प्रोडक्शन के लिए जो पेड़ों को लगाया गया है वो कौन सी फॉरेस्ट्री हो गया, प्रोडक्टिव एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। लेकिन पेड़ जो है, है ना, वो प्रोडक्शन के साथ साथ हमारी सुरक्षा भी करते हैं, बहुत सारी सुरक्षा करते हैं। आपने बहुत सारी चीजें कभी सुनी नहीं होंगी, सोची नहीं होंगी, इतना कुछ पेड़ हमारे लिए करते हैं। वो जो हमारे मैंग्रोव्स हैं, सुंदरबन मैंग्रोव्स जो हमारे बे ऑफ बंगाल के अंदर खड़े हुए हैं, वो कितने सारे राज्यों को सुनामी से बचाते हैं। सर नहीं सर, वहां तो सुनामी आती है। भाई अगर वो ना होते ना तो सुनामी कितनी ज्यादा स्पीड से आती और कितना नुकसान करती। But thanks to those tree जो वहां पे खड़े हुए हैं अपनी एक स्पेशल अडेप्टेशन के साथ कि सलाइन वाटर, इतना खारा पानी होता है समुद्र का, आंखों में चला जाए तो इरिटेशन होना स्टार्ट हो जाती है, वहां वो खड़े हैं, हमें वो बचाते हैं। किससे? सुनामी से। पर क्या सिर्फ वही पेड़ बचा रहे हैं? ना ना, तेरे खेत की बाउंड्री पे जो लगे हैं वो आपके खेत को इरोजन से बचा रहे हैं, है ना, वो आपके एनिमल को हीट या फिर, अ, कोल्ड से बचा रहे हैं। तो बहुत सारे प्रोटेक्टिव फीचर भी हमें फॉरेस्ट हमारे देते हैं। तो प्रोटेक्टिव एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब हो गया it refers to protect the land, land को प्रोटेक्ट करेगा, इंप्रूव करेगा क्लाइमेट को। कैसे क्लाइमेट को इंप्रूव करेगा? विंड को कम कर देगा, विंड की स्पीड को कम कर देगा, वाटर इरोजन को कम कर देगा, सॉइल फर्टिलिटी को इंप्रूव करेगा, शेल्टर प्रोवाइड करेगा और बाकी बेनिफिट भी देगा। जैसे एग्जांपल हो गया विंड ब्रेक और शेल्टर बेल्ट। विंड ब्रेक और शेल्टर बेल्ट क्या करते हैं? विंड करंट को कम करते हैं, विंड वेलोसिटी को कम करते हैं, अ, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कर देते हैं, इरोजन कम कर देते हैं, आरएच को बढ़ा देते हैं, हीट का या फिर कोल्ड का इंपैक्ट कम कर देते हैं। तो क्या कर रहे हैं भाई? हमारी, हमारे एनिमल की फसलों की प्रोटेक्शन ही तो कर रहे हैं। तो वो क्या हो गया? वो प्रोटेक्टिव एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। क्या हो गया जी? Protective agro forestry. तो दोनों समझ गए, प्रोडक्टिव भी प्रोटेक्टिव भी। आगे चलता हूं, नेक्स्ट क्लासिफिकेशन के अंदर क्या आ गया? फिजियोनॉमिक क्लासिफिकेशन। हाँ, इसे फिजियोगनोमिक क्लासिफिकेशन बोल दो, बट जी इसमें साइलेंट होता है, तो दिस इज फिजियोनॉमिक क्लासिफिकेशन।
फिजियोनॉमिक तुम्हें पढ़ते ही समझ आ जाएगा। ये जो ट्री होते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री जो होती है वो हाइड्रोमॉर्फिक होती है, जीरोमॉर्फिक होती है और मीजोमॉर्फिक होती है। आपको याद आ रहा होगा, अच्छा सर हाइड्रोफाइट, जीरोफाइट, मीजोफाइट, हाँ वही वाले यार। तो हाइड्रोमॉर्फिक एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब वो हो गया वो एग्रो फॉरेस्ट्री जो वेटलैंड के अंदर की जा रही है या फिर वाटर लॉग्ड एरिया में की जा रही है, मतलब जहां पे पानी बहुत ज्यादा है, जैसे एक्वा फॉरेस्ट्री, वहां पानी ज्यादा होता है ना, तो वो हाइड्रोमॉर्फिक एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। जीरोमॉर्फिक, जीरो मतलब जीरोफाइट, जहां पे ड्राई लैंड है, ड्राई लैंड एग्रो फॉरेस्ट्री जहां पे एरिड या सेमी एरिड जैसे राजस्थान वाले एरियाज हो गए, वो वहां पे जो एग्रो फॉरेस्ट्री प्रैक्टिस है राजस्थान के अंदर वो जीरोमॉर्फिक एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। और मीजोमॉर्फिक के अंदर it is agro forestry system where water is available in optimal quantity, जहां पे वाटर जो है वो सफिशिएंट है, क्योंकि यहां पानी ज्यादा था, यहां पानी कम था, ज्यादा वाला हो गया हाइड्रोमॉर्फिक, कम वाला हो गया जीरोमॉर्फिक, जहां सफिशिएंट है वो क्या हो गया, वो मीजोमॉर्फिक एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। तीनों वर्ड आपको क्लियर हो गए, हो गए जी क्लियर। चलो आगे चलते हैं। सर कितना और चलेगा, बस थोड़ा सा चलेगा, है ना। ये सोशियो इकोनॉमिक क्लासिफिकेशन है, फिर बेस्ड ऑन मैनेजमेंट है, उसके बाद खत्म हो जाएगा। फिर सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ग्यारह AFO NABARD वाले, और उसके साथ साथ चार पांच क्वेश्चन और भी ऐड करें बाकी एग्जाम से, बट बीस क्वेश्चन प्रैक्टिस करके आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि सर सिस्टम तो हो गया अच्छे से। अब आगे चलता हूं। Socio economic classification. Socio economics के अंदर सब लोग नाम से ही जान रहे हैं, सबसिस्टेंस एग्रो फॉरेस्ट्री और कमर्शियल एग्रो फॉरेस्ट्री। अगर तो मैंने अपनी नीड के लिए छोटा मोटा कुछ कर रखा है, थोड़े बहुत पेड़ लगा रखे हैं, तो वो सबसिस्टेंस एग्रो फॉरेस्ट्री है, और अगर बड़े लेवल पे कर रखा है वो क्या हो गया, वो कमर्शियल एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। लेकिन अगर आप ध्यान से मेरी क्लास ले रहे हो तो आपके माइंड में डाउट आना चाहिए। क्या आना चाहिए सर, अगर पेपर में आ गया और ऑप्शन में आ गया होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री और आ गया वहां पे क्या आपका सबसिस्टेंस एग्रो फॉरेस्ट्री, तो क्या आंसर करूंगा सर? होमस्टेड भी तो आपने यही समझाया था, समझाता हूं। देखिए ये कहता है aim at meeting the basic need of small family having very little capacity for investment, there may be some marginal surplus, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा उनके पास हो सकता है फॉर सेल, जैसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन हो गया, scatter tree in the farm हो गया, या फिर होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया, और आपका डाउट क्लियर हो गया। क्या क्लियर हो गया कि सबसिस्टेंस एग्रो फॉरेस्ट्री पिताजी हैं और उनके नन्हे मुन्ने जो बेटा जी हैं वो कौन है, वो होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री है। तो अब पेपर में अगर लैंग्वेज आ गई तो समझ जाओगे ना कि होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री करूं या फिर सबसिस्टेंस एग्रो फॉरेस्ट्री करूं। क्लियर हो गया? अगर हुआ तो लवली सा वाई दीजिए, बिकॉज कमर्शियल तो आपको पहले ही समझ आ चुका है। कमर्शियल एग्रो फॉरेस्ट्री की बात करेंगे, it refers to large scale production on commercial basis, the main consideration is to sale of the output. यहां पे तो सरप्लस थोड़ा बहुत ही था, इधर सारा सेल के लिए, जैसे टी कॉफी लगा दी शेड ट्री के अंडर में, तो भैया लगाने का पर्पस सिर्फ प्रोडक्शन यार, प्रोडक्शन पर्पस है तो वो क्या हो गया, यस वो हो गया आपका कमर्शियल एग्रो फॉरेस्ट्री। तो आपको समझ आ गया। आगे चलते हैं बेस्ड ऑन मैनेजमेंट, ये तो आपको पहले से ही पता है, इंटेंसिव और एक्सटेंसिव।
छोटे एरिया के अंदर ज़्यादा ट्री लगा के ज़्यादा प्रोडक्शन ले रहे हो, इंटेंसिव एग्रो फॉरेस्ट्री है, और बड़े एरिया में कम पेड़ लगा रहे हो तो एक्सटेंसिव हो गया। तो इंटेंसिव के अंदर agro forestry system are intensively manage for more production per unit. जैसे होम गार्डन है या ट्री विद agriculture क्रॉप्स है, तो पहले तो agriculture क्रॉप लगा रखी थी, स्पेस कम था, वहाँ भी पेड़ घुसा दिए, तो भाई कम में ज्यादा कुछ कर रहे हो ना। एक्सटेंसिव की बात करेंगे, it is a system where less production per unit area, it include shifting cultivation, silvo pasture या पास्चरल सिल्वीकल्चर। तो जंगलों के अंदर जो पेड़ लगाए जा रहे हैं वो इतने ज्यादा नहीं लगा रहे, खेत के अंदर तो एले क्रॉपिंग के अंदर लगा डाले हमने बहुत सारे, लेकिन जंगलों में इतने सारे एक साथ नहीं लगते ना। तो जंगल आपका एक्सटेंसिवली मैनेज सिस्टम है और खेत आपके इंटेंसिवली मैनेज सिस्टम है। जैसे इस टाइम पे आप जो पढ़ाई कर रहे हो एक्सटेंसिव कर रहे हो कि इंटेंसिव, अब इंटेंसिवली पढ़ाई तुम्हें करनी पड़ेगी, कम टाइम के अंदर ज्यादा आउटपुट निकालना पड़ेगा, तो वैसा ही यहाँ पे हो गया, खत्म हो गया जी। अगला है agro forestry system based on utilization of land. Utilization of land की बात करते हैं, उसके बाद खत्म, फिर आ गया आपका शिफ्टिंग हो गया और फिर ये टॉपिक भी खत्म। तो बेस्ड ऑन यूटिलाइजेशन की बात करते हैं। इतनी देर पढ़ने के बाद आपको नाम से सब समझ आना चाहिए, क्या आना चाहिए। फर्स्ट तो आ गया homestead agro forestry, production of multipurpose trees in farm house. तो घर के आसपास जो हम एग्रो फॉरेस्ट्री कर रहे हैं वो होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री है। फॉरेस्ट लैंड एग्रो फॉरेस्ट्री, यहाँ पे क्रॉप लगा दी तुमने, कहाँ पे, फॉरेस्ट के अंदर जहां पे स्पेस खाली था तो वहां पे फसलें लगा दी, वो क्या हो गया, फॉरेस्ट लैंड एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। क्रॉप फार्म फॉरेस्ट्री, पिछला देख लो, पिछला है फॉरेस्ट लैंड एग्रो फॉरेस्ट्री, अगला है क्रॉप फार्म फॉरेस्ट्री। तो जहां पे आप क्रॉप का प्रोडक्शन कर रहे थे और साथ में आपको क्या लगा, लगा दिया आपने, ट्रीज लगा दिए, तो वो क्या हो गया, क्रॉप फार्म फॉरेस्ट्री हो गया। क्या आप मुझे क्रॉप फार्म फॉरेस्ट्री का कोई एग्जांपल दे सकते हो? बिकॉज पेपर तो एग्जांपल भी पूछ सकता है और कॉन्सेप्ट माइंड में जा रहे हैं तो एग्जांपल अपने आप माइंड में आने चाहिए। तो लिखोगे कोई एग्जांपल जो आपको दिख रहा हो किसका, क्रॉप फार्म फॉरेस्ट्री का। सबसे पहले जो लिखेगा उसका नाम लेंगे, एंड ऑफकोर्स श्वेता ने सबसे पहले लिख दिया है, उसके बाद नेहा और बाकी लोग भी लिख रहे हैं। तो ऑफकोर्स राइट है जी, एले क्रॉपिंग जिसे हेजरो क्रॉपिंग भी कहा जाता है, एले क्रॉपिंग अपने आप में क्या है, वो क्रॉप फार्म फॉरेस्ट्री ही है। अगला आ गया fish farm forestry, production of fish and tree in the fish farm. Fish farm के अंदर ट्री और फिशेज एक साथ आ गई है, वो फिश फार्म फॉरेस्ट्री हो गया। इंटीग्रेटेड की बात करेंगे तो जहां क्रॉप और एनिमल और फिशेज को आपने इंटीग्रेट कर दिया, जानते हो ना इंटीग्रेट क्या होता है, I F S, integrated farming system. आजकल आपने वीडियोस भी देखी होंगी, ऊपर मुर्गियां हैं बीट डाल रही हैं, नीचे बीट को मछलियां खा जा रही हैं, वो क्या, वो इंटीग्रेटेड सिस्टम ही तो है। तो ऐसे जो आपने एक दूसरा अटैच कर दिया कि एक सिस्टम का वेस्ट दूसरे के लिए यूजफुल प्रोडक्ट हो जाए, वो इंटीग्रेटेड हो गया। अगला आ गया animal farm forestry. Animal farm forestry मतलब पेड़ों के साथ पशु आ गए, जैसे पेड़ों के साथ मुर्गियां तो पोल्ट्री फार्म फॉरेस्ट हो गया, पेड़ों के साथ पशु है तो डेयरी फार्म फॉरेस्ट्री, पेड़ों के साथ बकरियां तो गोट फार्म फॉरेस्ट्री हो गया।
अगला रोड साइड एग्रो फॉरेस्ट्री, जो तुमने सड़क पे जाते हुए देखा, देखा आप लोगों ने सड़क पे जा रहे होते हैं, इतने सारे पेड़ लगे होते हैं वहां पे सड़क के किनारे, वो क्या है? वो रोड साइड एग्रो फॉरेस्ट्री है। और तुम्हारे मेरे घर के आसपास जो पंचायत घर है, जो पब्लिक प्लेस है, वहां पे पेड़ लगे हैं, तो वो क्या है? वो पब्लिक प्लेस एग्रो फॉरेस्ट्री है। जैसे तुम्हारे स्कूल के अंदर हो सकता है, कॉलेज के अंदर हो सकता है, तुम्हारे के पार्क के अंदर हो सकता है, वो जो है वो क्या हो गया? पब्लिक प्लेस एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया। सिस्टम खत्म हो गए, क्या यहां तक क्लियर हो गया? टोंग्या और शिफ्टिंग आपको पढ़ाऊंगा, उसके बाद क्वेश्चन डिस्कस करेंगे सारे के सारे जो जो एग्जाम्स में आए होंगे, और बहुत मजा आएगा आपको यहां पे। क्यों मजा आएगा? बिकॉज पढ़ने से मजा नहीं आता, जब पढ़ के चीजों को आंसर कर पाते हैं ना तब मजा आता है, है ना, तब लगता है कि हाँ सर अब आंसर सारे कर पाया हूं। तो पहले इसको खत्म करते हैं, उसके बाद आ जाऊंगा कहां पे क्वेश्चंस पे। लेकिन कोशिश करना एक सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं होना चाहिए, बिकॉज अब गलती का टाइम नहीं है हमारे पास। गलतियां करनी थी वो कर ली, ये तो रिवीजन चल रहा है, रिवीजन तो क्लास नहीं है, ये रिवीजन क्लास है, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, वो बाद में देख लेंगे। पहले चलते हैं किसके साथ? शिफ्टिंग के साथ और टोंग्या के साथ। शिफ्टिंग और टोंग्या का बहुत जिक्र रहता है हर जगह पे, स्पेशली दो नाइनटीन एटी एट की जो फॉरेस्ट पॉलिसी है, जब से उसने क्लाई आ, किसकी बात करी है, क्लाइमेट चेंज की बात करी है, तब से ये वाले का बहुत जिक्र चल रहा है, और 2010 के बाद तो इसका डिस्कशन बहुत ही हो गया है। तो जब बात करते हैं किसकी, जब बात करते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन की, तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन वाले केस में क्या होता है, जो हमारी शिफ्टिंग कल्टीवेशन है ना, यहां पे हम लोग क्या करते हैं, यहां पे हम लोग पेड़ों को जलाते हैं। हम लोग मतलब आप और मैं नहीं जला रहे हैं, जो रहते हैं वहां पे जहां पे जंगल है। जंगल कहां पे है सबसे ज्यादा? अगर मैं कहूं इंडिया का ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, आप लिख के बताना मुझे चैट में कौन सा पार्ट है इंडिया का जिसमें जंगल सबसे ज्यादा है, ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में के साउथ में। ऑफ कोर्स राइट है जी, शुभम ने सबसे पहले लिखा है ईस्ट के अंदर ज्यादा है। कोई तो शैलेश भाई कह रहा है हमारा एमपी के अंदर ज्यादा है। Shailesh MP east west north south नहीं है, एमपी तो भैया एकदम बीच में घुसा हुआ है जिसका नाम ही मध्य प्रदेश है, सेंट्रल इंडिया में आता है ना वो। मैंने तो option east west north south दिए थे, तो तूने चुना भी कौन सा राज्य है जो ना तो ईस्ट में आ रहा है, ना वेस्ट में आ रहा है, ना नॉर्थ में आ रहा है, ना साउथ में आ रहा है। ये तो काम खराब हो गया है ना। हमारे यहाँ पे कहावत होती है, पता नहीं तुमने भी सुनी होगी, ऐसा कहते हैं कि इंसान का जब बुरा टाइम चलता है ना तो ऊंट पे बैठे को भी कुत्ता खा जाता है, है ना। इस भाई को वही वाला कुत्ता खा गया ऊंट पे बैठे को, कि कोई भी राज्य बोलता है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में फिट हो जाता, पर ढूंढा भी तो क्या एमपी जो बिल्कुल सेंटर में फिट होता है ना इधर ना उधर। Perfect, okay, of course east will be the right answer. East के अंदर सबसे ज्यादा क्या है, पेड़ है, जिसे बेसिकली ईस्ट ना बोल के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट कहा जाता है। तो नॉर्थ ईस्टर्न जो हमारे स्टेट है, जैसे सिक्किम हुआ, सिक्किम थोड़ा इधर आ जाता है ना, जैसे आपका मेघालय हुआ, अरुणाचल हुआ, नागालैंड हुआ, त्रिपुरा हुआ, ये सारे स्टेट जो है ना ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है।
इन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर जंगल ज्यादा है, यहाँ पे जंगल ज्यादा है, इसलिए लोग जो यहाँ पे रहते हैं ना वो क्या कर रहे हैं भैया, वो पेड़ों को जला रहे हैं, क्योंकि जंगल ज्यादा है, लोग वहां पे रहते हैं, खेती करने के लिए पेड़ों को जलाते हैं। आजकल क्या हो रहा है, ट्राइबल एरिया की पॉपुलेशन भी बढ़ती जा रही है, सिर्फ तुम्हारी पॉपुलेशन थोड़ी बढ़ रही है। तुम्हें थोड़ी लग रहा है कि दीपक सर की क्लासेस लूंगा, AFO बन जाऊंगा, शादी करूंगा, फिर हम दो हमारे पांच छह पैदा कर दूंगा। सिर्फ तुम थोड़ी ऐसा सोच रहे हो, सब लोग सोच रहे हैं ना भाई साहब, है ना। तो सब लोग सोच रहे हैं मतलब पॉपुलेशन हमारी बढ़ रही है। तो ट्राइबल एरिया के अंदर भी पॉपुलेशन बढ़ रही है, इसलिए शिफ्टिंग का इंपैक्ट बढ़ता जा रहा है, वो जल्दी जल्दी पेड़ों को जलाते जा रहे हैं। सर पॉपुलेशन बढ़ने से जल्दी क्यों जला रहे हैं? क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ने से उनकी रिक्वायरमेंट बढ़ गई है, उनकी रिक्वायरमेंट बढ़ने से लैंड के ऊपर प्रेशर ज़्यादा हो गया है। अब जब लैंड से ज़्यादा आउटपुट लोगे तो ऑब्वियसली लैंड की फर्टिलिटी जल्दी जल्दी डाउन होगी, तो इसलिए वो ज़्यादा पेड़ों को जला रहे हैं। क्यों जला रहे हैं मैं समझाता हूँ, देखिए जी। बेसिकली शिफ्टिंग कल्टीवेशन को शिफ्टिंग ही क्यों बोला जाता है? वो इसलिए बोला जाता है बिकॉज शिफ्टिंग कल्टीवेशन की बात करेंगे ना तो शिफ्टिंग के अंदर हम पेड़ों को जलाते हैं और जब वहां फर्टिलिटी कम हो जाती है फिर हम वहां से शिफ्ट हो जाते हैं, और जब वहां से शिफ्ट हो जाते हैं तो शिफ्ट होने के बाद क्या करते हैं, वहां पे फिर नई जगह पेड़ जलाते हैं। क्यों किया जाता है ऐसा? बिकॉज एक बार पेड़ जलाए, फिर आपने खेती करी, लेकिन खेती करने से लैंड की फर्टिलिटी क्या होगी, डाउन होगी, या तो वहां पे मैन्योर डालो, फर्टिलाइजर डालो जिससे फर्टिलिटी मेंटेन होगी, लेकिन वो तो ऐसा कुछ करते नहीं है। तो जैसे फर्टिलिटी कम होगी अब वो लोग क्या करेंगे, फर्टिलिटी कम होते ही अब वो लोग वहां से क्या कर जाएंगे, शिफ्ट हो जाएंगे, नई जगह पेड़ जलाएंगे। मतलब बेसिकली वो रोटेशन कर रहे हैं। अच्छा, एक येस और नो के अंदर लिख के बताना, इसको कहानी की तरह समझते हैं बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है यार, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आए एग्जाम्स के अंदर, ये इंपॉर्टेंट है। एक बार समझने के लिए बोलता हूं कि तुम जितने लोग क्लास ले रहे हो तुम सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में ही रहते हो, ठीक बात है जी। आपने आज यहाँ पे पेड़ जलाए, खेती की यहाँ पे एक साल, दो साल, तीन साल, फिर चले गए अगली जगह पे, फिर अगले पे करी। एक बात बताओ, जो सबसे पहली जगह तुम जला के गए थे, पहले क्वेश्चन सुनो, कुछ लोगों ने यस पहले ही लिख दिया है, है ना। क्वेश्चन ये है कि जो जगह तुम सबसे पहले जला के गए थे, क्या वहां पे कभी पांच, दस, बीस, तीस साल बाद क्या वहां पे कभी दोबारा वापस आओगे? आओगे तो जरा यस लिखो, नहीं आओगे तो जरा नो लिखो। तो ऑब्वियसली मुझे पता आप लोग सही लिखेंगे, है ना। क्या लिखेंगे आप? लिखेंगे हाँ सर वापस तो आऊंगा ही, है ना। तो सुबह का भूला शाम को घर वापस तो आता ही है। तो ऐसे ही यहां पे होगा, क्या होगा, आप एक बार चले जाएंगे लेकिन आप फिर से वापस आ जाएंगे। तो आजकल क्या हो गया, ध्यान से इस लास्ट बात को सुन लेना, फिर आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। पहले क्या होता था ना, प्रोडक्शन कम करना होता था। प्रोडक्शन कम करने के लिए वो लोग क्या करते थे, पांच से दस साल एक ही जगह पे खेती कर लेते थे। पांच से दस साल बाद क्या करते थे, फर्टिलिटी डाउन होगी, यहां से चले गए, अब बी प्लेस पे आ गए, वहां पे क्या किया, पांच से दस साल खेती करी।
अब जब पाँच से दस साल खेती की तो क्या दस साल के अंदर यहाँ पे फिर से वेजिटेशन आ जाएगी? ऑफ कोर्स दस साल में तो आ ही जाएगी। तो अब कहीं और नहीं जाना, वापस ए प्लेस पे आ जाएँगे, इसको जलाएँगे, फिर खेती करेंगे। अब इधर जब खत्म हो गया फिर इधर आ जाएँगे। तो मतलब दो ही प्लॉट जला रहे हैं, ज्यादा प्लॉट जला ही नहीं, ज्यादा नुकसान नहीं हो रहा था। लेकिन आज क्या हो गया, आज जब ट्राइबल एरिया की पॉपुलेशन बढ़ गई, जब उनकी जरूरतें बढ़ गई, जब प्रोडक्शन ज्यादा करना है, तो मुझे बताओ चैट के अंदर यस नो लिख के पहले पूरा क्वेश्चन सुनना। जो पहले पांच से दस साल का रोटेशन था कि एक जगह पे पांच दस साल खेती करनी है फिर आगे जाना है, आज प्रेशर बढ़ गया तो आज आपको क्या करना है, आज आपको प्रोडक्शन ज्यादा लेना है। तो जब आप प्रोडक्शन ज्यादा लोगे भाई लोगो, तो उसके बाद बताओ ये रोटेशन जो है ये पहले से ज्यादा होगा या कम होगा, कि अब मैं लैंड को छोड़ के ज्यादा सालों बाद जाऊंगा या कम सालों बाद जाऊंगा? ऑब्वियसली बिल्कुल सही बोल रहे हो, अब हमें कम सालों बाद जाना पड़ेगा, तो रोटेशन कम हो गया। तो मान लो समझने के लिए बोलता हूं कि मैं पा-, तीन साल बाद चला गया, तीन साल बाद यहां गया बी प्लेस पे, अब तीन साल बाद फिर जाना पर मैं वापस नहीं आ सकता ना यार, क्योंकि अभी तक यहां पे वेजिटेशन हुई नहीं है। मैं यहां पे गया सी प्लेस पे, फिर गया डी प्लेस पे, अब जाके वापस आया। तो पहले आप दो ही जगह पे जला रहे थे, अब तुम कितनी जगह पे जला रहे हो, चार जगह पे। और ये सिस्टम हर बार क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। बात समझ आई? यही चल रहा है शिफ्टिंग के अंदर। इसीलिए शिफ्टिंग जो सालों से चलता आ रहा है वो पहले समस्या नहीं था, लेकिन आज समस्या बन गया है इसी कारण से। बात समझ आई? चलिए जी, अब समझ आ गई है। तो ये सबसे पहले तो याद रखना ना, एग्रो फॉरेस्ट्री का सबसे ओल्डेस्ट, सबसे बुजुर्ग दादाजी किसे माना जाता है भैया, सिस्टम के दादाजी हैं वो कौन है, वो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, सबसे पुराना इसे माना जाता है। It is the oldest method of agroforestry system. This is also known as jhum cultivation, या फिर इसे झूमिंग कहा जाता है, या फिर इसे स्लैश एंड बर्न फार्मिंग कहा जाता है, है ना। स्लैश कहा जाता है, झूमिंग कहा जाता है, या slash and burn. Slash and burn का मतलब, स्लैश का मतलब कट करना, जला देना, वो स्लैश एंड बर्न हो गया। झूमिंग भैया झूमते रहते हैं, बोला झूमेंगे, दो साल खेती करेंगे फिर निकल लेंगे, निकल लेते हैं वहां से, है ना। तो वैसे के लिए वैसे झूमते नहीं है, पर वो झूम वर्ड तो झूम ही है ना, तो झूमते रहते हैं, शिफ्ट होते रहते हैं, इसलिए शिफ्टिंग, झूमिंग या फिर, अ, स्लैश एंड बर्न इसे कहा जाता है। उसका बोला गया it is widely accepted, accept किया गया भाई कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो है वो agriculture सिस्टम है, characterised by a rotation of field rather than of crops. तो वो फील्ड को रोटेट कर रहे हैं यार, क्रॉप को रोटेशन नहीं कर रहे हैं। क्रॉप रोटेशन कर रहे हैं क्या वो जो आप एग्रोनॉमी के अंदर पढ़ते हो, वो साइंटिफिक प्रिंसिपल फॉलो नहीं कर रहे, वो लैंड का रोटेशन कर रहे हैं, दो साल यहाँ पे, दो साल वहां पे, दो साल वहां पे, लैंड का रोटेशन चल रहा है। तो ये क्रॉप का रोटेशन नहीं है, ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन लैंड का रोटेशन है। कल्टीवेशन फेज जो दो से तीन साल का, दो से तीन साल खेती करते हैं और उसके बाद रीजनरेशन फेज जो लंबा है, दस से बीस साल लग जाते हैं दोबारा प्लांट को ग्रो होने में, तो दो से तीन साल बाद छोड़ के चला गया। अब ध्यान से समझो ना, अगर प्रेशर बढ़ने पे दो साल में मेरे को लैंड में छोड़ना पड़ा, वापस मैं वहाँ बीस साल बाद आ सकता हूँ, तो भाई दो साल में ये जगह छोड़ दी, अगले दो में ये छोड़ दी, अगले दो में ये छोड़ दी, अगले दो में ये, मतलब दस अलग अलग जगह मैं जला चुका हूँ, उसके बाद पहली जगह का नंबर आएगा। तो मतलब सोचिए, जो पहले एक से दो जगह जलाई जा रही थी, अब वो दस दस जगह जलाई जा रही है। कॉन्सेप्ट समझ आ रहा होगा तो बताइएगा, नहीं आ रहा होगा तो फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। तो दो से तीन साल वो खेती करते हैं और फिर दस से बीस साल तक वो क्या करते हैं, खाली छोड़ के चले जाते हैं। फिर दस से बीस साल दोबारा वहां पे पेड़ पौधे ग्रो हो जाते हैं, फिर आते हैं, फिर जलाते हैं, फिर खेती करते हैं। तो क्या किया जा रहा है, लैंड का रोटेशन किया जा रहा है। Shifting cultivation is a way of discontinuous cropping in which period of fallowing are typically longer. जो खाली छोड़ा गया वो पीरियड लॉन्गर है than the period of cropping. Cropping दो से तीन साल तक करी गई है और खाली जो है वो क्या छोड़ दिया गया भैया, वो छोड़ दिया गया दस से बीस साल के लिए। इसी शिफ्टिंग को पोडू भी कह दिया जाता है। कहां पे, आंध्र प्रदेश के अंदर, जो वहां का क्या है वो लोकल है। ये सिस्टम जो है ये इंडिया के अंदर बैन है भाई लोगों, है ना। कल भी कोई बच्चा मुझे Telegram पे मैसेज कर रहा था, वो क्या बोल रहा था, वो कल आरआरबीएसओ का रिजल्ट आया था ना, तो एक बच्चा कह रहा था कि सर आरआरबीएसओ में बहुत सारे बच्चे फर्जी सर्टिफिकेट बना के सेलेक्ट हो जा रहे हैं, मुझे इनके अगेंस्ट कंप्लेंट करनी है। मैंने उसको समझाया कि बेटा इतना गर्म मत हो, आराम से शांत हो जा, सिस्टम के अंदर है, सिस्टम चेंज होने में टाइम लगता है, हो जाएगा लेकिन टाइम के साथ होगा। अग्रेसिव ग्रुप में होने से कुछ नहीं होता। आप Telegram ग्रुप में अग्रेसिव हो रहे हैं, अपने आप में गुस्सा कर रहे हैं, क्या होता है? मैं आपको पता क्यों बता रहा हूँ, इलीगल तो ये भी है कि फेक सर्टिफिकेट बना के आरआरबीएसओ के अंदर इंटरव्यू देके सेलेक्ट हो जाना। लेकिन आपको पता है कभी-कभी जिंदगी में मन की और तन की शांति बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जो फेक सर्टिफिकेट बना के सेलेक्ट हुआ, पता नहीं कब उसकी कंप्लेंट हो जाएगी, दो साल बाद, चार साल बाद, दस साल बाद, और पुलिस वेरिफिकेशन हो जाएगा, कोर्ट वेरिफिकेशन हो जाएगा, भाई जॉब लेके निकाला तो जाएगा। सात साल बाद निकाल दिया गया, जब उसकी एज खत्म हो जाएगी उसके बाद दोबारा जॉब भी ना ले पाएगा। तो सिर्फ फेक वाले का हाल क्या हुआ, मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बच्चे कह रहे हैं कि सर ये तो इलीगल है, है ना। तो इलीगल ये वाला भी है, लेकिन जैसे वो इलीगल काम चल रहा है ना, ये तो जंगलों के अंदर है भाई। पुष्पा तुमने देख रखी होगी, चलो बड़े लेवल पे दिखाया गया था। वीरप्पन तुमने सुना होगा भाई साहब, जंगलों के अंदर क्या क्या उसने कांड कर दिए वीरप्पन ने, क्यों कर दिए? Because system में चल रहा है यार, इलीगल है बट चलता है। तो ऑफकोर्स ये इलीगल है, लेकिन आज भी बहुत बड़े स्केल पे इंडिया के अंदर शिफ्टिंग कल्टीवेशन हो रहा है। खत्म करते हैं बातों को, टोंगिया पे आ जाते हैं और फिर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्वेश्चंस पे आएंगे, डिस्कस करेंगे। टोंगिया की बात करते हैं, टोंगिया थोड़ा अलग है यार। कैसे अलग है? देखिए टोंगिया की बात करेंगे तो यहाँ पे हमारी गवर्नमेंट क्या करती है, टोंगिया के अंदर गवर्नमेंट क्या करती है, टोंगिया में गवर्नमेंट क्या करेगी भाई, पेड़ों को लगाएगी जंगलों के अंदर। अब पेड़ों को जंगलों में लगाया गया जब, तो पेड़ों को क्या करना पड़ेगा, पेड़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, वहां पे पेड़ों की जो है मैनेजमेंट करना पड़ेगा। तो पेड़ों का मैनेजमेंट करने के चक्कर में क्या होगा ना, नए नए लोग हायर करने पड़ेंगे। अब बताओ पेड़ लगाने के लिए सरकार क्या एम्प्लॉय हायर कर सकती है? है ना? बोला फॉरेस्ट ऑफिसर हायर करेंगे जो पेड़ों को लगाएंगे, वहां पे दस सालों पेड़ को लगाता रहेगा। तो सरकार हायर नहीं करती किसी को। सरकार क्या करती है, पहले पेड़ लगवा देती है। तो मान लो ये पचास हेक्टेयर के एरिया है, एग्जाम्पल लेते हैं, इस पचास हेक्टेयर पे पेड़ लगा दिए गए, ठीक है जी, पेड़ लगा दिए गए और फिर क्या किया, ये वाली जमीन वहां के आसपास के लोकल को दे दी गई। दे मतलब उनको रजिस्ट्री नहीं करवाई गई, अगले दो तीन या चार साल के लिए दे दी गई। बोला गया कि तुम यहाँ पे खेती कर लो, लेकिन पेड़ों को कुछ नहीं होना चाहिए। तो आप और मैं जो आसपास रहते हैं वहां पे खेती करेंगे। अब खेती करने में क्या करना पड़ेगा, सिंचाई इरिगेशन करनी पड़ेगी, वीड्स का रिमूवल करना पड़ेगा, टिलेज करना पड़ेगा। तो खेती हम कर रहे हैं, हमें खेती करने के लिए लैंड मिल गई, फायदा हो गया, लेकिन साथ साथ पेड़ भी धीरे धीरे बड़े होते जाएंगे। पेड़ छोटे थे तो छाया वाया आ नहीं रही थी तो कोई दिक्कत नहीं है। तीन चार साल बाद जब पेड़ बड़े हो जाएंगे, शेड इफेक्ट बढ़ जाएगा, तो नीचे फसलें ग्रो हो नहीं पाएंगी, तो फिर हमें वो लैंड छोड़नी पड़ेगी। तो रोटेशन तो लैंड का यहाँ पे भी होगा, लेकिन यहाँ हमने पेड़ों को काटा या जलाया नहीं है, पेड़ों के बीच में कल्टीवेशन करी है। ये अपने आप में क्या हो गया, इसे टोंगिया सिस्टम कहा जाता है। टोंगिया की बात करेंगे, ये बर्मीज वर्ड है, बर्मा से इसकी स्टार्टिंग हुई। टोंग का मतलब होता है हिल और या का मतलब होता है कल्टीवेशन। तो ये सिस्टम सारा जंगलों के अंदर जो चल रहा है, पहाड़ों के ऊपर चल रहा है, तो हिल कल्टीवेशन मतलब हो गया किसका, टोंगिया का। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट कैसे स्टेट है, हिली स्टेट है ना, वहां पे ये सब चल रहा है। The Tongya system consists of growing annual agriculture crops along with the forest species during the early years of establishment of forestry plantation. देखो forestry प्लांटेशन, अर्ली एस्टेब्लिशमेंट, जब पेड़ लगाए हैं, नन्हे मुन्ने पेड़ हैं, जैसे तुम लोग छोटे मोटे, छोटे मोटे नहीं यार, मैं गलत बोल रहा हूं, मैं क्षमा कीजिएगा, जैसे तुम लोग छोटे बच्चे हो, छोटे बच्चे मतलब अभी ग्रोइंग स्टेज पे हो ना, अनएम्प्लॉयड हो, जॉब मिलेगी, एम्प्लॉयड होके बड़े बन जाओगे। ऐसा ही अभी ट्री जो है वो क्या है, वो छोटी स्टेज पे, तो उनके साथ अर्ली एस्टेब्लिशमेंट स्टेज पे आपने क्या लगा दिया, पेड़ों को, क्रॉप को लगा दिया, तो वो टोंगिया सिस्टम हो गया। ये सिस्टम जो है ये स्टार्ट हुआ था पहली बार बर्मा के अंदर 1856 में, और इंडिया में इसे पहली बार लाया गया था नॉर्थ बंगाल के अंदर, जिसे आप इस टाइम पे वेस्ट बंगाल कह सकते हो, कब, 1863 के अंदर। उसके बाद this is a method of establishing forest crop in temporary combination with the agriculture crop. तो फॉरेस्ट्री के साथ टेम्परेरी हमने क्रॉप लगाई, बिकॉज जब पेड़ बड़े हो जाएंगे, जब शेड इफेक्ट वहां पे आ जाएगा, फिर क्रॉप्स लगा नहीं पाओगे। और ये तुमने कोई गलत काम नहीं करा, सरकार ने तुम्हें अलाउ किया तब तुमने किया, मतलब ये सिस्टम इलीगल नहीं है, शिफ्टिंग बैन है, लेकिन टोंगिया जो है वो अलाउड है, कोई दिक्कत नहीं है, सरकार ही अलाउ करती है। जो टोंगिया होता है, टोंगिया जो है वो तीन टाइप का होता है। कैसे? जब तो फॉरेस्ट के अंदर ट्रीज के साथ सारे ऑपरेशन जो हैं वो डिपार्टमेंट के लोग ही करेंगे, वो डिपार्टमेंटल टोंगिया हो जाएगा। लेकिन अगर सरकार ने लैंड को रेंट पे, ठेके पे, पट्टे पे, लीज पे किसी बंदे को दे दिया, वो बंदा सारे काम करेगा, वो लीज टोंगिया हो गया। और अगर दोनों काम ना करके सरकार ने वो जमीन लैंड जो है वो गांव वालों को दे दी, दे दी मतलब कुछ सालों के लिए, गांव वाले वहां खेती करेंगे तो विलेज टोंगिया हो गया। तो टोंगिया के तीन टाइप हो गए, कौन कौन से? पहला टोंगिया हुआ हमारा डिपार्टमेंटल टोंगिया, जहां डिपार्टमेंट सारे काम करेगा। दूसरा हमारा हुआ कौन सा आपका लीज टोंगिया जहां पे लीज पे देने का एक बंदा अपने सारे, एक बंदा मतलब लेबर तो काम ही करेगी लेकिन वो बंदा मैनेज करेगा सारा। और विलेज टोंगिया मतलब जहां पे विलेज को सारा कुछ दे दिया गया, विलेज को सारा मतलब लैंड विलेज को दे दी गई। क्या लगता है आपको, क्वेश्चन पूछा जाता है ऐसा, इनमें से मोस्ट सक्सेसफुल टोंगिया सिस्टम कौन सा होगा? क्या ये डिपार्टमेंटल होगा या फिर लीज्ड होगा या फिर विलेज होगा? अच्छे लोग क्लास में देखो, शुभानदीप महंती ने तो भाई पहले ही आंसर कर दिया है। वो क्या कहता है, क्या कहा आपने महंती जी? डिपार्टमेंटल टोंगिया फॉर, या ठीक है, दूसरे बच्चे ने ऑफकोर्स ठीक बोल रहे हो आप। विलेज टोंगिया याद रखिएगा, इन सिस्टम में सबसे जो अच्छा सिस्टम माना जाता है वो कौन सा होता है, वो विलेज टोंगिया होता है। खत्म करते हैं बातों को। अब शिफ्टिंग और टोंगिया का डिफरेंस समझिए। शिफ्टिंग का जो मेन प्रोडक्ट, जो ऑब्जेक्टिव है फसलों को लगाना है, वो पेड़ तो जला ही देते हैं, तो पेड़ उनका मेन ऑब्जेक्टिव नहीं है, मेन ऑब्जेक्टिव उनका क्या है, फसलें हैं। जबकि टोंगिया की बात करेंगे तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है ये क्या है, ट्रीज है भाई, पेड़ यहाँ पे मेन है, उधर क्रॉप मेन है। टोंगिया करने के लिए 1200 से 1500 एमएम की रेनफॉल होनी चाहिए, बिकॉज वहां इरिगेशन तो होती नहीं, तो नेचुरल रेनफॉल इतनी होती है तब वहां पे सक्सेसफुली टोंगिया हो पाता है, वरना फसलें ग्रो नहीं हो पाती। शिफ्टिंग की बात करेंगे, ये सिक्वेंशियल सिस्टम है ग्रोइंग करने के लिए woody species and agriculture crops. Shifting के अंदर हम क्या करते हैं, वुडी स्पीशीज मतलब पेड़ वहां पे होते हैं, पेड़ों के साथ फसलें वहां पे होती हैं, लेकिन पेड़ हम जला देते हैं। और इसकी बात करेंगे, उधर तो पहले पेड़ थे, बाद में क्रॉप आई थी, लेकिन ये सिस्टम क्या है, साइमल्टेनियस सिस्टम है। साइमल्टेनियस मतलब एक साथ, पेड़ भी एक साथ है और फसलें भी एक साथ है। बताओ यहाँ पे एक साथ आता है क्या? नहीं आता। यहाँ पेड़ जलते हैं फिर फसलें आती हैं, यहाँ पेड़ भी होते हैं फसलें भी होती हैं, एक साथ आएगा। और लास्ट पॉइंट, लेंथ जो है agriculture साइकिल की, last only as long as the soil sustain reasonable crop yield. तब तक वहां पे खेती की जाएगी जब तक सोइल प्रोडक्शन दे पाएगी, सोइल के अंदर फर्टिलिटी की बाद में उसे छोड़ा जाएगा। And it is primarily dependent on the physical availability of the space and light. Tongya जो है वो डिपेंड करता है अगर स्पेस और लाइट अवेलेबल है, तीन साल तक, चार साल तक, पांच साल तक, जब तक पेड़ इतने बड़े ना हो जाएं कि नीचे छाया उन्हें प्रभावित करने लगे, तब तक वहां पे टोंगिया किया जा सकता है। खत्म हो गया सिस्टम वाला टॉपिक, हमने ऑलमोस्ट एक घंटा इस पे ले लिया, लेकिन अब जब आप अगले पंद्रह से बीस क्वेश्चन देखेंगे ना, तब आपको रियलाइज होगा कि आपने फॉरेस्ट्री का बहुत बड़ा पार्ट एक घंटे के अंदर कवर कर लिया, जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो क्या आप रेडी हैं क्वेश्चन को आंसर करने के लिए? अब थोड़ा जोश में आइए, अब आपको चैट के अंदर उंगलियां चलानी है, मुझे आप सब लोगों से आंसर चाहिए और कोई टारगेट नहीं है, सारे के सारे आंसर सही होने चाहिए, एक भी गलत नहीं होना चाहिए। लास्ट में तुमसे पूछूंगा वन टू थ्री फोर के कितने आपके गलत हुए। यूजुअली मैं क्या करता हूं, दस क्वेश्चन मुझे स्कोर पूछता हूं कि सात आए कि आठ आए कि नौ आए, और फिर मैं कहता हूं कि सात से ऊपर आए तो अच्छे बच्चे हो, लेकिन अब उस स्टेज पे आप हो नहीं। अब की बार अगर गलत होगा तो एक होना चाहिए, अदरवाइज नहीं होना चाहिए, और स्किप भी नहीं करना, आंसर सारे करने हैं। So let's get ready. And question number one, ये सॉरी यार <laughs> एग्रो forestry से ग्यारह क्वेश्चन आया ना, तो पहले ये कवर कर रहे हैं, ये समझा के जब कवर फिर इस वाले टॉपिक पे आ जाऊंगा, है ना। चलिए, तो फर्स्ट क्वेश्चन इस साल से जो पूछा गया था AFO के अंदर, tree crop with livestock और पोल्ट्री और fish culture for fulfilling the daily needs of the farmer. एक ऐसा आपने सिस्टम बना दिया जो डेली नीड्स को फुलफिल करेगा, इसे क्या कहा जाता है? गलत मत होने देना, हर क्वेश्चन के लिए दस सेकंड का टाइम दूंगा। परफेक्ट, तो कोई डाउट ही नहीं है, है ना। आंसर क्या आएगा? Homestead agro forestry, C will be the right answer. AFO 2023 का क्वेश्चन है ये, इसी जो पेपर हुआ था, अगला भी उसी साल का NABARD 23 का। Trees cultivation for the economic importance और एस्थेटिक वैल्यू और रिक्रिएशन इज नोन एज। आपने ट्री को लगाया इकोनॉमिक मतलब पैसों के लिए, या फिर एस्थेटिक यानी श्रद्धा भावना के लिए, रिक्रिएशन एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट लगा लिया, इसे क्या कहा जाएगा? Arboriculture, pomology, landscaping, gardening, olericulture, silviculture. देखिए जी, ओलेरीकल्चर तो आता नहीं, सब्जियां तो लगा नहीं रहे हैं यहाँ पे, पोमोलॉजी आएगा नहीं। आपके पास तीन ऑप्शन बचे, बताइए ए, सी या ई किसके साथ जाऊं? ऑफकोर्स आप सही आंसर कर रहे हैं यार, कुछ बच्चे सी भी आंसर कर रहे हैं। देखिए लैंडस्केप गार्डनिंग का मतलब किसी प्लेस का ब्यूटिफिकेशन होता है, वहां पे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बातें नहीं होती है, तो लैंडस्केपिंग गार्डनिंग तो नहीं आएगा। अब ए और ई बच गया, जब बात कर रहा है एस्थेटिक वैल्यू की, रिक्रिएशन की, तो भाई आर्बोरिकल्चर में जा रहा है, because silviculture recreation creation की बातें नहीं कर रहा था, है ना। तो आंसर क्या आ गया? ए आ गया। जिन बच्चों ने लैंडस्केपिंग किया गलत हो गया भाई साहब, जो नहीं होना चाहिए था, पर स्टिल एक ऑप्शन था, गलत कर सकते हैं, आगे भी गलत मत होने देना। चलते अगले क्वेश्चन पे। R R B S O twenty three ने पूछा था, a system in which suitable trees are planted around the fish pond. Trees को फिश पॉन्ड के अराउंड लगा दिया with the prime objective of reducing evaporation, ताकि इवेपोरेशन कम हो जाए और साथ साथ माइक्रो क्लाइमेट वहां पे क्या हो जाए, इंप्रूव हो जाए। लिखिए आंसर ए बी सी डी क्या आएगा, टेन सेकंड्स आपके पास। ओके, राइट आंसर की बात करेंगे तो ऑब्वियसली ई ऑप्शन के साथ जाना पड़ेगा, विच इज एक्वा forestry. पानी के साथ पेड़ आपने लगा रखे हैं, एक्वा forestry. अगला क्वेश्चन इसी साल A F O R R B twenty three के अंदर पूछा गया, practice of forestry for raising fodder grasses with scattered fodder trees, fruit trees, fuel wood trees on the suitable waste land, panchayat land and village community. वैसे इसे कम्युनिटी फॉरेस्ट भी कहा जा सकता है, लेकिन कम्युनिटी फॉरेस्ट जैसा कोई ऑप्शन नहीं है। Horti silviculture, silvo pastoral, recreational, farm forestry, mix forestry. Farm forestry तो नहीं आएगा बिकॉज खेत के अंदर तो इसने बोला ही नहीं है, है ना। तो ई तो गया, ए बी सी डी में से जज कीजिए राइट आंसर क्या आएगा। गलत मत करना यार, तुम्हारा करियर बहुत इंपॉर्टेंट है, समझदारी से आराम से पढ़ना और ध्यान से आंसर करना। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कह रहा है फोडर भी लगाया, ट्री भी लगाए, फ्रूट ट्री भी लगाए, फ्यू, इतना कुछ कह दिया यार।
तो मुझे लगता है ये होटी सिल्वी सिल्वी और ये सब नहीं सुनना चाह रहा यार, बी और सी तो आंसर नहीं आएगा। डी, डी सुनना चाह रहा है सर, डी भी क्यों ही सुनेगा यार, रिक्रिएशन को एंटरटेनमेंट की बात तो कर ही रहा। तो यार इतना कुछ मिक्स इसने कर दिया, तो मुझे ऐसा लगता है कि मिक्स फॉरेस्ट्री ये सुनने वाला है। तो ऑब्वियसली जो यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या है, A will be the right answer. अगला क्वेश्चन जो NABARD 22 ने पूछा, growing of trees, agriculture crops, grasses for livestock together in the same land at the same time. अब सिस्टम में आ गया है और सिस्टम में आते ही भैया देखिए सिस्टम में ट्री भी ले आया है, साथ साथ क्रॉप भी ले आया है और पशुओं को भी ले आया है, तीन कंपोनेंट आ गए हैं। तो देखिए ना तीन कंपोनेंट कहां पे आपको मिल रहे हैं। एग्री पास्टरल दो ही कंपोनेंट है, एग्री होर्टी पास्टरल तीन कंपोनेंट है, होर्टी सिल्वी दो ही कंपोनेंट है, एग्री सिल्वी दो ही कंपोनेंट है, एग्री सिल्वी पास्टरल तीन कंपोनेंट है। अब ए और डी में से बता दीजिए क्या लगता है राइट आंसर क्या आएगा। सब लोग ए के साथ जाना चाह रहे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि मेहनत करे बच्चा और गलत हो। राइट आंसर यहाँ पे क्या आएगा, ऑब्वियसली जो तुम बोल रहे हो that will be the right answer, A is the right answer. आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आरआरबी 22 ने पूछा था, द होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री जो अभी हम पढ़ के आए हैं is common age old practice in which state. भैया पुराने टाइम से होमस्टेड एग्रो फॉरेस्ट्री कहां पे चलती आ रही है, गलत मत करना। पंजाब, बिहार, तमिलनाडु, हरियाणा, थोड़ा सोचना पड़ता तमिलनाडु के लिए, लेकिन आसाम ने तो मेरा आंसर बड़ा आसान कर दिया। बोला सर तमिलनाडु छड्डो आसाम चलो, तो चलो फिर आगे राइट आंसर यहां पे क्या आएगा, of course right answer will be Assam. Clear है ना, डाउट तो नहीं है ना। केरला लिख देता हूं, अच्छा एक बात बताओ, ये हटा दिया बिहार को लिख दिया केरला, बताओ आंसर क्या आएगा, बताना जरा। हाँ भाई केरला लिख दो, चाहे लिख दो आसाम, सॉरी आसाम तो लिखा ही हुआ है, केरला लिख दो चाहे कर्नाटका लिख दो, भैया आंसर पहले नॉर्थ ईस्टर्न को प्रेफर करना पड़ेगा बिकॉज वहां ज्यादा और ये वहां जंगल भी ज्यादा है, तो आंसर विल बी आसाम। तुमने केरला किया तो एग्जामिनर तुम्हें करेला देके चला जाएगा भाई, तो तुम्हारे नंबर कट जाएंगे, तो ध्यान से आंसर करना। चलो आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन AFO 21 ने पूछा था, which of the following agro forestry system include agriculture crop tree and pasture. फिर से तीन सिस्टम बोल दिए यार, फटाफट से आंसर करो यार, क्या ये क्वेश्चन है यार, बच्चों वाले क्वेश्चन है, बच्चे ही आंसर कर रहे हैं, बस पेपर के अंदर आंसर नहीं कर पाते बच्चे। क्यों? क्योंकि वहां बच्चे डरे होते हैं, बच्चे मन के सच्चे, पर डर इतना लगता है कि सर्दी के अंदर हाथों में पसीना आ जाता है बच्चों के। प्री का पेपर दे के आए हो ना, पसीना आ रहा था ना, नर्वस होते हो ना, अपने में विश्वास रखा करो यार, गलत नहीं हो रहा तुम्हारा ये आंसर, पता है सब लोगों को कि आंसर क्या आएगा, है ना। वैसे ही वहां भी कॉन्फिडेंस से किया करो। राइट आंसर यहाँ पे एग्री सिल्वी पास्टरल आएगा, वो तो आप समझ ही गए होंगे, सब लोग समझ गए ना, हाँ सब सही लिख रहे थे। आगे चलता हूँ, NABARD 21 का क्वेश्चन है, which of the following system of forest are managed to produce wood and rearing animal in the agroforestry। तो यहाँ पे आपने ट्री लगा दिया है, साथ में एनिमल आ गया, ट्री एनिमल आया, ट्री का मतलब सिल्वी के साथ जाना चाहिए, एनिमल मतलब पास्टरल के साथ, वही कहा ना, following system of forest are managed to produce wood and rearing animal in the agroforestry. तो बताइए राइट आंसर क्या आएगा।
राइट आंसर की बात करेंगे तो ऑब्वियसली ट्री मतलब सिल्वी और एनिमल ऑफ द पास्टरल, तो मुझे किसके साथ, सी के साथ जाना पड़ेगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, it will be C, silvi pastoral. NABARD 21 का क्वेश्चन था। अगला आरआरबी 20 का क्वेश्चन है, a system in which agriculture crops, trees, fruit trees और ornamental trees are grown together in the same land. जरा कर दो आंसर, वैसे मैं बता देता फटाफट से, टाइम ना जाए, लेकिन ये थोड़ा बड़ा है तो कर दो आंसर इसको। क्रॉप भी लगा दिया है, ट्री भी लगा दिया है, फॉरेस्ट, फ्रूट ट्री भी लगा दिया है, या फिर ऑर्नामेंटल ट्री, तो तीन कंपोनेंट आ गए, फसलें, साथ साथ फॉरेस्ट्री और आपके फ्रूट ट्रीज। तो क्या आएगा answer, agri horti, agri silviculture, agri silvi pastoral, silvi horti, agri silvi horti. मुझे लग रहा है मुझे ई के साथ जाना चाहिए कि तुम भी वहीं पे जा रहे हो, ऑफकोर्स तुम भी वहीं पे जा रहे हो, चलो फिर वहीं चलते हैं। Obviously agri silvi horti is the right answer. अगला क्वेश्चन आरआरबी एसओ 21 का, in this system various woody hedge specially fast growing and coppicing fodder shrub and trees are planted for the purpose of mulch, green manure, soil conservation. कितना अच्छा क्वेश्चन है यार, कंफ्यूज कर रहा है क्वेश्चन को, है ना। कहता है हेज लगाई है, फास्ट ग्रोइंग स्पीशीज है, कोपाइसिंग फोडर है, और ध्यान से मेरी क्लास लिए तो आपको याद आ रहा होगा कि ये इसे हम पढ़ के आए थे कहाँ पे, डी ऑप्शन के अंदर। कुछ बच्चे ई भी लिख रहे हैं, भाई एक्वा फॉरेस्ट्री किसने ई लिखा है, जरा थोड़ी बेइज्जती कर दूं मैं उसकी, चला गया कहीं पे, वो इसलिए कर दूं, झंडू बाम है क्या भाई, एक्वा फॉरेस्ट्री कैसे आंसर आएगा यार। वो क्या बोल रहा है कि कोपाइसिंग फोडर अभी तो पढ़ के आए थे इसे किसमें, वुडी हेजरो के अंदर। क्लास को थोड़ा पीछे करके देखिएगा, समझ जाएंगे आंसर को। अगला क्वेश्चन आरआरबी 21 का, in which among the following agro forestry system the fruit trees and pasture is grown together. Agro forestry का वो सिस्टम जहां पे फ्रूट ट्रीज को और पास्चर को लगाया है, फ्रूट ट्रीज और पास्चर को लगाया, बताओ राइट आंसर क्या आएगा। कुछ लोगों ने ई भी लिख दिया, बट मेजोरिटी सी के साथ जा रही है कि सर फ्रूट ट्रीज और पास्चर लगा दिए तो जाइए सी के साथ, जो बिल्कुल सही उत्तर है। और यहां पे हमारे जो 11 क्वेश्चन आरआरबी, NABARD और AFO पूछे गए वो ओवर हो गए। कुछ क्वेश्चन मैंने और भी ऐड कर दिए तुम्हारी प्रैक्टिस के लिए, ताकि तुम्हें अच्छे से कॉन्फिडेंस आ जाए कि सर ये वाला काम तो मैं कर ही लूंगा। तो ये क्वेश्चन जो सीजीपीएससी ने पूछा 2021 के अंदर, the suitable land your system involving trees combined with the crops and animal on the same unit of land is termed as. अब थोड़ा अलग कर दिया इसने ऑप्शंस को, बताइए जरा, जहां पे आप क्या कर रहे हो, ट्रीज को लगा रहे हो फसलों के साथ और साथ साथ आपके एनिमल्स भी आगे, बताइए राइट आंसर क्या आएगा। Agro forestry, social forestry, farm forestry, sustainable forestry management, all of this, all of this तो आएगा नहीं, क्योंकि इन एग्जाम में चार ऑप्शन आते हैं। जब मैं डालता हूँ मैं धक्के से एक ऑप्शन ऐड कर देता हूँ, क्योंकि फिर आपके एग्जाम में तो पांच आएंगे ना यार। राइट आंसर की बात करते हैं तो यहां पे राइट आंसर क्या आएगा, सस्टेनेबल लैंड यूज की बात कर रहा है। सस्टेनेबल लैंड यूज के बाद बोल रहा है combined with crop animal same unit of land, तो सोसाइटी की बात तो नहीं कर रहा कहीं पे, मतलब बी तो आंसर नहीं आना चाहिए।
फिर कह रहा है sustainable land use system, sustainable forestry management, और बचा एग्रो फॉरेस्ट्री और बचा फार्म फॉरेस्ट्री। ऐसा लग रहा है कि फार्म की बात भी नहीं कर रहा, सी के साथ भी नहीं जाना चाह रहा। थोड़ा केयरफुली आंसर कीजिए ना, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, इजी क्वेश्चन नहीं है। तो करिए जरा आंसर, कोशिश कीजिए, सब लोग आंसर लिखिए, उसके बाद मैं बताता हूं इसका आंसर क्या आना चाहिए। इवन मैं ईमानदारी से बता रहा हूं, मुझे भी आंसर क्लियर नहीं हो रहा, पर मैं लैंग्वेज को जब पढ़ूंगा तो मैं डेफिनेटली क्लियर हो जाऊंगा, बिकॉज अल्टीमेटली लैंग्वेज ही तो सब कुछ है यार। लैंग्वेज पकड़ लिया तो क्वेश्चन आपके लिए ईजी हो जाएगा आंसर करना। करिए ट्राई जरा, पांच सेकंड का टाइम आपके पास। Okay, C D A mix चल रहा है। अब मैं थोड़ी हेल्प करता हूं। देखिए सी जो चल रहा है ना, सी नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता? सस्टेनेबल लैंड सिस्टम इन्वॉल्विंग, यहां पे कहीं पे वो तुम्हारे खेत की बात नहीं कर रहा, तुम्हारी सोसाइटी की बात नहीं कर रहा, ऑल ऑफ दीज हो नहीं सकता। अब ए या फिर डी, अब डी की बात करता हूं तो वो है सस्टेनेबल फॉरेस्ट्री मैनेजमेंट। वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है ट्री आपने ग्रो किए क्रॉप के साथ, एनिमल के साथ, तो ये स्टैंडर्ड टर्म ही नहीं है यार, तो ये आंसर आ नहीं सकता। यहां पे आंसर आएगा agro forestry, A will be the right answer. आपको समझना पड़ेगा डी आंसर क्यों नहीं आया, ए क्यों आया। डी तो आपको कंफ्यूज करने के लिए डाला गया कि वहां भी सस्टेनेबल यहां भी सस्टेनेबल, बच्चा भाग के सस्टेनेबल ही करेगा। बट एग्जामिनर बुद्धू थोड़ी है यार, है ना, वो ऐसे थोड़ी करेगा कि जो क्वेश्चन के अंदर वर्ड है वही ऑप्शन के अंदर डाल देगा, ऐसा जनरली तो नहीं होता। तो ये एग्रो फॉरेस्ट्री की डेफिनेशन तो लिख रहा है यार, यही तो हम शुरुआत में पढ़ के आए थे। क्या पढ़ा था? पेरेनियल आपने ट्रीज को लगा दिया, साथ में एनिमल आगे, क्रॉप्स आगे, वही तो लैंग्वेज घुमा फिरा के लिखी गई। यही तो इतनी देर से कह रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट तो इंपॉर्टेंट है बट लैंग्वेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बात समझने में टाइम लग जाता है यार। जब पीपीटी से पढ़ाओ ना तो लोग क्रिटिसाइज करने आ जाते हैं, लोग नहीं करते, तुम लोग तो प्यार करते हो यार, यही तो प्यार है। देखो यहाँ पे, यहाँ लाइव तेरह सौ पंद्रह सौ चल रहे हैं, उनके टोटल नहीं आते हैं, पर वो फिर क्रिटिसाइज करना शुरू कर देते हैं, फिर वो बोलते हैं बिना पीपीटी वाली क्लास। मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है ऐसे लोगों से, है ना, पर बात ये कि यही तो है लैंग्वेज, उसे भी तो यही समझ नहीं आया, है ना, और इसीलिए जनता फेल हो जाती है। और मैं इसीलिए बोलता हूँ, जब मैं कुछ बताता हूँ ना कि यूट्यूब पे लोग तुम्हें गुमराह करेंगे, मैं खुद का नाम भी साथ में लेता हूँ, क्योंकि मेरे जैसे लोग अपने फायदे के लिए तुम जैसों को यूज कर लेते हैं, बट तुम जैसों को दिमाग लगाना पड़ता है कि भैया ये खाने में है कि नहीं, क्या किया जाए। तो भाई लैंग्वेज आज के टाइम में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको पता है बच्चा कंपटीशन में वहां पे चला गया है कि कॉन्सेप्ट हर कोई लर्न कर लेता है, लेकिन मारा जाता है लैंग्वेज के अंदर। और ये तुम्हारे सामने सूटेबल एग्जाम्पल है, तुम्हारे पास कॉन्सेप्ट था इसका, लेकिन तुम मारे गए किसके अंदर, लैंग्वेज के अंदर। चलो फटाफट से आगे चलते हैं। एग्रो फॉरेस्ट्री ट्वेंटी क्वेश्चन है, which of the following functional classification of agro forestry system aim at amelioration, मतलब सुधार रहा है क्लाइमेट को, विंड को, वाटर इरोजन को एंड इंप्रूविंग सॉइल फर्टिलिटी। अभी हम पढ़ गए थे, फटाफट से आंसर कर दो। कंजर्वेशन की बातें कर रहा है भाई साहब ये, है ना, कि सुधारेगा मेरी लैंड को, थोड़ा सा कंजर्व कर देगा, मतलब प्रोडक्टिव तो नहीं है। ये किसकी बात कर रहा है? प्रोटेक्टिव एग्रो फॉरेस्ट्री की बातें कर रहा है। B will be the right answer as per the FAO classification of agro forestry system. When all the three component namely trees, animal, crops are integrated into a system, Then it represent. क्या कर दिया आपने? ट्रीज, एनिमल और क्रॉप्स को एक साथ लेके आगे। एपीपीएससी 2022 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया, तो इजी है ना, तीन कंपोनेंट आ गया, agro, silvo, pastoral, B will right answer. क्या दिक्कत वाली बात है। Alley cropping is also known as, वैसे पुराना क्वेश्चन है बट वो आपको याद रह जाए इसलिए मैंने डाल दिया। एले क्रॉपिंग मैंने आपको बताया था, हेजरो इंटरक्रॉपिंग इसे कहा जाता है। ई इसका राइट आंसर आएगा। The oldest known agro forestry system, ये इफको एजिटी ने इसी साल पूछा था। सबसे पुराना जो एग्रो forestry सिस्टम है उसका पिताजी है भाई साहब, वो कौन है? ऑफकोर्स पेड़ों को जलाया जा रहा है, खेती की जा रही है। D shifting cultivation is the right answer. In India Tongia system was first introduce, पहली बार टोंगिया को कहां पे इंट्रोड्यूस किया गया था? कर्नाटका, तमिलनाडु, नॉर्थ बंगाल, केरला या फिर मध्य प्रदेश। क्या लगता है राइट आंसर क्या आएगा? ऑब्वियसली नॉर्थ बंगाल यानी वेस्ट बंगाल के अंदर सबसे पहले टोंगिया को इंट्रोड्यूस किया गया था। जेआरएफ 21 ने क्वेश्चन पूछा, in shifting cultivation the shifting cycle has been shrunk to about three five years और इवन बिलो, दो से तीन साल पे चला गया यार। किस कारण से गया है? सॉइल फर्टिलिटी इंक्रीज होने से, या पॉपुलेशन डिक्रीज होने से, या पॉपुलेशन इंक्रीज होने से, या फिर quality of produce from shifting cultivation is high. ये जो आ, कम हो गया है साइकिल किस कारण से? प्लीज गलत मत करना, मैंने शिफ्टिंग अच्छे से पढ़ाया, आप लोगों को इज्जत रखिएगा। ऑफ कोर्स राइट आंसर की बात करते हैं तो ना तो फर्टिलिटी इंक्रीज हुई है ना पॉपुलेशन कम हुई है, बट पॉपुलेशन बढ़ गई है ट्राइबल फार्मर्स की, इसलिए वो क्या हो गया, प्रेशर बढ़ गया और इसलिए जो रोटेशन है वो क्या हो गया, कम हो गया। तो कितना अच्छा क्वेश्चन था, आपने आंसर कर दिया। एमपीएससी फॉरेस्ट सर्विसेज 2022 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया, क्या बोला गया? जो मंगोलॉइड ट्राइब्स हैं जो रहती हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर इंडिया के, वो क्या करती है, namely Naga Kuki make their living by practising. तो वो अपनी लाइवलीहुड चलाते हैं, क्या करते हैं वो लोग? परमानेंट कल्टीवेशन करते हैं, डेयरी कल्टीवेशन करते हैं। अरे गुस्सा हो गया भाई ये, अच्छा ठीक है <laughs> कोई बात नहीं, हो जाता कभी कभी, बेचारे पे लोड आ गया, इसने झेला नहीं, झेला तो है यार, तीन घंटे हमारी क्लास चलती है इंग्लिश वाली भी। ओके एनी हाउ कोई बात नहीं। राइट आंसर की बात करेंगे तो ऑब्वियसली ट्राइब्स की बात कर रहा है, है ना। तो ट्राइब्स की जब बात करेंगे तो ट्राइब्स जो क्या कर रही है, ट्राइब्स जो है अपने आप में वो वहां पे शिफ्टिंग कल्टीवेशन कर रही है। तो उस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, शिफ्टिंग। होप सो वो लास्ट क्वेश्चन ही था या एक आधा और पड़ा होगा। अब स्कोर लिखिए जल्दी से, अगले टॉपिक पे शिफ्ट हो जाएंगे हम। आपने कितने गलत किए, जीरो वन टू, तीन अगर हो गया तो फिर कोई मतलब की बात नहीं है। और मैं बता दूं, मेरे जो छोटे भाई और बहनें मोए मोए लिख रहे हैं, मेरा तो मोए मोए ठीक है क्योंकि मोए मोए हो गया होए होए, लेकिन तू जितना सोशल मीडिया चला रहा है ना, फर्स्ट अप्रैल को जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन मैंने अगर मोए मोए लिखा तो तू मुझे गालियां देना शुरू कर देगा, देगा ना उस दिन, क्योंकि तेरी मोए मोए हुई पड़ी होगी, तो मेरी तो मोए मोए होगी सेट। अब तू अपना सोच के जितना तू सोशल मीडिया देखता है और जो तूने मोए मोए सीख रखा है, तेरे बापू को पता चल गया ना, तेरा मोए मोए नहीं, अब क्या ही बताऊं, मुझे मोए मोए से कुछ और याद आ रहा है, पर भरी क्लास में कहाँ बोल सकता मैं ये वाली बात। वो मोए मोए नहीं, तेरे को कुछ और बनाएगा। लड़के तो मेरी फीलिंग समझ भी गए होंगे मोए मोए की जगह पे क्या बोलना चाह रहा हूँ, है ना। आ, ये मोए मोए वाले बच के रहे वरना मरोगे तुम लोग।
चलिए जी ठीक है, तीन क्वेश्चन और बचे हुए कर लेते हैं डिस्कस। आला भाई मोए मोए वाले खत्म हुई कहानी, आ गया है ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है, धोए धोए बढ़िया बोल दिया। बापू उतारेगा छित्तर, इतने धोए धोए ना, और जब धो धो के बाहर निकालेगा फिर मैं कहूंगा मोए मोए, फिर इसको समझ आएगा। चलो आंसर आपने बता दिया शिफ्टिंग कल्टीवेशन। आगे चलते हैं, in which part of India shifting cultivation is practice, है ना, कहां पे होती है भाई? ऑब्वियसली हिमालयन रीजन के अंदर होती है, जो नॉर्थ से लेके ईस्टर्न की साइड जा रहा है तो वेस्टर्न हिमालयन जोन में नहीं होती है, वो कहां होती है? ईस्टर्न हिमालयन जोन के अंदर शिफ्टिंग होती है। Which of the following activity is contrary to the step taken for increasing the land under forest? Land को बढ़ाने के लिए जो काम किए गए हैं उसके अपोजिट कौन चल रहा है? जरा आंसर लिखो। Afforestation, shifting cultivation, social forestry, या सिंपल बात है शिफ्टिंग पेड़ों काट रहा है वो उसके अपोजिट चल रहा है, हम बढ़ा रहे हैं वो जंगलों घटा रहा है। अगला बोला गया जर्मन सिस्टम जो है, है ना, जिसे वेल फेड अबव कहा जाता है, वो सिमिलर टू किसके सिस्टम है? तो जर्मन सिस्टम जो है ये किसके इक्वल है? टोंगिया के, टोंगिया जैसा ही है। प्लीज इसको याद कर लेना, टेक्निकल वर्ड है, कुछ ज्यादा नहीं करना पड़ेगा। खत्म हो गए यहाँ पे क्वेश्चन। अब प्लीज बता दो, है ना, कि आपके गलत कितने हुए। इफ इट इज जीरो आप परफेक्ट स्टेज पे चल रहे हो। इफ इट इज वन कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इंप्रूव हो जाएगा। इफ इट इज टू कोई बात नहीं, अभी थोड़ा और वर्क करोगे हो जाएगा। बट इफ इट इज थ्री तो काम खराब चल रहा है यार, है ना, फिर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो तीन वाले जो लोग हैं आपको बता दूं मैं, आपके साथ कोई कमी नहीं, आप शुरू से एंड तक जुड़े हो तो कमी है लैंग्वेज के साथ, लैंग्वेज पे कमांड बना लोगे तो काम सही हो जाएगा। चलिए जी खत्म करते हैं। तो ये वाला जो है ये डर तो तुम्हारा निकल गया। जब एग्रो फॉरेस्ट्री आएगा तो एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम जो है वो तुम आंसर कर लोगे। मैंने बहुत सारे क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करवा दिए और तुम्हें सारा कुछ दिखा भी दिया। Let's come back to the point और बात करते हैं कि इसकी एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम के बाद अब सेकेंड टॉपिक पे नहीं जाएंगे, थर्ड पे जाएंगे। थर्ड पे क्यों? बिकॉज सेकेंड टॉपिक के अंदर ना scientific name, family, toxin, tree, description है, तो समझाने वाला कम और नोट्स वाला ज्यादा है, तो नोट्स में तो ऐड कर ही दिया है। और मैं सेकंड सेशन के अंदर ये वाला पार्ट कवर भी करूंगा, बट फिलहाल ये क्या है ना, इंट्रोडक्शन के साथ अटैच हो जाता है, तो इसलिए पहले ये वाला टॉपिक कवर कर रहा हूँ। बेसिक टर्मिनोलॉजी के पांच क्वेश्चन जो आए हैं वो कवर कर दूंगा, उसके बाद ये वाला हम सेकंड लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे जो शाम को चार बजे आपकी एप्लीकेशन के ऊपर स्टार्ट होगा। फिलहाल कंटिन्यू करते हैं, कहाँ पे कंटिन्यू करते हैं? फॉरेस्ट टर्मिनोलॉजी के साथ, राइट। फॉरेस्ट टर्मिनोलॉजी के साथ स्टार्ट करते हैं, बट स्टार्ट करने से पहले ऑफ कोर्स अगर अच्छा चल रहा है तो लाइक बटन प्रेस कर दीजिएगा। आगे मूव कर रहा हूं और फॉरेस्ट की टर्मिनोलॉजी को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले लिखा गया एले क्रॉपिंग या फिर फार्मिंग, जो बताने की जरूरत नहीं है। जब हम खेत के अंदर क्रॉप्स को ग्रो करते हैं, लेकिन क्रॉप्स के साथ साथ हम वहां पे ट्रीज को लगा देते हैं, ट्रीज की रो को लगा देते हैं, उसे एले क्रॉपिंग कहा जाता है। और एले क्रॉपिंग को ये हेज रो इंटरक्रॉपिंग कहा जाता है, नाम जरूर याद रखिएगा। उसके बाद चलते हैं आगे, किसकी बात करते हैं? बायोमास की। थोड़ा जल्दी जल्दी चलेंगे, जो बातें आ रही हैं वो क्यों रिपीट करनी है। बायोमास की बात करते हैं। बायोमास का मतलब क्या हुआ? जो पेड़ों के ऊपर जितना भी ग्रीन पार्ट खड़ा हुआ सारा का सारा बायोमास है।
और उसी बायोमास के अंदर क्या आता है, कैनोपी भी आती है और उसी के अंदर क्या आता है, क्राउन भी आता है। तो बेसिकली बायोमास का मतलब तो क्या हुआ, पूरा जो पेड़ है उसका जो वेट हो गया वो बायोमास होता है, लेकिन उसके ऊपर जो ग्रीन पार्ट होता है कैनोपी और क्राउन कहा जाता है। कैनोपी और क्राउन का डिफरेंस समझा दूँगा, पर पहले क्या करो, क्लियर हो जाओ। बायोमास का मतलब क्या है, जैसे अगर एक पॉन्ड है उसके अंदर मछलियाँ हैं, सारी मछलियों का जो भार होता है ना उसको क्या बोला जाता है, वो सारी मछलियों के भार को कहा जाता है बायोमास। ऐसे ही पेड़ का, पौधे का जो टोटल वेट है वो क्या हो गया, वो बायोमास हो गया। आगे लिखा गया पढ़ लीजिएगा। अगला वर्ड आ गया बोल, जो दो प्रकार का होता है। बोल का मतलब क्या होता है, जो आपका पेड़ होता है, जो ट्री होता है, ट्री के जो नीचे वाला सबसे मेन स्टेम होता है, जो ट्रंक होती है, जो सबसे मेन स्टेम है ना, उसको बोल कहा जाता है ना। जो मेन स्टेम है ट्री का उसको बोल कहा जाता है। दो तरह का होता है, एक होता है क्लियर बोल, एक होता है कमर्शियल बोल। क्लियर बोल तो नाम से ही बता रहा है, बिकॉज जो नीचे वाला स्टेम होता है ना वो नीचे की साइड तो क्लियर होता है, उसमें कोई ब्रांच नहीं होती है, बट जब वो ऊपर निकल रहा है तब वहाँ पे ब्रांच आना शुरू हो जाती है। तो क्लियर बोल का मतलब तो हो गया पार्ट ऑफ बोल जो फ्री है किससे, ब्रांचेस से, जहाँ पे उस मेन स्टेम में कोई ब्रांचेस नहीं है वो वाला पार्ट क्या है, वो क्लियर बोल है। और कमर्शियल बोल का मतलब वो वाला बोल हो गया जिसे क्या किया जा सकता है, मार्केट में बेचा जा सकता है। Commercial bole refers to length of the bole that is ordinarily fit for the utilization as timber. तो जितनी उसकी लेंथ यूज की जा सकती है वो कमर्शियल बोल है, जहाँ ब्रांचेस नहीं है वो क्या, वो क्लियर बोल है, और दोनों को कॉमनली लोगे तो वो क्या, बोल। तो पेड़ का जो मेन ट्रंक होता है उसे क्या कहा जाता है, उसे बोल कहा जाता है। आगे चलते हैं, अगला क्या आ गया, ब्राउज। ब्राउज की बात करते हैं तो ब्राउज आपको याद होगा, ब्राउजिंग जो फीचर होता है स्पेशली गोट का, बट बाकी पशु जो है वो भी क्या होते हैं, चरना शुरू कर देते हैं। तो ब्राउज या ब्राउजिंग की बात करते हैं तो जितना भाग वो पशु चर लेते हैं वो ब्राउज होता है। The birds shoot leaves and flowers of woody plant which are eaten by livestock और वाइल्ड एनिमल, जो पशु खा जाते हैं उससे क्या कहा जाता है, ब्राउज कहा जाता है। चलिए आगे चलूँगा, अगली टर्म समझाऊँगा। वाई मुझे बता दीजिए, वाई मतलब कि प्यारा सा वाई लिखिए अगर आपको ये वाली टर्म सारी क्लियर हो गई है। आगे चलते हैं। एंड ऑब्वियसली उम्मीद करता हूं कि थक तो नहीं रहे होंगे, है ना, क्योंकि एक दिन में एक सब्जेक्ट कवर करना है तो थोड़ी एनर्जी तो लगानी ही पड़ेगी, और थकन आपकी ज़िंदगी में होना नहीं चाहिए, बिकॉज थकावट जब होना तो दिमाग को बताना ही मत कि थकावट हो रही है। आह, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज ये वाली बात मुझे बतानी है, क्योंकि दो घंटे मेरी पहले क्लास थी, छः घंटे आपकी क्लास है और साढ़े तीन घंटे बाद में क्लास है, तो आज साढ़े ग्यारह घंटे के आसपास क्लास लेनी है, तो अपने अंदर खुद को बचा के रख रहा हूँ कि शाम तक ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ तक समझ आ गया। अगला वर्ड थोड़ा दिक्कत करने वाला है तो एक बार यहाँ से शुरू कर लेते हैं, फिर लास्ट में आ जाते हैं। हेजरो या फिर हेज की बात करते हैं तो अभी हमने पढ़ा था क्लोजली प्लांट लाइन जिसमें श्रब्स को लगाया गया या फिर स्मॉल ट्रीज को लगाया गया, वो हेज रो या फिर हेज हो जाती है। जैसे हेज रो इंटरक्रॉपिंग आप करते हो, जिसे एलेक्रोपिंग कहते हो, एलेक्रोपिंग के अंदर बहुत बड़े बड़े पेड़ लगाते हो क्या, बरगद पीपल लगा देते हो? नहीं लगाते यार, छोटे छोटे पेड़ लगाते हो। तो वो छोटे छोटे पेड़ या श्रब्स को जहाँ पे लगाया गया वो हेज रो या फिर हेज हो गया, और इसीलिए हम एलेक्रोपिंग को हेज रो सिस्टम या फिर हेज रो इंटरक्रॉपिंग कह देते हैं, बिकॉज वहाँ पे क्या हो जाता है, है ना, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे हेज रो इंटरक्रॉपिंग के अंदर आप छोटे छोटे पेड़ों को लगाते हैं, छोटे मतलब ऐसे छोटे नहीं, मतलब पेड़ों कंपैरेटिव उतनी बड़ी कैनोपी उनकी नहीं होती है।
उसके बाद आ गया एवरग्रीन और दूसरा आ गया डिसीडुअस। सब लोग जानते हैं एवरग्रीन का मतलब वो होता है जो पेड़ हमेशा हरे भरे रहते हैं, वो एवरग्रीन ट्री होते हैं। और जो पतझड़ में जाके, है ना, क्या करते हैं, अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं, जो अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं, लीव्स की शेडिंग हो जाती है, वो क्या होते हैं, वो डिसीडुअस प्लांट होते हैं। तो एवरग्रीन वो जो रिटेन करते हैं लीव्स को पूरा टाइम थ्रू आउट द ईयर, और डिसीडुअस वो जो शेड कर देते हैं अपनी लीव्स को, और most of the its leaves every year at a certain season. किसी एक सीजन में जाके, ये सीजन फिक्स नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि area wise, climate wise season क्या होता है, अलग अलग होता है। टेम्परेट रीजन में अलग होगा, ट्रॉपिकल में अलग होगा, सब ट्रॉपिकल के अंदर अलग होता है। अगला वर्ड आया कोपाइसिंग। कोपाइसिंग का मतलब क्या होता है? देखिए पेड़ की बात करते हैं आप, अगर अच्छा पेड़ की बात नहीं, प्लांट की बात करता हूं। एक बात बताओ, अगर सामने दस ऑर्नामेंटल ट्री है, जैसे तुम अगर एग्जाम्पल हो, मैं तुम्हारे घर में आया, एग्जाम्पल लेते हैं, तुम्हारे घर पे क्या हुआ, अलग अलग ऑर्नामेंटल प्लांट लगाए हुए हैं। मुझे लगा यार कितना अच्छा गार्डन तुमने मेंटेन कर रखा है। मैंने दस के दस में से क्या कर लिया, उनकी ब्रांचेस काट ली और घर पे लाके ग्रो कर दिया। मुझे नहीं पता कौन से प्लांट है, क्या मैं लेके आया, मैंने बस ग्रो कर दिया। क्या दस की दस ग्रो हो जाएँगी? नहीं। क्या दस की दस ग्रो नहीं होंगी? नहीं। कुछ ग्रो होंगी और कुछ ग्रो नहीं होंगी। कुछ ग्रो कौन सी होंगी? जो वेजिटेटिवली ग्रो कर सकती हैं वो ग्रो हो जाएँगी, जो नहीं कर सकती वो सड़ जाएँगी। भाई हो गया ऐसा कि नहीं होगा? ऐसे ही पेड़ों के साथ होता है। कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जिनको नीचे से काट दिया, नीचे मतलब बिल्कुल ग्राउंड के पास से, जैसे मान लो कि ये ग्राउंड है, इतना ऊपर से काट दिया। कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जिनको ग्राउंड के पास से अगर काट दिया जाए, है ना, ग्राउंड के पास से काट दिया जाए तो वो दोबारा रीस्प्राउट कर जाते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जिनको काट दिया जाए तो वो रीस्प्राउट नहीं कर पाते हैं। तो अगर आपने पेड़ को बिल्कुल नीचे से काटा, इस कटिंग को कोपाइसिंग कहा जाता है। कोपाइसिंग उन पेड़ों के साथ किया जाता है जो रीस्प्राउट कर सकते हैं, तो वो रीस्प्राउट करते हैं, दोबारा से ग्रो हो जाते हैं। तो वो कटिंग जो करी उसे कोपाइसिंग। कटिंग ट्री क्लोज और ground level in order to produce new shoots from the stump. Stump क्या होता है भाई? वो जो काटने के बाद नीचे बच गया ना, उसको स्टंप कहा जाता है, उसको स्टूल कहा जाता है। एक स्टंप कोपाइस होता है, एक स्टूल कोपाइस होता है ना। तो जो बच गया लास्ट में वो स्टंप है, उस स्टंप से नई ब्रांचेज आ जाएँगी और उस कट जो आपने लगा उसको कोपाइसिंग बोला गया। अगला आ गया कंटूर। लास्ट में इसलिए पढ़ाया बिकॉज कंटूर थोड़ा आपको समझ नहीं आएगा लैंग्वेज से, वैसे समझा दूँगा। कंटूर बेसिकली क्या होता है यार? कंटूर तो जैसे आ, हम क्या बोलते हैं, हम कंटूर फार्मिंग बोलते हैं ना, तो कंटूर फार्मिंग का मतलब क्या? Contour farming basically imaginary line है जिसको आपने कंटूर बोल दिया, क्योंकि स्लोप पे जा रहा है ना वो, वो इमेजिनरी लाइन है जिसको हम कंटूर बोल देते हैं। सो, एक इमेजिनरी लाइन जो कनेक्ट करती है किसको, point equal elevation on the surface of the soil. Equal elevation पे जो है एक कंटूर डिच का मतलब sometime constructed along to the contour to store the conserve water. आपने कंटूर बंडिंग करी जाती है, कंटूर बंडिंग बंड बना देते हैं, लेकिन कंटूर बंडिंग कहां पे होती है? कंटूर बंडिंग वहां पे होती है जहां पे क्या होता है, जहां पे स्लोप होता है। तो आपने इस तरह से बंडिंग बना दी, जिसे क्या कर दिया आपने, जिसे कंटूर बंडिंग का नाम दे दिया, कंटूर लाइन का नाम दे दिया। इसके साथ साथ आपने क्या किया, इस कंटूर बंडिंग के साथ साथ आपने क्या कर दिया, ट्रेंच बना दिए, खड्डे बना दिए।
अब क्या पानी पहले खड्डे भरेगा फिर यहाँ पे आके रुक जाएगा, यहाँ भी ट्रेंच बना दिया, खड्डा बना दिया, यहाँ भी खड्डा बना दिया, तो वो जो इमेजिनरी लाइन है जो दो पॉइंट को कनेक्ट कर रही है वो तो कंटूर हो गया, और जो बंड बना दिया वो कंटूर बंडिंग हो गया, और जो ट्रेंच खड्डा बना दिया वो क्या हो गया, वो कंटूर डिच हो गया या फिर कंटूर ट्रेंचिंग हो गया। ऐसा किया जाता है क्या करने के लिए, लैंड के अंदर इरोजन कम करने के लिए, बिकॉज जहां पे स्लोपी लैंड है वहां पे सबसे बड़ा चैलेंज हमारे लिए यही होगा कि स्लोप के अंदर क्या हो जाएगा, स्लोप के अंदर वहां पे जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगा, बिकॉज पानी ऊपर से नीचे आएगा और साथ में किसको लेके चला जाएगा, वो लेके चला जाएगा हमारी सोइल को, जिसे सोइल इरोजन कहा जाएगा। तो पानी नीचे ना जाए इसलिए हम कंटूर लाइन, कंटूर बंडिंग करके वहां पे क्या करते हैं, इरोजन को क-, क्या करते हैं, कम करते हैं। एंड ऑब्वियसली इसे लेस देन 6% स्लोप पे किया जाता है। ये वाली बातें मैं आपको पढ़ाऊंगा जब मैं डिटेल में आऊंगा, फिलहाल हम टर्मिनोलॉजी पढ़ रहे हैं। आगे चलते हैं, अगला वर्ड आ गया होम गार्डन। अभी आप देखो होम गार्डन का कितना जिक्र पढ़ के आए हो। होम गार्डन की बात करते हैं। होम गार्डन क्या होता है भाई, घर जहां पे मेरा है, है ना, अभी पढ़ा था ना, अ, होम स्टेड एग्रो forestry, तो बेसिकली होम गार्डन में तो जाएगा वो। आपने क्या कर दिया वहां पे, आपने अपने हिसाब से, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ पेड़ लगा दिए, पौधे लगा दिए, पक्षी पाल लिए, एनिमल पाल लिए, वो होम गार्डन का पार्ट ही है। Traditional cropping practices around the house, घर के आसपास जहां पे हम क्या करते हैं, फ्रूट या फ्यूल वुड ट्रीज को लगा देते हैं, सब्जियां लगा देते हैं, कुछ रूट क्रॉप गाजर मूली लगा लेते हैं, कुछ मुर्गियां मुर्गियां पाल लेते हैं, एंड छोटे मोटे बकरी भैंस जैसे एनिमल, बकरी भैंस मतलब कोई भी एनिमल हम पाल लेते हैं, and some time fish pond भी वहां पे होता है। तो आप समझ गए ना, वो जो होम स्टेड एग्रो forestry थी वहां पे तुम बनाते क्या हो, वहां पे तुम होम गार्डन ही बनाते हो, राइट। अगला वर्ड क्या आ गया, लिटर आ गया। लिटर का मतलब क्या होता है, जैसे पोल्ट्री के अंदर तो लिटर होती है जो आप मुर्गियों के नीचे बिछाते हो, ऐसे ही पत्तियां जो पेड़ों से नीचे गिरती है और अपर लेयर जो पत्तियों की इकट्ठी हो जाती है उसे लिटर ही तो कहा जाता है। So upper most layer of the organic material on the surface including leaves, twigs, flower, freshly fallen और स्लाइटली डिकम्पोज, अभी भी गिरी है या थोड़ी डिकम्पोज हो गया, वो लिटर है अपने आप में। पास्चर हमने पढ़ा ही था, जो ग्रासेस है, चरने वाले एरिया है पशुओं के लिए, उसे पास्चर कहा जाता है। फिनोलॉजी इंपॉर्टेंट है यार। फिनोलॉजी कैसे इंपॉर्टेंट है, देखिए आपने देखा हमारे पौधे, हमारे जो पेड़ होते हैं, है ना, वो क्या करते हैं, वो सीजन के हिसाब से रिस्पॉन्ड करते हैं। कैसे करते हैं, कुछ ऐसे पौधे हैं जो सीजन में आके पत्तियां झ-, गिरा देते हैं, कुछ ऐसे जो सीजन के अंदर प्रोडक्शन करते हैं, कुछ ऐसे जो सीजन के अंदर ग्रोथ कम करते हैं, कुछ ग्रोथ ज्यादा। ऐसा होता है ना भाई, जैसे रोज की बात कर लो, अभी रोज का जो सीजन आने वाला है, इस सीजन के अंदर रोज बहुत ग्रो करेगा, लेकिन एक सीजन रोज ग्रो ही नहीं करता। तो सीजन के अकॉर्डिंग प्लांट क्या होते हैं, अपना बिहेवियर चेंज करते हैं। उसी चेंज बिहेवियर को स्टडी करने को क्या बोला जाता है, उसे फिनोलॉजी कहा जाता है। तो कहा गया the study of cyclic and seasonal natural phenomena specially in relation to climate and plant and animal life, है ना। तो वो स्टडी करना फिनोलॉजी के अंदर करेंगे। अगला क्या आ गया, अगला आ गया टेरेसेस। टेरेसेस कुछ भी नहीं है, टेरेस फार्मिंग है। याद है ना टेरेस फार्मिंग, जिसे स्टेप फार्मिंग भी कहा जाता है, जो ऐसे पूरा पहाड़ को काट काट के ऐसे स्टेयर जैसा बना देते हैं। तुमने बहुत सारी फोटो वीडियो देख रखी है उसके ऊपर, उसे टेरेस फार्मिंग कहा जाता है, उसे स्टेप फार्मिंग कहा जाता है। मतलब क्या हुआ, soil and water conservation structure हो गया वो कहां पे, स्लोपिंग लैंड पे To reduce the run off of soil and water. तो अगेन जैसे आप वहां पे कंटूर बना रहे थे, यहां टेरेस बना रहे हो, तो वो टेरेस फार्मिंग भी किसके लिए किया जाता है? इरोजन को कम करने के लिए, लैंडस्लाइडिंग को कम करने के लिए, वाटर के इनफिल्ट्रेशन को बढ़ाने के लिए। ठीक है जी, फिर से नजर मारिए, किसी में डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, नहीं तो फटाफट से वाई लिखिए ताकि ज्यादा कवर कर सके, क्योंकि टाइम हमारा दो घंटे के आसपास हो गया है और पढ़ेंगे अभी के लिए, लेकिन फटाफट से वाई दीजिए अगर यहां तक समझ आ गया तो। ठीक है जी, तो आपने बता दिया कि टेरेस फार्मिंग या फिर स्टेप फार्मिंग भी समझ आ गया, फिनोलॉजी भी पता चल गया, पास्चर, लिटर और होम गार्डन भी क्लियर हो गया। वैसे आज की क्लास डाउट पूछने के लिए है नहीं बिकॉज ये फास्ट ट्रैक है, बट कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। अगले दो वर्ड इंपॉर्टेंट है, एक आ गया क्राउन और एक क्या आ गया, दूसरा है कैनोपी। कैनोपी आप लोगों ने पढ़ा हुआ है यार। कैनोपी का मतलब क्या होता है? आप बोलोगे सर कैनोपी का मतलब है जो पेड़ के ऊपर हरी पत्तियां होती हैं, जो ग्रीन पार्ट है, जो ग्रीन फोलिएज है, वो क्या होता है जी? कैनोपी मान लिया। फिर क्राउन क्या होता है सर? क्राउन होता है जी पेड़ के ऊपर जो पत्तियां हैं, साथ साथ ब्रांचेज है ना, उन सभी को मिला के क्या बोला जाता है? उनको क्राउन बोला जाता है। उन सभी को मिला के क्या बोल दिया जाता है? उन सभी को मिला के क्राउन बोल दिया जाता है। ठीक है, तो देखिए सामने देखिए क्या लिखा गया। जब बात करते हैं किसकी, जब बात करते हैं आपके फर्स्ट टर्म की, फर्स्ट टर्म में क्या लिखा गया? फर्स्ट टर्म के अंदर लिखा गया क्राउन। क्राउन तो क्या है? अपर पार्ट है किसी ट्री का, that has branches above the bole, है ना। क्या है वहां पे भैया? वहां पे ब्रांचेस है अबव द बोल। बोल क्या था? मेन आपका ट्रंक था, उसके ऊपर की जो ब्रांचेस है वो सारी मिला के उसने तो बना दिया क्राउन। लेकिन कैनोपी क्या है? Cover of branches and foliage, specially यहाँ पे फोलिएज आ गया, हरी पत्तियां आ गई, फॉर्म्ड बाय द क्राउन, जो क्राउन के ऊपर लगी हुई है। Canopy refers to the upper layer और हैबिटेट जोन, जहां आपके पक्षी रहते हैं, formed by the mature tree crown and including other biological organism. तो ऊपर की ब्रांचेस हो गया क्राउन, और ब्रांचेस के ऊपर लगी हुई जो पत्तियां हैं वो क्या हो गया? कैनोपी। क्राउन और कैनोपी आपको क्लियर हो गया। अगला क्या आ गया? बेसल एरिया। बेसल एरिया मतलब बेस का एरिया हो गया। ये बेस का एरिया मतलब आप जब एक स्टेम का क्रॉस सेक्शनल लेंगे, क्रॉस सेक्शनल मतलब कि ऐसे आपने स्टेम को काटा, अब स्टेम जितनी जगह ले रहा था डायमीटर के अंदर, वो जितनी जगह ले रहा था वो एरिया क्या है? वो बेसल एरिया है। Basal area in the cross sectional is the cross sectional area of the tree at breast height. Breast height क्या होता है आगे समझाऊंगा, जिसे डायमीटर एट ब्रेस्ट हाइट भी कहा जाता है। It is a common way to describe stand density, कि भाई कितनी उसने जगह ले रखी है, कितनी स्टैंड डेंसिटी है, कितने वहां पेड़ लगे हुए हैं, उसको बेसल एरिया कहा जाता है। अगला आ गया स्टूल और स्टंप। अभी भी वर्ड पढ़ा था आपने कोपाइसिंग के अंदर। कोपाइसिंग में आप जब क्या कर देते हो, आप जब काट देते हो उसको, कोपाइस कर देते हो, तो पीछे जो बच जाता है ना उसको स्टंप कहा जाता है या स्टूल कहा जाता है। सर या का मतलब क्या है, एक बात बताओ ना, होता क्या है कुछ केस में तो क्या होगा, जो दोबारा ब्रांचेस, ध्यान से बात सुनना, ये मान लो पेड़ खड़ा था, मैंने इसे ग्राउंड के पास से काट दिया तो कुछ केस में तो क्या होगा, स्टंप अभी भी जिंदा रहेगा और स्टंप के ऊपर से ब्रांचेस आना शुरू हो जाएंगे। कुछ कुछ केस में स्टंप मर जाएगा, कहानी खत्म, तो ब्रांचेस नीचे से जड़ों की तरफ से निकल के आएंगी। बात समझ आ रही है ना? स्टंप के ऊपर से निकलेंगी या फिर स्टंप के नीचे से। स्टंप के ऊपर से आएंगी जब स्टंप जिंदा है, और स्टंप मर गया तो भैया स्टूल हो गया, फिर नीचे आएंगी। तो स्टूल के लिए बोला गया, स्टूल के लिए बोला गया एक लिविंग स्टंप जो प्रोड्यूस करता है किसको, ब्रांचेस को, स्प्राउट को, also a cluster of shoot developing from the crown और अ प्लांट ट्री। एंड स्टंप क्या हो गया, to clear an area of the tree stump by pruning them out, also to prepare by cutting and pruning a stump plant. देखिए इसने थोड़ा अलग लिख दिया, क्यों लिखा? क्योंकि इसने स्टूल और स्टंप को बताया। मैं जो बता रहा था, मैं कोपाइसिंग के दो टाइप बता रहा जो आगे जाके आप फिर से पढ़ेंगे। एक स्टूल कोपाइस होता है, एक स्टंप कोपाइस होता है। मैं वहां आपको फोटो दिखा के भी समझाऊंगा कि नीचे से जड़ें कैसे आती हैं और ऊपर से क्या आती हैं। और स्टूल और स्टंप आपको बता दिया। अगला वर्ड क्या आ गया, मैंग्रोव। ये दोबारा भी आ गया स्टूल और स्टंप, चिंता मत करना। अगला वर्ड क्या आ गया, नेक्स्ट आ गया मैंग्रोव। मैंग्रोव का मतलब क्या होता है? मैंग्रोव का मतलब होता है वो वाले प्लांट या वो वाले ट्रीज जो वाटर बॉडीज के साथ हैं। जैसे अभी हमने डिस्कस किया था सुंदरबन डेल्टा, तो सुंदरबन फॉरेस्ट जो है, सुंदरबन जो है भाई साहब, वो बेसिकली क्या है, सुंदरबन जो है वो उस एरिया के अंदर है, उस पानी के अंदर है जहां पे बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी है। तो ऐसे फॉरेस्ट जो किसी वाटर बॉडी के साथ होते हैं उसे क्या बोलते हैं, उसे मैंग्रोव कहा जाता है। श्रब्स और trees that grow mainly in the coastal saline और ब्रैकिश वाटर, जो कोस्टल सेलाइन के अंदर या ब्रैकिश वाटर के अंदर ग्रो करते हैं। बट ये बात पक्की है कि मैंग्रोव वो होते हैं जिनके साथ क्या है, जिनके साथ कोई ना कोई वाटर बॉडी है, उन जंगलों को मैंग्रोव कहा जाता है। Life stages of a tree, generally plant की स्टेज की बात करते हैं तो प्लांट की स्टेजेस के अंदर क्या आता है, प्लांट की स्टेजेस के अंदर आता है भाई साहब क्या, एक आता है सीड, सीड के बाद सीडलिंग, सीडलिंग है प्लांट हो जाता है। लेकिन ट्री में ऐसा नहीं होता, ट्री में सबसे ज्यादा सीड होता है, सीड से निकलेगा स्प्राउट होगा तो सीडलिंग होगा, लेकिन सीडलिंग के बाद जो बड़ा होता है ना वो सैपलिंग होता है। बस एक एक्स्ट्रा वर्ड याद कर लेना, सैपलिंग किसे कहा जाता है, जो सीडलिंग से बड़ी स्टेज है। और जब सीडलिंग से सैपलिंग बना, अब बहुत बड़ा हो गया, जितनी उसकी हाइट हो सकती है मैक्सिमम हाइट उसने अचीव कर ली, तो फिर क्या बन गया, वो पोल बन गया। अगर तुम खुद से रिलेट करना चाहो तो जरा चैट में लिख के बताओ, अगर तुम्हें पेड़ मानूं और अपनी ग्रोथ के हिसाब से बताओ, तुम इस टाइम पे सीडलिंग हो, सैपलिंग हो के पोल स्टेज पे चल रहे हो। ध्यान से आंसर करना, सीडलिंग तो आप नहीं हो, लेकिन आप खुद को सैपलिंग बोलेंगे पोल बोलेंगे, वो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर देगा। ऑब्वियसली अगर बात करेंगे आपकी तो आप लोग पोल स्टेज में है, क्योंकि जनरली इंसान की या फिर ह्यूमन की जो ग्रोथ है वो अठारह साल तक होती है। आप 21, 22, 23 के चल रहे हैं, है ना, तो आप जो है वहां पे कहां पे जरा पोल स्टेज पे चल रहे हैं। तो पोल का मतलब पेड़ों में क्या होता है, जब पेड़ ने अपनी मैक्सिमम हाइट अचीव कर ली है, अब तुम बताओ क्या तुम्हारी हाइट और बढ़ने वाली है क्या? जितने तुम हो रखे इससे ऊपर जाएगी क्या? नहीं जाएगी ना, इतने ही रहोगे ना, तो तुम पोल स्टेज पे आ चुके हो। ऐसे ही पेड़ पोल स्टेज पे तब आता है जब वो अपनी मैक्सिमम हाइट को अचीव कर लेता है। राइट है जी, आगे चलते हैं। अगला क्या आ गया? अगले आगे कटिंग, जो अभी भी मैंने डिस्कस किया था। कोपाइसिंग तो आपको मैंने बताया था, जरा एक बार क्लोजली देख लेते हैं। देखो कोपाइसिंग आपको दिख रहा है, अच्छा भला पेड़ था, पेड़ अब बड़ा हो चुका है, उस बड़े पेड़ की जो ग्रोथ है वो कम हो चुकी है, या तो उस पेड़ को हटाओ, उसकी जगह पे नया पेड़ लगा दो। लेकिन अगर नया पेड़ नहीं लगाना तो इसको ग्राउंड के पास से काट दो, इसमें से नई ब्रांचिंग आ जाएगी और वो नई ब्रांचिंग जो आएगी उस कट को कोपाइस बोला जाएगा और उस तरीके से ग्रो किए गए प्लांट को कोपाइस प्लांट या कोपाइस ट्री बोला जाएगा या उस प्रोसेस को कोपाइसिंग कहा जाएगा। तो कोपाइसिंग में कट कहां पे लगाया जाता है? ग्राउंड लेवल पे। कोपाइसिंग के बाद चलते हैं किसमें, लूपिंग की बात करते हैं। लूपिंग या फिर लोपिंग इसे लिखा जाता है। लोपिंग क्या होता है जी? लोपिंग की बात करेंगे। लोपिंग का मतलब क्या हुआ? लोपिंग का मतलब हो गया जहां पे आप एक क्रॉप को या ट्री को काटते हो फोडर अचीव करने के लिए। फोडर अचीव करने के लिए मतलब कि आपको चारा प्राप्त करना है उससे। चारा प्राप्त करने के लिए आपने क्या कर दिया भैया, उसको काट दिया। ठीक है जी, किसको? पूरे पेड़ को नहीं काटा, ऊपर ऊपर से थोड़े से कट लगाए। तो वो जो कट आपने लगाए चारा प्राप्त करने के लिए, उसे ही क्या कहा जाता है? उसे ही लोपिंग कहा जाता है। ठीक है जी, तो लोपिंग चारा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। अब जरा मुझे एग्जाम्पल बताओ, ध्यान से सुनना मेरा क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि सेरीकल्चर के अंदर हमें लोपिंग करनी पड़ती है। अब आगे तुम लिख दो कि सेरीकल्चर के अंदर आप जब लोपिंग करते हो तो किसकी लोपिंग करी जाती है। यस ऑफ कोर्स मुझे आंसर मिल गया। सबसे पहले किससे मिला मुझे आंसर? नव्या ने आंसर दिया। कुछ लोग तो लूसन कह रहे हैं, जिन्होंने AFO 2018 वाले क्वेश्चन का रट्टा लगा रखा है। रट्टा काम आता नहीं है क्योंकि AFO 2017 के अंदर पूछा था एल्केलाइन सोइल ज्यादा कहां पे, आंसर गुजरात आया था। वही क्वेश्चन 18 के अंदर पूछा था और ऑप्शन में यूपी भी था। बच्चों ने गुजरात किया था, आंसर यूपी था, वो रगड़े गए थे सारे के सारे। रट्टा मत मारिए, कॉन्सेप्ट को समझिए। कॉन्सेप्ट क्या है? फोडर के लिए अचीव करना, ट्री को काटना, किस तरह से, लाइट लाइट मतलब हल्की कटिंग करना। तो आंसर आप देख रहे हैं मलबरी को, मोरस एल्बा को काटा जाता है, वो भी क्या होता है, बेसिकली लूपिंग ही होता है। और हाँ, लूसन को भी काटा जाता है, वो भी लूपिंग ही होता है। और कोई और ट्री की बात करो जिसको तुमने चारे के लिए, फोरेज के लिए काटा हो, वो भी क्या होगा, लूपिंग ही होगा। तो कोपाइसिंग और लूपिंग आपको क्लियर हो गया। तो अगली बात कर लेते हैं किसकी, नेक्स्ट बात कर लेते हैं आपके पोलार्डिंग की। पोलार्डिंग की बात करेंगे तो पेड़ देख लो वहां पे, वो जो पेड़ है उसकी ग्रोथ क्या हो चुकी है, उसकी ग्रोथ कम हो चुकी है। ग्रोथ कम हो गई है तो उसको पेड़ को हमने काट दिया इस तरह से। तो पेड़ को इस तरह से काट दिया, पेड़ दोबारा रीस्प्राउट होने लग गया। तो पहले ग्रोथ स्लो थी, अब पेड़ की ग्रोथ ज्यादा हो जाएगी और इस तरह से पेड़ दोबारा ग्रो करेगा। बेसिकली कोपाइसिंग और पोलार्डिंग दोनों ही पेड़ को दोबारा ग्रो करने के लिए करवाए जाते हैं, लेकिन कोपाइसिंग जो है वो बिल्कुल ग्राउंड लेवल के पास किया जाता है, लेकिन जो पोलार्डिंग है उसकी हाइट कितनी होती है, cut close to their head, head के पास on the top clear stem, कितना, दो से ढाई मीटर ग्राउंड लेवल के ऊपर इसको कट किया जाता है। तो पोलार्डिंग की हाइट भी AFO अठारह ने पूछी थी। AFO एटीन ने पूछा था पोलार्डिंग की हाइट क्या होती है और लूपिंग किसमें किया जाता है। लूपिंग उस टाइम पे ऑप्शन के हिसाब से लूसन था, लेकिन ऑप्शन बदल सकते हैं, आंसर बदल सकता है, कॉन्सेप्ट कभी नहीं बदलेगा, आपके माइंड में आ गया होगा। लवली सा वाई फिर से दीजिए अगर आपको तीनों बातें समझ आई, कोपाइसिंग क्या होता है, लूपिंग क्या होता है और साथ साथ पोलार्डिंग क्या होता है। अगर ये समझ आ गया तो आगे चलेंगे, नेक्स्ट टर्म्स की बात करेंगे। और कंट्रोल नहीं हो रहा यार, थोड़ी सी परमिशन दीजिए, अभी एक मिनट के अंदर वापस आऊँगा। Now I can not say कि may I go to washroom, but जाना पड़ेगा यार, एक मिनट का टाइम दीजिएगा, I am really sorry. Okay done guys, यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे मूव करते हैं और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट यहाँ पे क्या लिखा गया, देखिए नेक्स्ट की बात करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा गया फॉरेस्ट के बारे में। अलग अलग फॉरेस्ट होते हैं, फटाफट से पढ़ाता जाऊँगा, जो लिखा गया वो नहीं पढ़ूँगा। क्यों नहीं पढ़ूँगा, वो तुम्हें पीपीटी बाद में तुम्हारे कोर्स के अंदर मिल जाएगी, प्रिंटेबल या भैया प्रिंट भी निकाल लेना, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आराम से बैठ के पढ़ना, कॉन्सेप्ट मैं अच्छे से क्लियर कर दूँगा, है ना। राइट आंसर की बात करते हैं। माइक निकाल दो, कुछ गड़बड़ हुआ फिर क्या हो गया, ये तो नेचुरल है यार, इसमें क्या हो गया, माइक मैंने निकाल दिया था। यूट्यूब एक्चुअली क्या करता है ना, दस सेकेंड का डिले लेके चलता है, तो वो डिले में थोड़ा गड़बड़ हो सकता है, इट्स ओके, ये नेचुरल प्रोसेस है यार, इनमें क्या होता है, ये कोई नया काम किया है, आप लोग नहीं करते हैं। <laughs> ठीक है, ओके। राइट आंसर की बात, राइट आंसर क्या आ, बात करते हैं किसकी, जब बात करते हैं फॉरेस्ट की, तो फॉरेस्ट में अलग अलग टर्म होती है। जैसे सबसे पहले क्या लिखा गया, सबसे पहले कहा गया आ, recorded forest area, R F A इसे लिखा जाता है। क्या कहा जाता है इसे, इसे आर एफ ए लिखा जाता है, रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया इसे लिखा जाता है। ठीक है, आर एफ ए होता क्या है, ध्यान से समझना, क्योंकि नीचे एक टर्म लिखी गई है फॉरेस्ट कवर, ऊपर लिखा गया फॉरेस्ट एरिया। बहुत सिंपल है, लैंग्वेज में कैसे आएगी मुझे नहीं पता, बट कॉन्सेप्ट एक मिनट के अंदर समझ जाओगे। देखिए जब हम बात करते हैं मैप की, आपने मैप देखा होगा ना, वो वाला जो गूगल मैप है, जब आप कोई जमीन लेते हैं, गवर्नमेंट का मैप जब निकालते हैं ना, तो उस मैप पे मेंशन होता है सारा कुछ। क्या मेंशन होता है उसके ऊपर? उसके ऊपर लिखा होता है कि भाई ये रेजिडेंशियल एरिया है, ये कमर्शियल एरिया है, ये रोड है, ये फॉरेस्ट है, ये रिवर है, यहाँ पे ये सब मेंशन होता है।
तो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में जिस एरिया को फॉरेस्ट माना गया है उससे कहा जाता है फॉरेस्ट एरिया, लेकिन वो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में है इसलिए उसको रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया कह दिया जाता है। तो आरएफए का मतलब हो गया जो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में फॉरेस्ट एरिया है उसे फॉरेस्ट एरिया या फिर रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया कहा जाएगा। एक बार यस नो लिखो, अगर गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में कुछ फॉरेस्ट एरिया लिखा हुआ है तो क्या गारंटी है कि वहां पे ट्रीज या फिर फॉरेस्ट होगा ही होगा? यस नो लिखना। गवर्नमेंट का रिकॉर्ड चेक कर रहा हूं, ये यहाँ पे फॉरेस्ट मेंशन है, यहाँ पे ट्री होंगे क्या? यस और नो लिखो। उधर देख रहा हूं भाई ये तो खाली लैंड है यार। हाँ, अरे सर यहाँ ना इलीगल एक्टिविटी है, लोगों ने पेड़ काट दिया सर, ये फॉरेस्ट ही हुआ करते थे। तो आंसर नो आएगा भाई, गारंटी नहीं है कि वहां पेड़ होंगे, लेकिन हाँ वहां पेड़ हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं, तो गारंटी नहीं है। तो फॉरेस्ट एरिया का मतलब पेड़ हो या फिर ना हो, लेकिन गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में उसे क्या माना गया है, गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में भाई साहब उसे ट्री ही माना गया, फॉरेस्ट एरिया ही माना गया है, तो वो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया हो गया। समझ गए? पढ़ लेना, समझ और आ जाएगा। अगला आ गया फॉरेस्ट कवर। जो फॉरेस्ट कवर है ना वो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में नहीं होता भाई लोगों। जो फॉरेस्ट कवर है वो कहाँ पे होता है? फॉरेस्ट कवर की जब बात करेंगे ना तो फॉरेस्ट कवर जो होता है वो कहाँ पे होता है? हमारा जो फॉरेस्ट कवर है वो सैटेलाइट के हिसाब से होता है। सैटेलाइट इसे चेक करता है, हमारी गवर्नमेंट या फिर हम चेक नहीं करते। आप बोलोगे सर ऐसा क्यों बोल रहे हो? ऐसा इसलिए बिकॉज सैटेलाइट कोई रिकॉर्ड नहीं देखता। सैटेलाइट सिंपल सा काम करता है, वो नीचे देखता है, उसको पेड़ अगर दिख रहे हैं और उसने देखा जहां पे पेड़ लगे हुए हैं वो एरिया एक हेक्टेयर से ज्यादा है और कैनोपी डेंसिटी टेन परसेंट से ज्यादा है। अगर तो एरिया एक हेक्टेयर से ज्यादा और कैनोपी डेंसिटी दस परसेंट से ज्यादा और वहां पेड़ लगे हुए हैं तो सैटेलाइट उसको फॉरेस्ट कवर मान लेगा। लेकिन अगर एरिया एक हेक्टेयर से कम है तो सैटेलाइट उसे ट्री कवर मानेगा। मतलब तुम्हारे या मेरे घर के आसपास जो पेड़ है वो ट्री कवर है, लेकिन जहां पे एक हेक्टेयर से ज्यादा पे पेड़ लगा रखे हैं वो अपने आप में क्या हो गया, वो अपने आप में फॉरेस्ट कवर हो गया। क्या हो गया वो? वो फॉरेस्ट कवर हो गया। अब यस और नो फिर से लिख के बताओ, अगर फॉरेस्ट कवर की बात करेंगे क्या गारंटी है कि वहां पे ट्री होंगे ही होंगे या फिर फॉरेस्ट होंगे ही होंगे? हाँ, आप जो आंसर लिख रहे हैं वो अब की बार बिल्कुल सही है। फ्लो के अंदर मुझे पता है सब बच्चे यस लिखेंगे, बिकॉज सैटेलाइट को तो पहले चेक करना है ना, पेड़ होंगे तभी तो मानेगा, वरना मानेगा नहीं। तो मतलब फॉरेस्ट कवर के अंदर गारंटी है पेड़ होंगे, फॉरेस्ट एरिया के अंदर हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। आपको तीनों टर्म समझ आ गई, recorded forest area, forest cover, tree cover. अगली बात कर लेते हैं, जो आपके गवर्नमेंट के फॉरेस्ट होते हैं ना उसके तीन टाइप होते हैं। एक होता है रिजर्व फॉरेस्ट, एक यहां पे नहीं लिखा गया वो पढ़ा दूंगा आपको, वो होता है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, और एक होता है कौन सा आपका अनक्लास फॉरेस्ट, जिसे कभी कभी विलेज फॉरेस्ट भी कहा जाता है। ध्यान से सुनना इनके अंदर क्या डिफरेंस होता है। जब बात करते हैं किसकी, सबसे पहले बात करते हैं रिजर्व फॉरेस्ट की। रिजर्व फॉरेस्ट जैसा कि नाम में लिखा गया रिजर्व्ड है भाई। कभी कभी आप रेस्टोरेंट के अंदर खाना खाने गए होंगे, आपको लगा यार वो टेबल ज्यादा अच्छी है, बाबू सोना के साथ वहां बैठूंगा तो मजा आएगा।
जैसे आप डोन बन के गए, बोला आ चल वहाँ बैठते हैं, वहाँ वेटर ने आके बोला सर ये रिजर्व्ड है। अब बाबू सोना देख रही है पीछे कि दे या तो एक्स्ट्रा पैसे, बैठ जाए यहाँ पे। अब बेइज्जती भी हो गई, हीरो बने खाम खा, कुछ बात भी नहीं बनी, लेकिन वो टेबल रिजर्व्ड था, वहाँ पे अब अलाउड नहीं है बैठना। ऐसे ये जंगल है, ये रिजर्व्ड जंगल है, रिजर्व फॉरेस्ट है, मतलब वो फॉरेस्ट जहाँ पे गवर्नमेंट की साइड से मोस्ट रेस्ट्रिक्शंस होंगी, सबसे ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस होंगी, विदाउट फॉरेस्ट ऑफिसर की परमिशन से तुम वहाँ पे घुस भी नहीं सकते। काम या फिर एक्टिविटी करना तो अलग बात है, वो फॉरेस्ट आपके रिजर्व फॉरेस्ट हो जाएँगे। An area constituted under the forest act और बाय द स्टेट गवर्नमेंट, लेकिन वो रेस्ट्रिक्टेड एरिया होगा जहाँ आप और मैं नहीं जा सकते, वो रिजर्व फॉरेस्ट होगा। अगले होते हैं प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट भी होते हैं, वो गवर्नमेंट के होते हैं, वहाँ भी जाना अलाउ नहीं होता, लेकिन वहाँ पे रेस्ट्रिक्शन जो है वो रिजर्व फॉरेस्ट जितनी नहीं होती है, वहाँ पे एंट्री अलाउड होती है लेकिन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती है। और तीसरे जो फॉरेस्ट है वो अनक्लास फॉरेस्ट होते हैं, या फिर उसे कहा जाता है कम्युनिटी फॉरेस्ट, जहाँ पे लोगों का आना जाना प्लस लोगों का कल्टीवेशन करना भी अलाउ है। इसलिए तो कम्युनिटी फॉरेस्ट या फिर विलेज फॉरेस्ट उन्हें क्या दिया जाता है, बिकॉज वो जंगल जो लोगों को दे दिए गए कल्टीवेशन करने के लिए टोंगिया सिस्टम के अंडर, वो अपने आप में कौन से हो जाएँगे, वो इसी कैटेगरी में आएँगे कि जंगल में गवर्नमेंट ने पेड़ लगाए, फिर आप और मेरे जैसे लोगों को दे दिए कल्टीवेशन करने के लिए, तो अब वो पेड़ कैसे बन गए भाई साहब, वो जो पेड़ थे वो अनक्लास फॉरेस्ट या फिर वो आपके कम्युनिटी फॉरेस्ट या फिर विलेज फॉरेस्ट वो हो गए। ठीक है, तो जब बात करेंगे an area recorded as a forest but not included in the reserved या फिर प्रोटेक्टेड में नहीं है, तो वो क्या हो गया, वो अनक्लास्ड हो गया। Ownership status of such forest vary from state to state. तो सरकार जो है वो विलेज वालों को भी दे सकती है, किसी और को भी दे सकती है, लेकिन ना तो वो रिजर्व्ड है ना वो प्रोटेक्टेड है, लेकिन वो रिकॉर्ड के अंदर बोल रहा है। तो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया के अंदर तीन फॉरेस्ट होंगे, या तो रिजर्व फॉरेस्ट होंगे या प्रोटेक्टेड होंगे या फिर अनक्लास्ड होंगे। तो आपको समझ आ गया होगा। अगर यहाँ तक आ गया तो फिर से वाई लिखिए ताकि मैं आगे चल सकूँ और अगली टर्म को समझा सकूँ आपको। <laughs> ठीक है, बढ़िया बच्चे हो आप लोग। मुझे पूरे मैसेज तो नहीं दिखे, पर कोई कह रहा है कि चांदनी मैम कट ऑफ की बात मत करो वरना सर बेइज्जती कर देंगे। हाँ, बेइज्जती नहीं, खतरनाक बेइज्जती करेंगे चांदनी। ऐसा चांदनी के साथ करेंगे ना, चांदनी बाद में चाँद के पास जाएगी और चाँद को बुला के लाएगी सर ने मेरा क्या कर दिया। कट ऑफ की बात मत कर मेरी बहन, कट ऑफ की बात मत कर, अगर करनी है तो ये बोल कि सर मिनिमम स्कोर कितना होगा क्वालिफाई करने के लिए, तब तेरे को थोड़ा बुरा लगेगा कि मैं मिनिमम स्कोर की बात कर रही हूँ, है ना, इतनी इन्फीरियर हो गई हूँ मैं, बुरा लगेगा। हमने ना रिप्लेस कर दिया है, बातें करने का टाइम नहीं है आज का, वरना आपको बता दूँ पहले जो फूड होता था ना, फ्राई फूड, उसको फैट फूड कहा जाता था, बिकॉज फ्राई खाने से हम क्या होते थे, मोटे हो जाते हैं, तो लोग खा नहीं रहे थे उसको। किसी जीनियस ने आके फैट फूड का नाम बदल दिया, बोला फास्ट फूड। आज आप और मैं उसे धड़ल्ले से खाते हैं, पता है क्यों? क्योंकि नाम अब फैट फूड नहीं है ना, फास्ट फूड है। अब पता ही नहीं चल रहा हम गधे हैं ना, ऐसे ही कट ऑफ वाले लोग हैं, है ना? क्यों कट ऑफ? कट ऑफ नहीं है, वो मिनिमम स्कोर है, अपनी एबिलिटीज तुम खत्म कर दे रहे हो, बिल्कुल नीचे आ जा रहे हो। इसीलिए कहता हूं ऊपर की बातें करो, एटलीस्ट एवरेज पे तो आ जाओगे, पर नीचे की बातें करो तो मर जाओगे, मरने की बातें मत करो। वापिस आते हैं, अगली बात किसकी करते हैं, ग्रोइंग और हार्वेस्टिंग ऑफ ट्रीज की बात करते हैं। तीन टर्म बहुत ईजी है, इसे सब लोग जानते हैं। जब बात करते हैं अफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन, रिफॉरेस्टेशन की, तो भैया अगर आपने पेड़ों को काट दिया, पेड़ लगे हुए थे काट दिया, वो क्या है, डिफॉरेस्टेशन है, जो गलत नहीं होता। आप बोलोगे सर डिफॉरेस्टेशन तो गलत ही होता है ना, डिफॉरेस्टेशन करना चाहिए बिकॉज पेड़ आपके बड़े हो चुके हैं, उनकी ग्रोथ स्लो डाउन हो चुकी है, तो अब क्या करोगे भाई, पेड़ों को काटना ही पड़ेगा, डिफॉरेस्टेशन करना पड़ेगा। लेकिन डिफॉरेस्टेशन के बाद जो है ना वो क्या होना चाहिए, आप सॉरी यार अफॉरेस्टेशन नहीं, गलत बोल रहा हूं, डिफॉरेस्टेशन के बाद रिफॉरेस्टेशन होना चाहिए कि पेड़ काटे तो है लेकिन वहां दोबारा से पेड़ लगाओ, तो अच्छी बात है ना। स्लो ग्रोइंग ट्री आपने काट दिए और फास्ट ग्रोइंग नए ट्री आपने लगा दिए तो बढ़िया कर दिया। लेकिन आप ओनली डिफॉरेस्टेशन करके वहां पे कमर्शियल लैंड बना दो या फिर वहां पे कॉलोनी काट दो, वो गलत है, राइट। तो डिफॉरेस्टेशन मतलब पेड़ों काटना हो गया, जहां पे पेड़ काटे हैं वहां पे दोबारा से पेड़ लगा दो तो वो क्या हो गया, वो रिफॉरेस्टेशन हो गया। दोबारा से पेड़ लगा दो तो वो क्या हो गया, रिफॉरेस्टेशन हो गया। और अगर आपने क्या किया, जहां पे पेड़ नहीं थे पहले कभी, देखो काट के लगाया तो रिफॉरेस्टेशन, रिफॉरेस्टेशन किया। आप तीनों टर्म समझ गए, आगे चलता हूं। अगला डेफिनेशन लिखी गई है बट मैंने ऑलरेडी समझा दिया। कोपाइसिंग समझा दिया आपको, जो आरआरबीएसओ 23 में क्वेश्चन पूछा गया है। लोपिंग आपको समझा दिया, पोलार्डिंग आपको समझा दिया, प्रूनिंग आपको समझा देता हूं क्या होता है, बट उससे पहले की तीनों बातें मैंने आपको समझा दिया। प्रूनिंग की बात करेंगे तो प्रूनिंग में क्या किया जाता है, प्रूनिंग के अंदर जब एक पेड़ बड़ा हो जाता है, उसकी ग्रोथ कम हो जाती है, या फिर उसकी ग्रोथ के अंदर क्या होता है, ब्रांचेस इंटरमिंगल होना स्टार्ट हो जाती हैं, कुछ डिजीज ब्रांचेस होती हैं, कुछ टूटी फूटी ब्रांचेस होती हैं, तो इंटरमिंगल्ड ब्रांचेस या डिजीज ब्रांचेस जो है उनको जब हटा दिया जाता है, इन्हीं को क्या बोला जाता है, इन्हीं को कहा जाता है क्या, प्रूनिंग। तो प्रूनिंग क्या है, प्रूनिंग इज रिमूवल, किसका रिमूवल, रिमूवल ऑफ लाइव और डेड ब्रांचेस और मल्टीपल लीडर, ऊपर से जो ब्रांचेस निकल रही हैं उनको काट देना from standing trees for the improvement of the tree. तो ट्री की ग्रोथ क्या हो जाती है, प्रूनिंग करने से पहले से कंपैरेटिवली फास्ट हो जाती है, पहले से बेटर हो जाती है, तो उससे क्या कहा जाता है, उसे प्रूनिंग कहा जाता है। ये सारी कटिंग ही है अलग अलग और फॉरेस्ट ट्रीज के अंदर की जाती हैं, हमने इनका डिस्कशन कर लिया है। एक वर्ड मैंने छोड़ा था, आपको बोला था आगे बताता हूं, जो था breast height. Breast height, yes breast height का मतलब ब्रेस्ट हाइट ही है, कोई टेंशन नहीं है, गलत नहीं लेना। अगर आपको ब्रेस्ट वर्ड की बात हो रही है क्लास के अंदर तो अपनी मम्मी को याद कर लो, आपको बिल्कुल गलत नहीं लगेगा। और अगर गलत ना लगे तो मुझे बताओ, अगर ब्रेस्ट की बात करेंगे, लड़कों में चेस्ट कहा जाता है, लड़कियों में ब्रेस्ट कहा जाता है, आप बताओ आपकी ब्रेस्ट हाइट कितनी है, नीचे से लेके आपकी हाइट की बात करते हैं, ब्रेस्ट हाइट कितनी होगी आपकी, फीट के अंदर से तुक्का मार के बता दो, कोई दिक्कत नहीं, फीट बोल दो, मीटर बोल दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बिकॉज आपको पता होना चाहिए कि मीटर और फीट का रिलेशन क्या है, कितने फीट और कितने मीटर होते हैं, राइट। तो मुझे आंसर क्या मिल रहा है भाई, देखो जब बात करते हैं किसकी, जब बात करते हैं आपके ब्रेस्ट हाइट की, तो यूजुअली ह्यूमन वाले केस में जाऊंगा। और अगर ब्रेस्ट हाइट की बात करेंगे तो फीट के अंदर बच्चे क्या लिख रहे हैं, पांच फीट के आसपास लिख रहे हैं, है ना। पांच फीट के आसपास जो लिख रहे हैं वो बिल्कुल सही बात लिख रहे हैं ऑलमोस्ट, बाकी तो हाइट पे डिपेंड करता है ना। अब पांच फीट को जब मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो कितने आएंगे ये तो पता होना चाहिए, क्योंकि एक मीटर के अंदर कितने फीट होते हैं वो पता होगा तो कन्वर्ट कर पाओगे, है ना। सो जब पांच फीट की बात करेंगे एग्जैक्टली तो मुझे भी नहीं पता, पर पांच फीट का मतलब मोटा मोटा डेढ़ मीटर अपने कह देते हैं, है ना। पांच मीटर जो है वो, पांच फीट जो है वो मोटा मोटा डेढ़ मीटर हो जाएगा, डिवाइड करके बाकी देख लेना, राइट। तो ब्रेस्ट हाइट डेढ़ मीटर पे है। ऐसे ही पेड़ों के अंदर होता है, पेड़ों की भी ब्रेस्ट हाइट होती है और वो कितनी माने तो स्टैंडर्ड होती है, D B H diameter at breast height, जो कितना है फोर फीट और सिक्स इंचेस या फिर वन पॉइंट थ्री सेवन मीटर। ये इंडिया के अंदर, म्यांमार के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर, मलाया के अंदर और some other former British colony के अंदर कंसीडर किया जाता है। जबकि D B H four three यानी चार फीट थ्री इंच यानी वन पॉइंट थ्री मीटर कंसीडर किया जाता है यूपी, यूएसए, कनाडा, यूरोप के अंदर। तो ये पार्ट इग्नोर करते हैं। इंडिया के अंदर कितना है भाई, फोर फीट सिक्स इंचेस या फिर वन पॉइंट थ्री सेवन मीटर। कितना हो गया, वन पॉइंट थ्री सेवन मीटर हो गया। तो ये जो वन पॉइंट थ्री सेवन मीटर आपका हो गया, ये डायामीटर एट ब्रेस्ट हाइट है कि मतलब आपको अगर पेड़ का डायामीटर चेक करना है तो आप उसे ब्रेस्ट हाइट पे चेक करोगे, नीचे से ऊपर आओगे कितना वन पॉइंट थ्री सेवन मीटर, वहां से उसका डायामीटर चेक कर लोगे, वो डीबीएच हो जाएगा, डायामीटर एट ब्रेस्ट हाइट वो हो जाएगा। डायामीटर एट ब्रेस्ट हाइट की बात करेंगे तो इसके लिए हमारे पास अलग अलग टूल्स होते हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज के सेकंड पार्ट के अंदर हम टूल्स को भी डिस्कस करेंगे, फोटोज भी देखेंगे, अच्छे समझेंगे। फिलहाल इंटरनेशनल जो सिंबल है डायामीटर के लिए वो डी लिखा जाता है, कैपिटल डी जो है वो डायामीटर एट ब्रेस्ट हाइट यानी डायामीटर को रिप्रेजेंट करता है, एंड जीबीएच कहीं लिखा जाए तो मोटाई को रिप्रेजेंट करता है, girth at breast height. Diameter कितना है वो डीबीएच और गर्थ कितना है वो गर्थ एट ब्रेस्ट हाइट यानी वो जीबीएच हो जाएगा। ठीक है, डायामीटर की बात करते हैं तो डायामीटर और गर्थ को अलग अलग क्या दिए जाते हैं, कलर दिए जाते हैं। डायामीटर और गर्थ को क्या दिए जा रहे हैं, अलग अलग कलर दिए जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्या किए जाते हैं, कलर दिए जाते हैं। अब इन डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की बात करेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में देखिए वहां पे डायामीटर लिखा गया है ना, अलग अलग डायामीटर चल रहा है और उन अलग अलग डायामीटर के अंदर क्या चल रहा है, अलग अलग कलर। तो इन डायामीटर के अंदर सबसे पहला आ गया zero to twenty centimetre. Zero to twenty centimetre के कलर कोई कलर है ही नहीं, ब्लैंक होता है जी। ट्वेंटी टू थर्टी में ग्रीन होता है, थर्टी टू फोर्टी में red, forty to fifty yellow, fifty to sixty अगर डायामीटर है तो ब्लैक होगा, सिक्सटी टू सेवेंटी व्हाइट होगा और सेवेंटी से ऊपर हुआ तो वो क्या होगा, वो ब्लू होगा। ठीक है जी, है ना, समझ आ गया यहां तक।
चलिए आगे मूव करते हैं। ये कलर्स आपको याद करने हैं बिकॉज यहां से भी क्वेश्चन पूछा गया था। जब मैं टॉपिक पूरा कर दूंगा तो उसके बाद सारे के सारे क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगा जो पूछे गए हैं। आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ फॉरेस्ट। अलग अलग फॉरेस्ट का क्लासिफिकेशन, मैं टर्मिनोलॉजी आपको पढ़ा रहा हूं, इसी पार्ट से क्वेश्चन पूछे गए हैं तो क्लासिफिकेशन की बात कर लेते हैं। फॉरेस्ट का जो क्या होता है, अलग अलग क्लासिफिकेशन होता है। नाउ द पॉइंट और नाउ द डाउट इज के फॉरेस्ट का क्लासिफिकेशन किस किस बेस पे किया जाता है। जैसे अगर हम क्लासिफिकेशन करना चाहें ह्यूमन को, तो हमने भी पढ़ा था स्ट्रेटिफिकेशन के अंदर क्या पढ़ा था कि हम क्या कर सकते हैं, स्ट्रेटिफिकेशन की बात जब करेंगे तो हम ह्यूमन का क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं, lower class, middle class, upper class, या फिर मेल फीमेल, या हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, या फिर एजुकेटेड अनएजुकेटेड, या फिर अडल्ट और यंग बोल देते हैं। तो अलग अलग है ना यार हमारे पास। ऐसे ही फॉरेस्ट को क्लासीफाई करने के लिए भी क्या होता है, हमारे पास अलग अलग बेसिस, अलग अलग क्राइटेरिया होते हैं। अब इन अलग अलग क्राइटेरिया, अलग अलग बेसिस के अंदर हमारे पास क्या होता है, तो सबसे पहले क्या कहा गया, सबसे पहले कहा गया बेस्ड ऑन एज, एज के बेस पे कि इवन एज फॉरेस्ट है कि अनइवन है, मतलब सेम एज के डिफरेंट डिफरेंट। आगे बढ़ाता हूं। अगला based on method of regeneration, कि उन्हें सीड से दोबारा ग्रो किया गया या फिर कोपाइस मतलब कटिंग करके दोबारा ग्रो किया गया। अगला बेस्ड ऑन कंपोजिशन के प्योर फॉरेस्ट है, मतलब एक ही तरह के ट्री है कि मिक्स फॉरेस्ट है वहां पे। Based on object of management के क्यों लगाए गए हैं भाई वो, है ना, वो फ्यूल वुड के लगाए गए हैं, वो एंटरटेनमेंट के लगाए गए हैं, मतलब रिक्रिएशन पर्पस के लिए किसी और काम के लिए। Based on ownership and legal status के वो सरकार के हैं, प्राइवेट पर्सन के हैं या कॉर्पोरेशन के हैं। एंड ग्रोइंग स्टॉक के वहां पे कितना स्टॉक ग्रो हो रहा है, पुराने होंगे पेड़ तो ज्यादा ग्रो नहीं होते, नए पेड़ होंगे तो वो जल्दी जल्दी ग्रो होते हैं। तो ये सारा हम क्या करेंगे, इस बेस पे क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। यहां से क्वेश्चन आते हैं, इसी के अंदर सारा क्लासिफिकेशन समझा दूंगा और नोट्स के अंदर आपको इनकी डेफिनेशंस मिल जाएंगी, छोटी छोटी डेफिनेशन मिलेंगी, बिकॉज नोट्स जो दूंगा एकदम समराइज्ड फॉर्म में दूंगा ताकि सारा फॉरेस्ट्री ना आज ही की आज कवर कर सको, इसके बाद दोबारा फॉरेस्ट्री नहीं पढ़ना पड़े। बस नोट्स थोड़े से और मेजर पार्ट जो नोट्स का है ना वो मैं क्लास में कवर कर दूंगा, लेकिन यार साइंटिफिक नेम जो होंगे वो तो आपको याद करने पड़ेंगे। तो चलिए आ जाते हैं किसके अंदर, कैटेगरी के अंदर। तो डिवीजन बात करते हैं, फॉरेस्ट के क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। पहले फॉरेस्ट को क्लासिफाई करते हैं एज के बेस पे। एज के बेस पे जब क्लासिफाई करेंगे तो अगर मान लो आज से 20 साल पहले पेड़ लगाए गए थे और सारे पेड़ एक साथ लगाए गए, तो अगर सारे पेड़ एक साथ लगाए गए थे तो मतलब आज से 20 साल बाद, मतलब आज क्योंकि 20 साल पहले लगाए थे ना, तो आज सारे पेड़ बराबर एज के आपको दिख रहे होंगे। इनको क्या कहा जाता है, इनको इवन एज फॉरेस्ट कहा जाता है। इवन मतलब जो समान हो गया, समान एज, तो इवन एज फॉरेस्ट को रेगुलर फॉरेस्ट भी कह दिया जाता है। क्यों रेगुलर कहते हैं, एक साथ लगाए गए थे तो वो अपने आप में क्या हो गए, वो रेगुलर फॉरेस्ट हो गए। लेकिन अगर बीच बीच में लगाए गए हैं और आपको जो एज है वो अलग अलग दिख रही है, तो फिर इवन एज ना होके वो क्या हो गया, अनइवन एज फॉरेस्ट हो गया, उसी को इरेगुलर फॉरेस्ट भी कहा जाता है। वो अनइवन हो गया और उसी को हम क्या बोल देते हैं, उसी को इरेगुलर फॉरेस्ट भी कहा जाता है। अगला, अगला आ गया मेथड ऑफ रीजनरेशन, उसे दोबारा से ग्रो कैसे किया गया है। इसके बेस पे दो तरह के फॉरेस्ट होते हैं, एक होता है हाई फॉरेस्ट, एक होता है कोपाइस फॉरेस्ट। देखो हाई फॉरेस्ट की बात करेंगे तो रट्टा मार लेना, बिकॉज ये ऑलरेडी AFO 23 ने पूछ लिया है। हाई फॉरेस्ट का मतलब होता है वो फॉरेस्ट जिनको सीड से लगाया गया है, जिनको सीड का यूज करके लगाया गया है, वो अपने आप में क्या हो जाते हैं, वो हाई फॉरेस्ट हो जाते हैं। ठीक है जी, सीड का यूज हमने किया और उनको लगाया, वो क्या हो गए, वो आपके हाई फॉरेस्ट हो गए। उसके बाद जब बात करते हैं कोपाइस फॉरेस्ट की, अगर आपने वेजिटेटिवली ग्रो करवाया उन्हें, अच्छा सीड से ग्रो करवाया तो क्या उसे वेजिटेटिवली बोल सकते हैं? नहीं, सीड वाला तो सेक्सुअल प्रोपेगेशन हो गया, वेजिटेटिवली एसेक्सुअल हो गया। तो अगर आपने उसे वेजिटेटिवली ग्रो करवाया है तो फिर उसे कोपाइस फॉरेस्ट बोला जाएगा। अब मुझे बताओ जरा, जल्दी कौन से ग्रो होंगे, हाई फॉरेस्ट जल्दी ग्रो होंगे या फिर कोपाइस फॉरेस्ट जल्दी ग्रो होंगे? लिखना, मुझे दोबारा से लगाना है पेड़ों को, तो जल्दी ग्रो कौन होगा, क्या वो हाई फॉरेस्ट जल्दी ग्रो होगा या कोपाइस फॉरेस्ट? ऑब्वियस सी बात है यार, कोपाइस फॉरेस्ट जल्दी ग्रो करेगा। सर कोपाइस फॉरेस्ट क्यों करेगा? बिकॉज सीड वाला स्टार्टिंग से चलेगा यार, कोपाइस वाला एडवांस स्टेज से चलेगा। तो कोपाइस फॉरेस्ट जल्दी ग्रो होते हैं, हाई फॉरेस्ट लेट होते हैं। हाई फॉरेस्ट जो सीड से ग्रो होते हैं और कोपाइस फॉरेस्ट जो वेजिटेटिवली ग्रो किए जाते हैं। अगला आ गया कंपोजिशन के बेस पे। कंपोजिशन के बेस की बात करते हैं तो कंपोजिशन के बेस पे या तो प्योर फॉरेस्ट हो सकते हैं या फिर वो क्या हो सकता है, मिक्स्ड फॉरेस्ट हो सकते हैं। प्योर फॉरेस्ट या फिर मिक्स्ड फॉरेस्ट। प्योर की बात करेंगे आज, अगर क्लास की बात करें, आज हम क्लास के अंदर क्या पढ़ रहे हैं, देखो अगर ध्यान से सोचोगे तो मैंने बीच में कुछ कुछ पोल्ट्री की बात भी करी थी, थोड़ी सी सोयल की बात भी करी थी और थोड़ी सी वैसे बातें कर ली। क्लास में चांदनी आ गई थी तो थोड़े चांद भी आ गए थे तो थोड़ी सी उसकी बात भी कर ली। पर बेसिकली आप क्या बोलोगे कि फॉरेस्ट्री ही पढ़ाया है ना, ये तो नहीं कहा ना कुछ और पढ़ाया। तो 80% से ज्यादा तो हम क्लास की बात ही कर रहे हैं ना यार। ऐसे ही अगर एक फॉरेस्ट के अंदर 80% से ज्यादा एक ही तरह के पेड़ हैं, थोड़े बहुत और हो सकते हैं, बट 80% से ज्यादा एक ही तरह के पेड़ हैं, तो वो फॉरेस्ट कैसे हो जाएंगे, वो प्योर फॉरेस्ट हो जाएंगे, जहां पे एक स्पीशीज कितना कवर कर रही है, मोर देन 80%, तो वो क्या हो गया, वो प्योर फॉरेस्ट हो गया। उसके बाद अगर बात करें किसकी, मिक्स्ड फॉरेस्ट की। मिक्स फॉरेस्ट की बात करेंगे तो जहां पे 80% वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, जहां पे क्या है, दो या दो से ज्यादा स्पीशीज को लगाया गया है और कोई भी स्पीशीज 80% तक कवर नहीं कर रही है, तो वो फॉरेस्ट अपने आप में कैसे हो गए, वो अपने आप में मिक्स फॉरेस्ट हो गए। भाई लोगों कैसे हो गए, वो मिक्स्ड फॉरेस्ट हो गए। तो हमने पढ़ा एज इवन और अनइवन, मेथड ऑफ रीजनरेशन में हाई और कोपाइस, कंपोजिशन के अंदर प्योर और मिक्स्ड हो गए। मैनेजमेंट की बात कर लेते हैं। मैनेजमेंट का मतलब क्यों लगाए हैं भाई, जैसे मैं यूट्यूब चैनल का मैनेजमेंट करता हूं, आज क्लास का मैनेजमेंट मैं कर रहा हूं, क्यों? ताकि बच्चों को फॉरेस्ट्री पढ़ा सकूं। तो मैनेजमेंट के लिए क्या होता है, वो प्रोडक्शन फॉरेस्ट हो सकते हैं, प्रोटेक्शन हो सकते हैं, फार्म फॉरेस्ट हो सकते हैं, फ्यूल या फिर रिक्रिएशनल फॉरेस्ट हो सकते हैं। वन बाय वन सारे समझा देता हूं। देखो <coughs> सॉरी सॉरी, सो प्रोडक्शन और प्रोटेक्शन की बात करेंगे, वो तो हमने ऑलरेडी पढ़ा, प्रोडक्शन फॉरेस्ट्री और प्रोटेक्टिव एग्रो फॉरेस्ट्री, याद है ना। तो प्रोटेक्टिव का मतलब तो क्या हो गया, जो आप आपके शेल्टर बेल्ट्स या फिर विंड ब्रेक लगा दे, तो जो फॉरेस्टर काफी अच्छा कंपोनेंट और इंपॉर्टेंट है, वो भी आगे पढ़ाऊंगा आपको मैं। तो जब आप शेल्टर बेल्ट्स और विंड ब्रेक्स को लगा लेते हो तो भैया वो शेल्टर बेल्ट्स और जो विंड ब्रेक्स हैं वो अपने आप में क्या कर रहे हैं, वो आपकी लैंड का प्रोटेक्शन कर रहे हैं, वो प्रोटेक्टिव एग्रो फॉरेस्ट्री है, या यहाँ पे उसे प्रोटेक्शन फॉरेस्ट आप कह सकते हो, बिकॉज वो प्रोटेक्शन के लगाए गए हैं। प्रोडक्शन का मतलब क्या हो गया, अगर आपको प्रोडक्शन करने के लिए, जैसे आपको क्या चाहिए, पल्प चाहिए होता है पेड़ों से, अगर आपको क्या बनाना है, अगर आपको पेपर बनाना है तो पेपर के लिए पल्प चाहिए, अगर आपको फर्नीचर बनाना है तो आपको टिम्बर चाहिए, तो किसी भी प्रोडक्शन पर्पज से फॉरेस्ट लगा दिए तो वो प्रोडक्शन फॉरेस्ट हो गए। अगर आपने खेत के अंदर एले क्रॉपिंग कर लिया तो भाई पेड़ तो लगा दिए ना, तो वो एले क्रॉपिंग जब कर दिया आपने खेत के अंदर, वो क्या हो गए, वो अपने आप में फार्म फॉरेस्ट हो गए। अगर लकड़ी जलाने के लिए पेड़ों को लगाया वो फ्यूल फॉरेस्ट हो गए। और अगर आपने पेड़ों को लगाया है किसके लिए, एंटरटेनमेंट के लिए, शांति के लिए, अच्छा लगने के लिए, तो वो रिक्रिएशनल फॉरेस्ट होते हैं। आप बोलोगे सर पेड़ों से कैसे एंटरटेनमेंट होता है? अच्छा एक बात बताओ, अगर तुम्हें लग रहा है कि आज से जब आप पेपर दोगे 20-25 दिन के बाद आपका पेपर हो जाएगा और बहुत थक चुके हो स्टडी से, अगर आपको कोई ऑफर करे कि चलो आज पिकनिक करने जाते हैं, खाना बनाते हैं, पैक करते हैं, पार्क में जाके खाएंगे, बोलो अच्छा लगेगा वहां पे कि नहीं? बस पार्क अच्छा होना चाहिए। कभी मौका मिले तो चंडीगढ़ आइएगा, यहाँ के पार्क आप देखेंगे तो समझेंगे कि वहाँ पार्क में जाके बहुत अच्छा लग रहा है। तो वहाँ पे पेड़ लगाए गए हैं, वो पेड़ ना तो प्रोडक्शन के लिए ना प्रोटेक्शन के लिए, वो पेड़ है आपको अच्छा फील करवाने के लिए, इनर पीस के लिए, शांति के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए। तो ऐसी फॉरेस्ट्री जो होती है वो कैसी हो जाती है, वो रिक्रिएशनल फॉरेस्ट्री हो जाती है। ठीक है जी, आपको क्लियर होगी होंगी सारी टर्म जिसके अंदर हमने क्या पढ़ा, production forest, protection forest, farm forest और फ्यूल फॉरेस्ट और रिक्रिएशनल फॉरेस्ट। आगे चलते हैं, अगला आ गया ओनरशिप एंड लीगल स्टेटस के बेस पे, है ना। अगला क्या आ गया, based on ownership as well as legal status. तो लीगल स्टेटस और ओनरशिप के बेस की बात करूंगा तो सबसे पहले तो गवर्नमेंट फॉरेस्ट जो नाम से समझ आ रहा है, जो भी आपने पढ़ा था, recorded forest area, RFA. RFA किसका है? वो हमारी सरकार का है, हमारा नहीं है भाई। तो आरएफए जो सरकार का हो गया, वो जिसके पास, जिसकी ओनरशिप हमारी गवर्नमेंट के पास होती है, वो कौन से फॉरेस्ट हो जाते हैं? वो हमारे गवर्नमेंट फॉरेस्ट हो जाते हैं। जिसकी ओनरशिप सरकार के पास है वो गवर्नमेंट फॉरेस्ट हो गए। अगला आ गया प्राइवेट फॉरेस्ट। प्राइवेट फॉरेस्ट का मतलब क्या हो गया, अगर आपने लैंड ले ली पांच हेक्टेयर, वहां पेड़ लगा दिए, मैंने लैंड ली दो हेक्टेयर, मैंने पेड़ लगा दिए, उसने ली उसने लगा दिए, तो ये तो आपके और मेरे है ना, इसमें सरकार कुछ नहीं कर सकती। तो जो आपके और मेरे हैं वो अपने आप में क्या हो जाते हैं, वो अपने आप में प्राइवेट फॉरेस्ट हो जाते हैं। और उसके बाद आ गया corporation, owned by corporation. Corporation जैसे आप गूगल बोलो, माइक्रोसॉफ्ट बोलो, एप्पल बोलो, ये कंपनीज हैं, कॉर्पोरेशन है। आप टाटा बोल दीजिए, आप अंबानी की कंपनीज बोल दीजिए, इन कंपनीज ने जहां पे अपना हेडक्वार्टर बनाया वहां बहुत सारे पेड़ लगा दिए, तो अब वो किसी इंडिविजुअल पर्सन की नहीं, वो कंपनी के अंडर में आ गए, कंपनी एक्ट के अंडर में आ गए, तो वो क्या हो गए, फॉरेस्ट ओन्ड बाय कॉर्पोरेशन हो गए। तो ओनरशिप के नाम पे क्या होते हैं, वो तीन तरह के होते हैं, गवर्नमेंट फॉरेस्ट, प्राइवेट फॉरेस्ट और फॉरेस्ट ओन्ड बाय कॉर्पोरेशन। और गवर्नमेंट फॉरेस्ट के अंदर तीन होते हैं जो आपको याद होगा, मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा दिया है। रिजर्व फॉरेस्ट होते हैं, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट होते हैं और साथ साथ क्या होते हैं, वो आपके विलेज फॉरेस्ट होते हैं, है ना। और सुनील बिल्कुल ठीक बोल रहा है, एप्पल पार्क, वो एप्पल पार्क जहां पे फॉरेस्ट लगा दिए हैं वो बेसिकली किसका, वो एप्पल कंपनी का हो गया ना, तो वो क्या हो गया, वो ओन्ड बाय कॉर्पोरेशन हो गया। तो ये हो गया हमारे फॉरेस्ट का क्लासिफिकेशन। फटाफट से नजर डाल लो, डाउट तो कोई ऐसा आ गया कि जो आपको नहीं मैं सही से समझा पाया तो वो पूछ लो, वरना तो डाउट नहीं होना चाहिए, बिकॉज डाउट्स का टाइम नहीं है। लवली सा वाई लिखो, अगर यहां तक सब लोग क्लियर हो गया फिर आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक पे चलते हैं और उसके बाद टर्मिनोलॉजी खत्म करेंगे। वैसे भी काफी पढ़ा हुआ है, फॉरेस्ट की क्लासेस पढ़ेंगे, फॉरेस्ट का रीजनरेशन पढ़ेंगे, फॉरेस्ट्री के टाइप को हम पढ़ेंगे, उसके बाद क्वेश्चन आ जाएंगे और फिर हमारा जो बेसिक टर्मिनोलॉजी वाला पार्ट है वो भी ओवर हो जाएगा। तो दो टॉपिक ओवर हो जाएंगे, उसके बाद थर्ड, फोर्थ और मिसलेनियस पे चलेंगे। तो लगभग अगला टॉपिक आधे से पौना घंटा लेगा, आधे से पौना घंटा एक और, फिर थोड़ा सा और टाइम बचेगा और क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत सारे करेंगे, कम से कम 40 टू 50 क्वेश्चन जो सिर्फ एग्जाम से लिए गए हैं वो सारे डिस्कस करेंगे। पर उससे पहले यहां तक नजर डाल लीजिए। और मैं भी अभी पढ़ाते हूँ, मुझे ढाई घंटे में, बट सच्ची बता रहा हूँ यार, इसे एक पीपीटी पे ना इतनी सारी मेहनत की गई है ना, और आपको दिख भी रही होगी क्वेश्चन, और अभी नहीं दिख रही होगी, अभी तो दूसरा टॉपिक स्टार्ट हुआ है। जब पूरी पीपीटी आपको दूंगा ना लगभग डेढ़ सौ स्लाइड्स के आसपास की, देन यू विल अंडरस्टैंड कि कैसे चुन चुन के चीज़ों को डाला गया जो आपके एग्जाम में भी आपको दिखेंगी। और उस टाइम आप बताएंगे हमें कि सर आपके रिवीजन नोट से या फिर कहिए कि Crash Course से इतने क्वेश्चन हमने कवर किए। पर यह बात है कि आप भी उतनी मेहनत करना जितनी हम कर रहे हैं। यहां तक तो आगे आ, आपको समझ आ गया। एज के बेस पे इवन अनइवन, मेथड के बेस पे हाई फॉरेस्ट और कोपाइज फॉरेस्ट, कंपोजिशन के बेस पे प्योर और मिक्स्ड हो गए, मैनेजमेंट के बेस पे प्रोडक्शन, प्रोटेक्शन, फार्म, फ्यूल और रिक्रिएशन हो गए, ओनरशिप के बेस पे वो गवर्नमेंट, प्राइवेट या फिर कॉर्पोरेशन के फॉरेस्ट हो गए। आगे चलेंगे, बात करेंगे फॉरेस्ट के क्लासेस की और उसके बाद फॉरेस्ट के रीजनरेशन क्लासेस को भी पढ़ लेते हैं। यहां से नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट कर लेंगे, ऐसा इसलिए बिकॉज अगले 2.5 आवर्स में ये वाला सब्जेक्ट आपका पूरा हो जाएगा, फिर शाम को आपका टेस्ट भी होगा और आपको नोट्स भी मिलेंगे और आज आपका फॉरेस्ट्री खत्म भी होगा। तो पहले क्लासेस की बात कर लेते हैं, फॉरेस्ट क्लासेस। देखो फॉरेस्ट की ना तीन ही क्लासेस होती हैं, आप बोलोगे सर पांच लिखी गई है, तीन ही होती हैं। क्यों तीन होती हैं? बिकॉज फॉरेस्ट की बात करेंगे, अभी हमने पढ़ा था जहां पे एरिया वन हेक्टेयर से ऊपर है और कैनोपी डेंसिटी टेन परसेंट से ज्यादा है, लेकिन यहां पे चौथे में तो कह रहा है कैनोपी डेंसिटी टेन परसेंट से कम है, तो स्क्रब तो कहा जाएगा इसे, लेकिन इसे फॉरेस्ट में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। वाई? बिकॉज फॉरेस्ट में इंक्लूड करने के लिए तो दस परसेंट से ऊपर होना चाहिए, कम हो गया। तो फॉरेस्ट के अंदर तीन मेजर क्लासेस होती है।
पहली क्लास होती है very dense forest. Very dense forest वो होते हैं जहां पे, है ना, जहां पे क्या होता है, जो फॉरेस्ट के अंदर कैनोपी डेंसिटी है वो 70 टू 100% होते हैं। कैनोपी डेंसिटी का मतलब होता है टोटल एरिया जितना पेड़ों ने ले रखा है और कैनोपी ने कितना कवर कर रखा है। तो मान लो 10 हेक्टेयर पे पेड़ आपने लगा रखे हैं और 10 हेक्टेयर में से 8 हेक्टेयर पे कैनोपी है, उतना एरिया कवर कर रखा है कैनोपी ने, तो 80% कैनोपी डेंसिटी होगी ना। तो 70 टू 100% कैनोपी डेंसिटी जहां होती है वो वेरी डेंस फॉरेस्ट होते हैं। 40 टू 70% जहां कैनोपी डेंसिटी होती है वो मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट होते हैं। 10 टू 40% जहां होती है वो ओपन फॉरेस्ट कहे जाते हैं। और अगर लेस देन 10% कैनोपी डेंसिटी है तो उसे स्क्रब कहा जाता है। और वो एरिया जहां पे मैं पढ़ा रहा हूं, आप बैठे हैं, सड़कें हैं, स्कूल्स है, हॉस्पिटल है, उनको नॉन फॉरेस्ट कहा जाता है। Not covered in any above class, जो इनके अंदर नहीं आता वो अपने आप में क्या हो जाता है, वो नॉन फॉरेस्ट एरिया हो जाता है। यहां पे रुक जाते हैं इफ यू फील सो। अगर आप कहोगे तो मुझे इश्यू नहीं है, अभी भी आधा घंटा और कंटिन्यू कर देंगे। अगर आपको लगे ब्रेक ले लो और फिर 4 बजे दोबारा स्टार्ट करना है तो से यस, बिकॉज मैं आधा घंटा और पढ़ाने के लिए रेडी हूँ, बट आधा ही पढ़ाऊंगा बिकॉज 3 घंटे का तो शेड्यूल ही है। बट ये कि फिर लास्ट वाला 2 घंटे हो जाएगा तो बेटर है ढाई ढाई घंटे में हमें मिल जाएगा। तो बोलिए आप क्या चाहते हो, ब्रेक और कंटिन्यू? हाँ 20 मिनट और है, मुझे पता है यार, 20 तो नहीं है, 2:30 बजे खत्म होना, 10 मिनट ही है उस हिसाब से तो, बट मैंने 15 मिनट लेट शुरू किया था। जैसे आपको अच्छा लगे तो ठीक है। फिर एक काम करते हैं, अच्छा लगे वाला तो सीन ही नहीं है, कोई चक्कर ही नहीं है, पर अभी 3 कर दूंगा तो अगले वाली 2 हो जाएगी, बिकॉज forestry ये छोटा सब्जेक्ट है। तो अगला पूरा करते हैं, 4 बजे शुरू करते हैं फिर से, और 4 बजे फिर शुरू करके पढ़ेंगे सारा का सारा फॉरेस्ट के रीजनरेशन को, टाइप ऑफ forestry को, फिर एक्सटेंशन forestry को, फिर आ जाएंगे आपके प्रीवियस के क्वेश्चन, जहां पे मैंने बहुत सारे क्वेश्चन इकट्ठे किए हैं। 5 ही आए थे बेसिक टर्मिनोलॉजी से, बट मैंने बहुत सारे क्वेश्चन इसके अंदर डाले हैं। क्यों डाले हैं? बहुत सारे अलग अलग एग्जाम से क्वेश्चन डाले हैं, और एक मैजिकल प्रैक्टिस भी मैं आपकी करवाने वाला हूं। कब करवाने वाला हूं? वो आज शाम को आपके ग्रुप में करवाने वाला हूं। वो क्या होगी आप लोग जानते हैं, जो नहीं जानते नए बच्चे हैं, मैं वो ग्रुप के अंदर बताऊंगा आपके। अभी के लिए ओवर करते हैं। एंड बता दूं ये जो क्लास है ये फर्स्ट क्लास थी मेरी, इसलिए मैंने इसे डेमो के लिए यूट्यूब पे डाला था। और जो एसीसी के स्टूडेंट क्लास ले रहे हैं, प्लीज मेक श्योर कि इस क्लास को अब दोबारा 4 बजे देखने के लिए आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना पड़ेगा, वहां वाले लाइव सेक्शन में आएगी। और इस क्लास का जो पीडीएफ है वो Telegram पे शेयर नहीं होगा because this is not freely available, right? क्यों नहीं है? बिकॉज मैंने डेमो दे दिया है सर। मैं सच्ची बता रहा हूं, मैंने 2.5 महीने से मेहनत किया है इन सब्जेक्ट से, 5 सब्जेक्ट में पढ़ाने वाला हूं, इन पांचों में 2.5 महीने से लगा हुआ हूं। मैंने अपनी एक भी रात की नींद पूरी नहीं करी है because I was working on this content. तो फ्री में तो नहीं दूंगा, but obviously crash course available है, वहां से आप ले भी सकते हैं, वरना मैंने डेमो आपको दिया। इफ यू फील सो कि अच्छा है कंटेंट, यूज कीजिए, नहीं तो इग्नोर कीजिए। और इवन Crash Course का प्राइस 699 है, जिसमें क्लासेस, नोट्स, टेस्ट सीरीज सब मिलने वाला है। तो शाम को मिलते हैं 4 बजे forestry के साथ, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। तब तक के लिए आप ब्रेक लो, अपना लंच करो, और 4 बजे के बाद आपको ब्रेक नहीं लेने दूंगा, बिकॉज जब मैं क्लास खत्म करूं तो अगली ड्यूटी आपको असाइन करूंगा और रात को आपका टेस्ट लूंगा, उससे पहले आपको नोट्स भी दे दूंगा, ताकि आज जब सो या सुबह जब मेरी क्लास दोबारा लेने आओ forestry के बाद, कल मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ एनिमल हस्बेंड्री नहीं यार, कल आपकी एंटो की क्लास है, एनिमल हस्बेंड्री मैं पढ़ाने वाला हूँ इंग्लिश मीडियम बैच को कल के लिए, है ना। तो ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास कल आपकी ग्यारह बजे, ग्यारह से पहले अपने फॉरेस्ट्री खत्म करना है कल। तो मिलते हैं चार बजे नेक्स्ट क्लास में। Till then take care, bye bye, have a great time. जय हिंद, जय भारत।